तो कल हमने करा स्टेट, ठीक है? कल हमने पढ़ी स्टेट, एक बार स्टेट का रिवीजन मार लेते हैं, फटाफट करते हैं, ठीक है? हम्म। फटाफट स्टेट का रिवीजन मार लेते हैं। स्टेट को इनिशियलाइज करने के लिए हमें आ, उसको लाइक यूज़ करने के लिए हमें उसको इंपोर्ट करना पड़ता है यूज़ स्टेट, ठीक है? यूज़ स्टेट एक हुक्स है, हम ये थ्योरी याद रखेंगे, ठीक है? यूज़ स्टेट यूज़ करने का एक आसान तरीका होता है, हम एक वेरिएबल बनाते हैं, ठीक है? वो वेरिएबल क्या होता है? एरे होता है, ठीक है? एरे के अंदर हम एक वैर देते हैं, ठीक है? और एक हम एक फंक्शन देते हैं, ठीक है? हम उसको इक्वल्स टू करके हम उसको यूज़ स्टेट फंक्शन के अंदर यूज़ स्टेट जो हमने ऊपर इंपोर्ट किया है, यहाँ पे जो इंपोर्ट किया हम उसको यूज़ करते हैं, वो एक फंक्शन है। हम उसके अंदर इनिशियल डेटा देते हैं, वो डेटा कुछ भी हो सकता है। Data equals to data type equals to type equals to anything, ठीक है, एनीथिंग, ठीक है। ये होता है हमारा वेरिएबल, ये होता है हमारा स्टेट, ये ऐसे हमने स्टेट बना दी, ठीक है। हम एक चीज़, हम ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे तो एक स्टेट के साथ मल्टीपल काम कर सकते हैं हम, वरना हम तो मल्टीपल स्टेट बना ही सकते हैं, ठीक है। लेकिन सेम नेम की हम स्टेट नहीं बना सकते, तो हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, एक में छोड़ देंगे, ठीक है। स्टेट यूज़ करना आसान होता है। स्टेट यूज़ करने के लिए हम सीधा वैर यूज़ करते हैं, लाइक जैसा नॉर्मल एक वेरिएबल होता है वैसा यूज़ करते हैं। हम्म, अगर हमें स्टेट को चेंज करना हो, अगर हमें स्टेट को चेंज करना हो तो हम ये जो फंक्शन है वो यूज़ करते हैं, ठीक है। जो फंक्शन है हम वो यूज़ करते हैं। फंक्शन कैसे यूज़ करते हैं मैं यहाँ पे एक सिंगल लाइन में बताऊंगा, मैं कहते हैं अलग से फंक्शन नहीं बताऊँ बनाऊंगा, ठीक है। सेट फंक्शन, हम नॉर्मली फंक्शन यूज़ करते हैं। मैंने इसको 99 करूँगा तो ये नॉर्मली फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। ऐसा हम स्टेट यूज़ करते हैं, ठीक है। रिवीजन हो गया लाइक। और हमारे पास स्टैंडर्ड होता है कि हम सेट यूज़ करें वर्ड के आगे एंड वही वर्ड यूज़ करें जो कि हमने वेरिएबल में यूज़ किया, तो हम उसको ऐसे यूज़ करेंगे, ठीक है। ठीक है, ये स्टैंडर्ड चीज़ें होती हैं। इसके अंदर जो भी डेटा होगा हम चेंज कर देते हैं, लेकिन हम ट्राई करते हैं कि हम वो चेंज ना करें, उस तरीके से चेंज ना करें, हम कुछ हम कुछ वही डेटा टाइप दें ताकि हमारा यूज़ केस बिगड़े ना, हम जिस लिए हमने स्टेट बनाया है वो हमारा ख़राब ना हो।
एनीथिंग मोर, ठीक है। ये हमारा अपना स्टेट हो गया, ठीक है। हम इसको कमेंट कर देते हैं, हमें इसकी अब ज़रूरत नहीं है क्यों, क्योंकि हमने ये रिवीजन के लिए करा था। अब हम बात करते हैं फॉर्म्स की, ठीक है। फॉर्म्स एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। फॉर्म्स के अंदर आप चीज़ें यूज़ करते हो, ठीक है। बेसिकली फॉर्म यूज़ करने के लिए दो तीन तरीके होते हैं। एक तो नॉर्मल फॉर्म बनाओ, फॉर्म के अंदर चीज़ें बनाओ, उसके अंदर एक्शन दे दो, ठीक है। लेकिन हम वो तरीका अपनाएंगे नहीं, हम स्टेट यूज़ करेंगे। हम्म? हम स्टेट यूज़ करेंगे, हम्म? हम स्टेट बनाते हैं एक, ठीक है। हम एक स्टेट बनाते हैं जिसका हम नाम रखते हैं फॉर्म डेटा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम ऑब्जेक्ट, अब हम ऑब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे बहुत सारे, ठीक है। बल्कि इसको नल दे देता हूँ मैं। फॉर्म डेटा भी नल है। हम्म, शुरुआत में सबसे पहले जब भी इनिशियलाइज होगा फॉर्म हमेशा नल रहेगा, ठीक है। मैं चार टैग देता हूँ, कल हमने टैग पढ़े थे, ठीक है। इनपुट हमने इनपुट टैग पढ़े थे, मैं चार टैग देता हूँ, ठीक है। एंड, uh, हम कल हमने लेबल नहीं यूज़ किया था, तो आज हम लेबल यूज़ करते हैं, ठीक है। लेबल बेसिकली नाम देने के लिए होता है, ठीक है, नाम देने के लिए होता है। नेम दूंगा मैं, नेम, ठीक है। ये जो पहला है इसका मैं नेम दूंगा नेम, ठीक है। अ, हम थोड़ा सा इसको सुंदर बना लेते हैं, हम थोड़ा सा सुंदर बना लेते हैं। हम लिख लेते हैं डॉट रो, ठीक है। हम डाल देते हैं dot col six, col six col, बस इतना काफ़ी है। इसको दो बार बना लेते हैं हम, ताकि हम अपने चारों को इसके अंदर डाल सकें, ठीक है। फटाफट काम करते हैं ताकि हम चीज़ों की डेप्थ में जा सकें, डिज़ाइनिंग पे हम कम कम ध्यान दें। और मैंने मिस्टेक कर दी, ठीक है, सही है, ठीक है। तो ये हमारा एक छोटा सा फॉर्म बन गया। हम ऐप डॉट जे एस में इसको हम इंपोर्ट कर लेते हैं। ऐप डॉट जे एस में हम इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि ज़रूरी होता है करना, ठीक है। स्टेट लाइन की भी अब हमें ज़रूरत नहीं है, हम इसको इंपोर्ट करेंगे फॉर्म की, इंपोर्ट करेंगे हम फॉर्म को, फॉर्म इंपोर्ट करेंगे तो हमें फ्रॉम कंपोनेंट्स के अंदर आएगा फॉर्म इन डेप्थ आएगा, फॉर्म इन डेप्थ के अंदर फॉर्म आएगा, ठीक है। हम इसको कमेंट कर देते हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम बना देते हैं फॉर्म को, ठीक है। अब एक बार हम अपना एन पी एम स्टार्ट करना भूल गए, तो हम एन पी एम स्टार्ट कर देते हैं, देखते हैं कि मीटिंग के अंदर कौन बैठा है। सिद्धेश जी बैठे हैं, ठीक है। जब तक ये स्टार्ट हो रहा है, जब तक हम चीज़ों को लाइक चीज़ों के बारे में रिवीजन कर लेते हैं। लेबल होता है बेसिकली नेम, लेबल होता है चीज़ों का लेबल देने के लिए, ठीक है। जैसे मुझे इसका देना है फुल नेम, ठीक है। तो फुल नेम, अब इस ये जो लेबल है ये तो लेबल हो गया, ठीक है। नाम, किसी भी चीज़ का नाम देना हो, लेबल का मतलब क्या, नाम, है ना। तो H T M L for का मतलब होता है किस पर्टिकुलर एच टी एम एल के लिए तुम्हें ये लेबल यूज़ कर रहे हो, ठीक है। तो हम उसको देते हैं इनपुट के अंदर एज अ नेम में। यहाँ पे मैंने नेम लिखा है, यहाँ पे मैंने, यहाँ पे मान लो इसको नेम वन लिखा है, तो यहाँ पे भी मैं नेम वन लिखूँगा, क्यों? क्योंकि मैं फुल नेम इस पर्टिकुलर के लिए यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इसको मैं नेम दे देता हूँ ईमेल, ठीक है। इसको मैं नेम दे देता हूँ ईमेल, ठीक है। ये जो टाइप है, टाइप हमें पता है एक ईमेल टाइप होता है, हम उसको ईमेल टाइप दे देंगे, हम्म। इसको हम ईमेल टाइप दे देंगे और हम यहाँ पे एक लेबल दे देंगे जिसका नाम होगा ईमेल, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं, दो बार ईमेल क्लिक कर, ये टाइप ईमेल है, ये नेम ईमेल दे रहा हूँ मैं इसको, नेम इस पर्टिकुलर इनपुट का नाम मैं दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम इसको फाइल टाइप दे देते हैं, ठीक है, फाइल टाइप दे देते हैं। एंड इसके आगे हम दोबारा लेबल लगा देते हैं। लेबल की स्पेलिंग हर बार गलत लिख रहा हूँ। फाइल टाइप लगा देते हैं जिसका नाम लिख देता हूँ मैं अवतार, ठीक है। अवतार मतलब वही टकला, मतलब आपका अवतार, आपका वो शक्ल। नेम दे देता हूँ मैं, ठीक है, अवतार नेम दे दिया। एंड एक इनपुट और बचा है, इसमें क्या दे हम, फुल नेम, ओके ओके, एक काम करते हैं फुल नेम देते हैं, इसको देते हैं फर्स्ट नेम, ठीक है। यहाँ दे देते हैं नेम वन, नेम वन हो गया, ठीक है। इस, ठीक है, ये दे देते हैं हम नेम टू, हाँ name equals to name two, ठीक है। एंड इसके आगे हम लेबल दे देते हैं। अभी भी लेबल की स्पेलिंग गलत है क्या, लेबल दे देते हैं, लेबल आ गया नेम टू, ठीक है। तो ये हमने फॉर्म बना दिया है। एंड हम देख लेते हैं क्या हमारा टर्मिनल चालू हुआ। हमारा टर्मिनल चालू नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? Will fall back, charity running out this this webpack output is served, content not from webpack, कुछ नहीं, बकवास इन्फॉर्मेशन है जो हमें नहीं चाहिए। हो रहा है, बस हो जाएगा अभी, चलो देखो हो रहा है।
ठीक है, होने दो इसको जब तक हम थोड़ा सा फॉर्म के बारे में बूटस्ट्रैप का फॉर्म देख लेते हैं। ठीक है, बूटस्ट्रैप के फॉर्म में क्या क्या चीज़ें हैं। बूटस्ट्रैप का फॉर्म कुछ ऐसा दिखता है आपका, इसके अंदर कुछ लेबल है। ठीक है, देखो इस पर पासवर्ड पे क्लिक करूँगा इस पर तो इसने भी वो लेबल यूज़ किया होगा। ठीक है, इनको चाहिए होता है एक फॉर्म ग्रुप चाहिए होता है, उसके अंदर इनका जो फॉर्म होता है वो होता है फॉर्म कंट्रोल। इनकी जो क्लास होती है फॉर्म की वो होता है फॉर्म कंट्रोल। तो हम एक काम करते हैं, हम इस क्लास को कॉपी कर लेते हैं एंड हम अपने वाले फॉर्म में डाल देते हैं। ठीक है, हम इसको कॉपी कर लेते हैं, हम अपने वाले फॉर्म में डाल देते हैं। हमें पता है हम नेम यूज़ नहीं करते, हम सीधा क्लास यूज़ करते हैं, हम सीधा क्लास यूज़ करेंगे। ठीक है, क्लास कॉपी इधर पेस्ट। फाइल का तो I don't think कि सेम होता होगा। Failed to compiled form has already been declared. हाँ तो पता है डिक्लेयर कर दिया। ओह ऊपर भी फॉर्म है। हम्म ठीक है, तो हम इसको लिखते हैं फॉर्म न्यू, नहीं फॉर्म टेस्ट। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको कर देते हैं फॉर्म टेस्ट। ठीक है, अब देख लेते हैं, अब चल गया हमारा ऐप, हमारा ऐप चल जाएगा अब, मस्त चलेगा एकदम। कंपाइलिंग हो रहा है, इसको कंपाइलिंग होने दो। ठीक है, तो हम देखते हैं हमने यहाँ पे फॉर्म डाल दिया। हम एक बार बूटस्ट्रैप चेक कर लेते हैं कि कि फॉर्म कंट्रोल तो ठीक है, लेकिन एक ये रहा चूज़ फाइल, चूज़ फाइल के लिए उन्होंने कहा फॉर्म कंट्रोल फाइल, ओके ठीक है। तो फॉर्म के लिए हमारे पास उसके लिए फाइल वाले के लिए हमारे पास एक डिफरेंट क्लास है, ये है, हम डाल देते हैं उसको। बूटस्ट्रैप यूज़ करें, हम पूरा फ़ायदा उठाएंगे बूटस्ट्रैप का। ठीक है, तो एकदम बढ़िया आ रहा है, लेकिन मुझे कुछ लेबल्स नहीं दिख रहे क्योंकि कि मैंने लेबल तो डाल दिया, उसमें नाम नहीं डाले। ईमेल, ठीक है, मैंने ईमेल के बाद आपका यहाँ पे डालना है मुझे फाइल नहीं अवतार। ठीक है, यहाँ पे मुझे डालना है क्या ये name, full last name, last name. ठीक है, मैंने बहुत सारे ब्लंडर कर दिए, अब हमारे पास कोई ब्लंडर नहीं है। ठीक है, तो ये बेसिकली एक नॉर्मल फॉर्म बनाया है हमने। नॉर्मल फॉर्म में हमने क्या किया, फर्स्ट नेम दिया, फर्स्ट नेम पे अगर आप क्लिक करोगे फर्स्ट नेम आया है। ठीक है, ये ईमेल है, ठीक है, लास्ट नेम है और ये अवतार है, ये फाइल चूज़ करने का मामला है। ठीक है, तो हम इसको थोड़ा सा और सुंदर कर देते हैं। यहाँ पे हम एक हेडिंग दे देते हैं जिसका नाम रखते हैं कॉन्टैक्ट, नहीं साइन अप। ठीक है, बढ़िया एकदम, बस H T M L four काम नहीं कर रहा।
Name one name one I guess इसको आईडी देना पड़ता है। हम्म, तो नेम अगर हमें H T M L for चाहिए तो हम आईडी देते हैं, ठीक है, एंड आईडी के साथ साथ हम नेम भी देते हैं, ठीक है। तो, आ, तो हम एक काम करते हैं, इसको आईडी भी दे देते हैं सेम नाम की, ताकि हमारा फॉर्म काम करे। हमें टर्मिनल की कुछ देर तक ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब तक आ, हमारे पास एरर ना आ जाए कोई। हम फटाफट आईडी दे देते हैं इन सब की, ताकि हमारा लेबल सही से काम करना शुरू कर जाए। तुम देख रहे होंगे मैं दोनों चीज़ों को सेम नाम दे रहा हूँ, तो ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप दोनों को डिफरेंट दो या सेम दो, बस दोनों का यूज़ अलग है, तो तुम्हें यूज़ भी उसी तरीके से करना होगा। मैं दोनों का यूज़ बताऊँगा, ठीक है, दोनों का मैं यूज़ बताऊँगा अभी। आईडी दे दिया सबका, बढ़िया एकदम। सेव करो इसको, करो, चेक करो, ईमेल पे क्लिक करो, ईमेल हो रहा है, लास्ट नेम पे लास्ट नेम, अवतार पे क्लिक करो तो कुछ नहीं हो रहा क्योंकि ये चूज़ फाइल है, ठीक है, कोई बात नहीं। बाकी हम फाइल चूज़ कर लेंगे कोई बढ़िया सी, ठीक है, फाइल चूज़ हो गई है। आ, हम एक काम करते हैं, हम एक रीसेट बटन भी लगा देते हैं, हम एक रीसेट बटन लगा देते हैं, dot col dash twelve dot text center, ठीक है, बटन रीसेट, ठीक है, रीसेट, ठीक है, रीसेट बटन भी लगा देते हैं हम, बढ़िया। और एक बटन और लगा देते हैं जिसका नाम होगा push, P O double T, button का नाम लगा देते हैं, जो कि होगा button type of button, B U double T O N button, ठीक है। हम बटन के अंदर हम लिख देते हैं लॉगिन, हम्म, ठीक है, बटन लॉगिन हो गया, रीसेट हो गया, रीसेट हम कुछ लिखेंगे, रीसेट काम कर रहा है, रीसेट काम कर रहा है, ठीक है, एकदम मस्त काम कर रहा है। रीसेट लॉगिन पे हमने कुछ नहीं करा। एक बार एक काम करते हैं, लॉगिन के अंदर एक फंक्शन बना देते हैं, ठीक है, ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पे हम लगा देते हैं लॉगिन, ठीक है। ऊपर एक हम फंक्शन बना देते हैं अभी भी लॉगिन का, कॉन्स्ट लॉगिन, ठीक है, जो कि एक एरो फंक्शन होगा। एंड वो जो एरो फंक्शन होगा वो कभी कुछ नहीं करेगा, वो करेगा वो सिर्फ इंफॉर्मेशन देगा, वो ये देगा कि आ, वो कुछ नहीं करेगा, वो सिर्फ देगा, क्या देगा, वो देगा कि लॉगिन Is clicked, ठीक है। तो हम सेम टाइप का एक और फंक्शन बनाते हैं, ठीक है, जिसके अंदर हम लिख देते हैं, जिसके अंदर हम लिख देते हैं चेंज, चेंज्ड, ठीक है, जिसके अंदर हम लिख देते हैं चेंज्ड, एंड इसके अंदर हम एक इवेंट देंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखूँगा इवेंट is changed, ठीक है। अभी हमने दो फंक्शन बनाए हैं, हमने लॉगिन यूज़ कर लिया यहाँ पे। तो अगर तुम लोग देखोगे तो मैं इंस्पेक्ट पे जाऊँगा, ठीक है, कंसोल पे जाऊँगा, इस सबको क्लियर कर दूँगा कुछ, ठीक है। मैं लॉगिन दबाऊँगा, तुम देखोगे लॉगिन is clicked आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। चेंज अभी मैंने यूज़ नहीं किया, तो अभी हम करेंगे उसको यूज़, ठीक है। हम एक काम करते हैं, हम चेंज को यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे ऑन चेंज लगाते हैं, ठीक है। ऑन चेंज के अलावा तुम तीन चार और चीज़ लगा सकते हो। ऑन ब्लर, ठीक है, बी कैपिटल होता है ब्लर में। एक होता है ऑन इनपुट, ठीक है। ऑन इनपुट और ऑन चेंज दोनों सेम तरीके से काम करते हैं, तो तुम दोनों में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ऑन ब्लर का मतलब होता है, चलो दिखाता हूँ ऑन ब्लर का क्या मतलब होता है। ऑन ब्लर का मतलब क्या होता है, चेंज्ड, है ना, ठीक है। तो हमें पता था किस पे लगाया, फर्स्ट नेम में लगाया ना, ठीक है। फर्स्ट नेम में हमने ऑन चेंज, ये इवेंट is change लगा दिया, ठीक है। अब बेसिकली क्या सीन है, इस पे आऊँगा मैं, कंसोल पे कुछ नहीं है, ठीक है। मैं कुछ लिखूँगा, कंसोल पे कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं कंसोल से बाहर कहीं क्लिक करता हूँ, तुम देखोगे लिखा आ गया इवेंट is changed, ठीक है। देख रहे हो ऑन ब्लर का मतलब क्या, मैंने लिखा यहाँ पे अभी एक ही बार इवेंट is change है, ठीक है। देखो यहाँ पे आगे साइड में वन नहीं आ रहा है, इसको मैं बल्कि बंद कर देता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे हूँ, कुछ लिख रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा, मैं कुछ ना भी लिखूँ तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं जैसे ही बाहर आऊँगा इवेंट is change आ जाएगा, ठीक है। तो ऑन ब्लर का मतलब ये है, हम्म, तो तुम्हारे यूज़ केस पे डिपेंड करता है। ऑन इनपुट चेंज कर चेक कर लेते हैं, इनपुट में क्या चेंज है, क्या डिफरेंस है। इनपुट का वही है, मैं कुछ टाइप करूँगा ऑन इनपुट हुआ, कुछ टाइप करूँगा ऑन इनपुट हुआ, ठीक है, ठीक है। ये तो हो गया on input and on change and on blur, ठीक है। एक दो और चीज़ आती हैं वो भी हम देख लेते हैं, वो तुम्हारे यूज़ केसेस पे होंगे, कभी यूज़ आए तो यूज़ करना। On key down, on key up, ठीक है। पहले हम ऑन की अप चेक करते हैं, ऑन की अप का मतलब क्या है, ठीक है। अब तुम लोग विजुअलाइज करना इस चीज़ को, ठीक है, और घर पे जाके इसको हंड्रेड परसेंट यूज़ करना, ठीक है। मैं डी का बटन भी दबा रहा हूँ, ठीक है, कुछ नहीं हो रहा। देखो मैं डी का डी आई जा रहा है, आई जा रहा है, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन जैसे ही मैं डी का बटन छोड़ूंगा, ठीक है, इवेंट is change आ गया।
समझ रहे हो? क्या हुआ? मैं जैसे ही, मैं जैसे ही स्पेस मतलब देखो ना इसको, मैं जैसे ही बटन दबा रहा हूँ ना, जब मैं बटन छोड़ रहा हूँ ऑन की अप, जब की दब के नीचे से ऊपर आए, तब ये इवेंट रेंडर होता है, ठीक है? सेम टाइप है on key down on key down पे अभी कुछ नहीं हो रहा, ठीक है? जैसे मैं बटन दबाऊंगा, ये वैसे आ जाएगा और एक ही बार आएगा, ठीक है? अभी ऑन चेंज लगा हुआ है क्या? अच्छा सेव नहीं किया मैंने, ठीक है? अब मैं दिखा देता हूँ, मैं रीसेट कर दूँ इस फॉर्म को, ठीक है? मैं जैसे ही दबाऊंगा, अभी डाउन है तो वो आ ही जा रहा है, ठीक है? लेकिन अप में उल्टा होता है, अप में जैसे ही नीचे से ऊपर की तरफ आता है तभी रेंडर होता है वो, ठीक है? तो मैं क्या करता हूँ, मैं इन सब जगह पे डिफरेंट डिफरेंट लगा दूंगा एक, ठीक है? या एक काम करता हूँ, उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पे कमेंट बना देता हूँ तुम क्या क्या यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ताकि तुम लोग यूज़ करो बाद में, ठीक है। हमने ऑन ब्लर यूज़ किया, ठीक है, ऑन चेंज तो हम कर ही रहे थे, ठीक है, ऑन इनपुट यूज़ किया हमने, ठीक है, हमने यूज़ किया on K capital key down N capital, ठीक है, एक हमने यूज़ किया ऑन की अप, ठीक है। ऐसे ही होता है, और भी टाइप के इवेंट होते हैं। ये क्या है, ये इवेंट्स हैं, ठीक है, these are called events, these are events, ठीक है। ये क्या है, ये इवेंट्स है। हम्म, आप यहाँ पे इनपुट में यूज़ कर सकते हो, बल्कि आप किसी डिव में भी यूज़ कर सकते हो, लाइक डिव में भी इसको यूज़ करते हो, लेकिन डिव में ना हम माउस वो वाले यूज़ नहीं करते, हम सिर्फ वहीं पे ये चीज़ यूज़ करते हैं जहाँ पर आ, कोई चीज़ हम इनपुट कर सकते हैं, ठीक है। तुम लगा दोगे लेकिन वो कभी चलेगा नहीं, क्यों? क्योंकि डिव के अंदर तुम कुछ चीज़ लिखते नहीं हो अनटिल एंड अनलेस वो कंटेंट एडिटेबल ना हो। हम्म, कंटेंट कंटेंट एडिटेबल भी पढ़ेंगे हम, क्या चीज़ होती है, ठीक है, बता देता हूँ। देखो देखो डिव है, फटाफट देख लो, डिव है, ये पूरा डिव है, कहाँ गया डिव, ये ये डिव है, कॉल सिक्स डिव है, ठीक है। इसके अंदर मैं टाइप, इसके अंदर मैं कुछ नहीं कर पा रहा अभी, ठीक है, मैं इसमें सिर्फ इनपुट में ही लिख सकता हूँ, ठीक है। लेकिन इन केस अगर मैंने यहाँ पे पहले कॉल सिक्स में लगा दिया content editable equals to true, ठीक है, तब क्या होगा, तब मैं यहाँ पे भी लिख सकता हूँ, देख रहे हो, मैं उसको गायब, जो पहले से लिखा हुआ है मैं उसको भी गायब कर दिया मैंने। मैं चाहूँ शायद इनपुट को भी गायब कर सकता हूँ, नहीं इनपुट को नहीं गायब कर सकता, ठीक है। तो, तो तुम देख रहे हो क्या मस्त चीज़ है, देखो इनपुट भी गायब कर दिया मैंने, एकदम मस्त, ठीक है। तो ये कंटेंट एडिटेबल ट्रू हो जाता है, हम इसको नहीं यूज़ करेंगे।
ठीक है, हम इसको नहीं यूज़ करेंगे, सिर्फ समझाने के लिए कहा था कि ऐसी भी चीज़ें पॉसिबल हैं, ठीक है। कभी यूज़ केस आए तुम्हारा तो तुम्हें ध्यान रहना चाहिए कि क्या होता है ये, ठीक है। तो हम देख लेते हैं ऑन की डाउन पे हमारे पास चेंज हो रहा है, ठीक है। ऑन की डाउन हमारे पास चलेगा, हम ऑन की डाउन यूज़ करते हैं, ठीक है। हम ईमेल में ऑन ब्लर यूज़ कर लेते हैं, नहीं छोड़ो यार, सब में हम ऑन की चेंज ही यूज़ करते हैं। हम्म, तो इसमें भी सेम लगा दिया मैंने। इसमें मैं ऑन की डाउन नहीं लगाऊंगा अवतार वाले में, क्यों? क्योंकि ये फाइल है, इसमें मैं की नहीं प्रेस कर रहा, ठीक है, इसमें मैं की नहीं प्रेस कर रहा, ध्यान है, पता है ना सबको कि फाइल के अंदर हम की प्रेस नहीं करते, हम इसको चूज़ फाइल करते हैं, हम कोई कोई चीज़ टाइप नहीं करते। तो यहाँ पे ऑन की डाउन नहीं चलेगा, यहाँ पे मैं ऑन चेंज लगाऊंगा कि जैसे ही ये नो फाइल चूज़ से कोई फाइल हो जाए, ठीक है, या कोई फाइल पहले से चूज़ है उससे कोई दूसरी फाइल चूज़ कर लूँ मैं, ठीक है, तो ये पर्टिकुलर फंक्शन रन हो, ठीक है। इसके अंदर मैं लगा सकता हूँ कौन सा लास्ट नेम के अंदर मैं ऑन की डाउन भी लगा सकता हूँ, ठीक है। बाकी लॉगिन बटन तो लॉगिन बटन है ही। हम्म, अब ऐसा हम यूज़ कर लेते हैं, ऑन की चेंज हो जाता है। हमें पता है कि इवेंट ई क्या होता है हमारे पास, ठीक है। हम इसको वापस जैसा हमने कल लॉक किया था हम वैसे लॉक करते हैं। इवेंट के अंदर मेरे पास आएगा, इवेंट के अंदर मेरे पास आएगा E dot target dot value, ठीक है, E dot target dot value आएगा। अच्छा, तुम्हें नेम एंड क्लास के बारे, तुम्हें नेम एंड आईडी के बारे में भी बताता हूँ मैं अभी, ठीक है। एक बार इसको देख लेते हैं, इसका रिवीजन कर लेते हैं, then उसके बाद उसके बाद बताता हूँ तुम्हें मैं। इसको रीलोड करो, हमें नहीं चाहिए ये सब, ठीक है। मैं कुछ लिखूँगा तो इवेंट आ रहा है मेरे पास, डी आ रहा है, ठीक है। तुम देखोगे कि पहले डी पे कुछ नहीं आया मेरे पास, दूसरे डी देखो, दिखाता हूँ मैं तुम्हें, गायब करो इसको, ध्यान से देखना इसको, ठीक है। जब मैं पहली बार डाउन करूँगा तब इवेंट में एम्प्टी आ रहा है, लेकिन यहाँ पे तो डी आ गया है ना। जब मैं दूसरी बार प्रेस करूँगा तब एक डी आ रहा है, है ना। तब तीसरी बार करूँगा तो, तो दो डी आ रहा है, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम ऑन की डाउन यूज़ करेंगे ही नहीं, हम यूज़ करेंगे ऑन की अप या ऑन ब्लर या ऑन चेंज या ऑन इनपुट, ठीक है। तो कुछ फ़र्क है इन जगहों पे। अब क्या होता है, तुम छोड़ोगे तो वो आ जाएगा, तो बढ़िया आएगा, है ना, एक मस्त आ रहा है एकदम, कोई कोई वो भी नहीं है। मैं दिखाता हूँ तुम्हें, डी दबाया तो एक बार डी आ गया, है ना। तो ऑन की अप ठीक है, ठीक है, बाकी तो सही है। हम्म, ऑन चेंज करते हैं हम इसको, फिर देखते हैं कि हमारे पास क्या इवेंट आ रहा है।
ऑन की देखोगे तुम इवेंट आ रहा है E C dot fake path कुछ फेक पाथ आ रहा है ना? तो मतलब हमारा ये फ़ंक्शन काम कर रहा है E dot target dot value ठीक है? अब हम एक काम करते हैं, अब हम देखते हैं कि हम यहाँ पे नेम क्यों देते हैं। हम यहाँ पर नेम क्यों देते हैं, ठीक है? बेसिकली नेम का फंडा क्या होता है, आप ना फॉर्म के अंदर से चीज़ें निकाल सकते हो, ठीक है? नेम के ज़रिए एंड आईडी के ज़रिए भी, ठीक है? मैं बता देता हूँ कैसे निकाल सकते हो। मान लो ये ई है, ये तो डिफरेंट है, ये हमें समझ आ गया ई डॉट टारगेट क्या होता है, ठीक है? हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, हम ठीक है, हाँ, हम क्या करते हैं, हम ई से ना आईडी निकाल लेते हैं। मतलब बेसिकली मान लो, मान लो मुझे सिर्फ, मुझे सिर्फ एक ऐसा फंक्शन बनाना है जिसमें मैं, जिसमें मैं आईडी, ये, ये देख रहे हो, ये मुझे ये चीज़ यूज़ करनी है, ठीक है, आई, ने, मुझे आईडी यूज़ करनी है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा डॉक्यूमेंट, नॉर्मल जावास्क्रिप्ट है, document dot get element by ID, get element by ID use करूँगा, ठीक है। आईडी मेरे पास क्या होगी, आईडी होगी मेरे पास, तो हमारे पास एक और चीज़ आती है ई डॉट टारगेट के अंदर ना हमारे पास वैल्यू भी होती है, हमारे पास आईडी भी होती है, E dot target dot ID भी होती है हमारे पास, तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं। वरना हम क्या करते हैं, ठीक है, हम एक काम करते हैं, हम ना आईडी उठा लेते हैं, हम ईमेल यूज़ करते हैं, हमें ईमेल उठाना है, ईमेल में क्या लिखा हुआ है उसने, तो हम ईमेल यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। Get dot element dot I D मुझे चाहिए, कौन सी आईडी चाहिए जिसका आईडी हो ईमेल, ठीक है, ईमेल हो, ठीक है, उसको मैं उसके अंदर, ठीक है, इस एलिमेंट को मैं एक वेरिएबल में ले लेता हूँ, ठीक है, वेर ए इक्वल्स टू कुछ भी, ठीक है, एंड then मैं लॉक कर देता हूँ इसको ए डॉट वैल्यू, ठीक है। अब देखते हैं अब हमारे पास क्या चीज़ आई। हम्म, इसको हम ईमेल पे हमने किया था ये सिर्फ, तुम देखोगे S S S S S triple, मतलब वही चीज़ आ रही है जो हमारे पास है। लॉग हम क्या कर रहे हैं, हम सिर्फ एक ही चीज़ लॉग कर रहे हैं, ए डॉट वैल्यू, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि अगर मैं इस पर्टिकुलर लाइन का मतलब यह है कि अगर मैं get element dot I D, I D उठाऊँ एंड then उसके आगे डॉट वैल्यू लगाऊँ तो मुझे वैल्यू मिल जाएगी चीज़ों का, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ तुम लोगों को कैसे मिलता है वैल्यू। रीसेट कर दो इसको, ईमेल पे लगाया था मैंने, ठीक है, ईमेल पे ही आएगा, मैं कहीं और टाइप करूँगा तो नहीं आएगा वो, बस वही वो, वो भी कुछ और टाइप करो तब भी वो ईमेल ईमेल का आएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं रोहन लिख देता हूँ, ठीक है, मैं फर्स्ट, ठीक है, गायब कर देता हूँ, मैं फर्स्ट नेम में कुछ टाइप करूँगा तो मैं रोहन दिखाएगा, क्योंकि इस टाइम पे यहाँ पे रोहन है, ठीक है। अच्छा गाइज जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, कौन? मीटिंग में है? ओ मीटिंग में हुई नहीं मैं? अरे मैं बिना उसके पढ़ा रहा हूँ। मैं इतनी देर से बिना बच्चों के पढ़ा रहा हूँ। हद हो गई। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। आजा आजा उस पे आजा मीट पे आजा। अरे कमाल कर दिया भाई मैंने हद पार कर दी नूबनेस की। आज तो मजा है कि, कि कितनी देर से गायब हूँ मैं?
सर पाँच मिनट से ऊपर हो गया।
पाँच दस दस मिनट से मैं अकेला बक रहा हूँ यहाँ पे।
दस मिनट
हद है यार हद हो गई। पता नहीं क्या क्या पढ़ा दिया मैंने।
सर वो फ़ोन ना करते तो आप और टाइम निकल जाता आपका।
हाँ भाई मैं तो फ़ोन उठाता भी नहीं वो तो उठा लिया मैंने किसी तरह। Sir let me in I had internet issues पता नहीं क्या क्या वो आए हुए हैं। <laughs> ओ भाई मज़ा आ गया। आज तो मज़ा ही आ गया। मैं पता नहीं क्या क्या पढ़ा चुका तुम लोगों को ये देखो। आईडी बता रहा था और पता नहीं क्या क्या कर दिया मैंने यहाँ पे ऑन ब्लर ऑन ये सब देखा तुम लोगों ने ये जब मैंने जो बताया ये सब?
नहीं सर आपको सर आपने सिर्फ बटन एक्सप्लेन किया था और उसके अंदर वो दिखना बाकी था।
मैं वो सर
क्या कहाँ तक कहाँ तक ये बताओ कहाँ तक?
पूरा फॉर्म बन गया था।
फॉर्म बन गया था अच्छा।
हाँ।
अच्छा चलो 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 कोई बात नहीं ऊपर ऊपर से दोबारा से करते हैं। हद हो गई यार हद हो गई। पता नहीं क्या हो जाता है। चलो कोई बात नहीं फॉर्म हमें पता है ठीक है। फॉर्म हमें पता है हमें पता है कि आ, ये ऑन की ऑन ऑन की अप ये सब तो नहीं पढ़ा तुम लोगों ने?
नहीं नहीं नो सर ये
तुम्हारे सामने आईडी आईडी डाल दी थी इतना पता है कि मैंने आईडी डाल
कोई नहीं था सिर्फ नेम था क्लास नेम था नेम भी नहीं पड़ा अंदर में टाइप तो पता ही है।
<laughs> इफ़ तो खैर कोई है नहीं इफ़ तो हटा दो।
और फिर इनपुट तो पता है लेबल तो था फर्स्ट नेम और इन की हाँ और नहीं पड़ा सर बाकी सब
और ये नहीं पढ़ा। चलो ठीक है पढ़ा देते हैं हम। अरे यार हद हो गई। हो ना तुम लोग अभी भी क्लास में? हो। ठीक है।
आपका सर अभी आपका प्रेजेंटेशन चला गया।
प्रेजेंटेशन चला गया मेरा?
हाँ।
मैं नहीं खेल रहा ऐसे।
बता दिया करो कुछ ऐसा ब्लंडर तुम्हें लगा कि मैं बेवकूफ़ी कर रहा हूँ तो। Thank
आपके सर पे चला गया।
अरे <laughs> अरे चलो चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, एकदम बढ़िया तरीके से करेंगे हम फटाफट। दस मिनट अपने वेस्ट किया, हम दस मिनट आज ज़्यादा पढ़ेंगे। चलो दस मिनट नहीं पढ़ेंगे यार, गलती मेरी थी। चलो ठीक है, शुरू शुरू करते हैं वापस। उफ, ठीक है यार, थोड़ा सा दोबारा कर लेते हैं। लेबल हमें पता चल गया, ठीक है। हमें पता है कि एच टी एम एल फॉर हमारा आई डी के साथ काम करता है, तो हम आई डी लगा देते हैं। आई डी नेम रखेंगे, आई डी नेम रखेंगे तो basically H T M L for का नेम वन होगा तो ये नेम वन काम करेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने नेम रखा हुआ है तो मैं इसको नेम वन कर देता हूँ ताकि ये ढंग से काम करे, ठीक है। सेव कर देता हूँ इसको मैं। हम्म, बाकी अब हम बात करते हैं इनपुट की। हमने कल पढ़ा था कि हम ऑन चेंज पे चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। ऑन चेंज पे जब हम एक हमने फंक्शन बना लिया चेंज नाम का, ठीक है। हमने दो फंक्शन बनाए, एक बनाया लॉगिन, एक बनाया चेंज। लॉगिन पे होगा लॉगिन, लॉगिन जब क्लिक करेंगे तो दबाएगा वो console log log login is clicked, ठीक है। एक बार ट्राई कर लेते हैं इस फंक्शन को, ठीक है। इस फंक्शन को ट्राई कर लेते हैं, लॉगिन, लॉगिन पे क्लिक, ठीक है। तो लॉगिन पे क्लिक करूँगा तो लॉगिन इज़ क्लिक्ड आएगा, ठीक है। एंड मैंने एक और फंक्शन बनाया चेंज नाम का, ठीक है, जिस पे हमने कल पढ़ा था कि हम ई को E dot target dot value से हम किसी भी इनपुट टैग की वैल्यू ला सकते हैं, ठीक है। तो आ, मैं ईमेल की बात कर रहा था, ईमेल पे अगर मैं कुछ लिखूँगा तो मुझे उसका वैल्यू मिल रहा है, ठीक है। हम्म, तो अब थोड़ा सा ऐसा बात कर लेते हैं कि आ, बाकी और किस किस टाइप की इवेंट्स तुम लोग हैंडल कर सकते हो। जैसे ऑन चेंज एक इवेंट है, ऑन चेंज एक इवेंट है। ऑन चेंज का मतलब है जैसे ही कोई चीज़ चेंज होगी तो ये पर्टिकुलर फंक्शन चला दो, ठीक है। तो और भी काफ़ी टाइप के इवेंट्स होते हैं, हम उनको पढ़ते हैं, ठीक है, फटाफट पढ़ते हैं क्योंकि वो तुम्हारे यूज़ केस के ऊपर है, ये सिर्फ एग्जांपल है, ठीक है। इवेंट, हम्म, अब जैसे ही ये फंक्शन चलेगा इवेंट क्लिक होगा, ठीक है। यहाँ पे आएगा इवेंट, यहाँ पे लिखा आएगा इवेंट, ठीक है। लिख, लिख दे, लिख के देख लेते हैं। ये दबाते इवेंट आ रहा है, ठीक है। पांच बार इवेंट आया, दो बार इवेंट आया, ऐसा क्यों दो बार क्यों चल रहा है ऑन चेंज।
चलो देख लेंगे, इसका कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ऑन चेंज पे चेंज चलना चाहिए तो चेंज चलेगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, आ, दो दो तीन टाइप ऑफ, तो हम एक बार ऑन चेंज तो हमें पता ही है, ठीक है। दो तीन और टाइप के इवेंट होते हैं, और एक होता है ऑन इनपुट, ठीक है। ऑन इनपुट क्या करता है, बेसिकली ऑन इनपुट सेम चीज़ होता है ऑन चेंज जैसा, ठीक है। तो मैं जैसे हमने कोई चीज़ चेंज की थी तो वो चला था, तो हम देखते हैं मैं दोबारा कोई चीज़ चेंज कर रहा हूँ तो वो चल रहा है, मैं बैक स्पेस दबा रहा हूँ वो तब भी चल रहा है, ठीक है। तो on change and on input में फ़र्क नहीं है। हम्म, अब आती है बात, ठीक है, और टाइप के होते हैं, एक होता है ऑन ब्लर, ठीक है, B capital L U R, ठीक, ऑन ब्लर। ऑन ब्लर का बड़ा निराला होता है ऑन ब्लर, कैसा, मैं टाइप कर रहा हूँ कुछ नहीं आ रहा, ठीक है, लेकिन जैसे ही मैं बाहर कहीं क्लिक करूँगा इवेंट चालू हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही मैं, ठीक है, ऑन ब्लर का मतलब क्या है, मैं जैसा कुछ भी टाइप कर रहा हूँ कुछ नहीं हो रहा, अभी क्या है फोकस्ड है, ये जो पर्टिकुलर इनपुट है ये फोकस्ड है, लेकिन जैसे ही मैं इससे बाहर क्लिक करूँगा इवेंट चालू हो जाएगा, ठीक है। ये होता है ऑन ब्लर।
तो कोई लिमिट है वर्ड्स का?
नहीं लिमिट नहीं लगाया भाई मैंने, कोई कोई लिमिट नहीं लगाया अभी मैंने।
मतलब कितना भी डाल सकते हैं।
हाँ डाल दे भाई लिमिट लगाना तो यहाँ पे एक आता है मैक्स लेंथ आता है करके, मैक्स लेंथ मान ले मैंने डाल दिया पाँच, ठीक है, मैक्स लेंथ मैंने डाल दी पाँच, तो पाँच से ज़्यादा नहीं डालेगा ये, ठीक है। देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, देखो नहीं करा, ठीक है।
हाँ सर।
एक होता है मिन लेंथ भी होता है, तो मिन लेंथ भी लगा सकते हो तुम, हम्म हम्म ठीक है। तो एक ऑन ब्लर देख लिया हमने, हम्म एक होता है, एक और होता है बड़ा ज़बरदस्त, वो होता है ऑन, पहले हम देखते हैं की अप देखते हैं, ठीक है। ऑन एक होता है ऑन की अप, ठीक है, इससे नाम से समझ सकते हो तुम। देखो ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से देखना है इसको। मैं अभी क्या कर रहा हूँ मैं तुम्हें बताऊंगा। अभी मैं, अभी मैं ना डी बटन को दबाऊंगा और उसको दबाए के रखूंगा, ठीक है, और तुम कौन, ठीक है, छोड़ूंगा नहीं, वो आता जाएगा आता जाएगा, ठीक है। तुम ध्यान से कंसोल देखना। हम्म, मैं क्लिक कर देता हूँ इस पर, मैंने ऑन की अप लगा रखा है, ठीक है, मैं दबा रहा हूँ इसको, ठीक है, ओ ठीक है, हाँ लिमिट है, लिमिट है तो एक काम करते हैं हम लिमिट को पाँच सौ कर देते हैं ताकि वो आए, थोड़ी देर में आए, ठीक है।
वो लिमिट रहेगा ना?
मैं डी को दबा के रखूँगा, तुम कंसोल पे देखना कुछ नहीं होगा, ठीक है। डी को दबाया हुआ है मैंने, अभी भी वो आगे आ ही रहा है, आ ही रहा है, रुक नहीं रहा। डी को मैंने दबा रखा है, ठीक है, लेकिन जैसे ही मैं की को छोड़ूंगा तो की ऊपर की तरफ आएगी, ठीक है। एंड हमारा जो फंक्शन था वो था ऑन की अप, ठीक है। तो मैं छोड़ रहा हूँ, तुम देखो कि जैसे ही मैंने छोड़ा वैसे इवेंट चालू हो गया, ठीक है, दोबारा देख लेते हैं इसको। मैंने दबाया हुआ है, अभी चल रहा है, जैसे मैं छोड़ूँगा पांचवा इवेंट आ गया। देख रहे हो, समझ रहे हो? तो अगर मैं एक बार बैक स्पेस भी दबाऊँगा ना तब भी एक बार ये इवेंट रन होगा। ठीक है, देख लेते हैं हम।
तो मतलब वो नंबर ऑफ इवेंट जितने बार की अप हो रहा है वो है क्या?
नहीं, नंबर ऑफ इवेंट, अरे ये देखना, अरे बेसिकली इसका मतलब है अगर तुम सेम चीज़ दो दो तीन तीन बार चलती है ना तो ना ये, तो ये इसको ना ऐसा मल्टीपल टाइम दे देता है, ऐसा मल्टीपल टाइम दिखाता नहीं है, इसको मल्टीपल टाइम बता देता है कि भाई छः बार इवेंट चला। ठीक है, छः बार इवेंट चला। हम्म, अरे दिखा देता हूँ ना मैं तुम्हें, रुको अभी दिखा देता हूँ, दिखा देता हूँ। अभी इतना समझ लो कि की अप ऊपर आने में, जैसे की ऊपर आएगा वैसे ये पर्टिकुलर फंक्शन चल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो इवेंट क्या है, यहाँ पे इवेंट क्या हुआ, यहाँ पे इवेंट हुआ की का ऊपर आना। ठीक है, एक और इवेंट है वो है डाउन। ठीक है, ऑन की डाउन, तो अप आने पे नहीं होगा। ठीक है, मैं एक दबा, मैं एक बार दबाऊँगा एंड एक बार छोड़ूँगा, देखो एक बार दबाऊँगा तो एक बार आया, मैं दबाए रख, दबाए रख रहा हूँ तो वो बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, बढ़े जा रहा है, है ना। छोड़ दूँगा तो वो बंद हो जाएगा। वो एक्चुअली बंद इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि वो हैंग हो गया है, वो चलता जाएगा अभी बहुत देर तक। <laughs>
सर मतलब वो डायरेक्टली वो नंबर ऑफ इनपुट काउंट कर रहे हैं मतलब।
नहीं, ये मत सोच इनपुट काउंट कर रहा है क्या कर रहा है, तो क्या इसकी बात कर रहा है क्या, कंसोल की बात कर रहा है क्या?
नहीं नहीं सर इवेंट की बात कर रहे हैं।
इवेंट का मतलब है कि जैसे ही वो इवेंट होगा ना वो फंक्शन चल जाएगा।
चल जाएगा।
की डाउन का मतलब है जैसे की डाउन होगा, जैसे उसने देखा कि अरे कोई की दबा है, हम्म, तो ये फंक्शन चालू कर देगा।
हाँ।
ठीक है, की अप का मतलब क्या है, जैसे ही उसको पता चलेगा कि कोई की नीचे से ऊपर की तरफ आया है तो वो फंक्शन चालू कर देगा। ठीक है, ब्लर का मतलब है जैसे ही उस पर्टिकुलर इनपुट से फोकस हटा, आपने कहीं बाहर क्लिक किया, आप किसी और जगह पे गए, हम्म, तो वो ऑन ब्लर पे वो उसको चला देगा। ठीक है, ऑन चेंज का मतलब क्या है कि अगर कोई चेंज हुआ तो वो उसको चला देगा। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम ऑन की डाउन का थोड़ा सा आ, मामला समझ लेते हैं कि ऑन की डाउन हम इनपुट में यूज़ क्यों नहीं करते हैं। ठीक है, अब बेसिकली इवेंट में क्या आएगा, E dot target dot value क्या होती है, जो भी मैं लिखूंगा ना वो चीज़ आ जाएगी। इतना हमने कल पढ़ा था, है ना, तो हम देख लेते हैं। यहाँ पे पहले उसमें ऑन की अप में अब मैं लिखूंगा तो मेरे पास आएगा, यहाँ पे अगर मैं कोई चीज़ टाइप करूँगा तो मेरे पास वैल्यू आएगा। ठीक है, अभी भी इवेंट ही आ रहा है क्योंकि क्योंकि मैंने सेव नहीं किया यहाँ पे। ठीक है, इसको रीलोड कर लेते हैं ताकि हमें बस फ्रेश चीज़ आ जाए। हम्म, मैं यहाँ पे आ, कुछ लिखता हूँ, तुम तुम देख रहे हो कि कुछ आया नहीं, मैं दोबारा लिखता हूँ, तुम देख, देखते हो कि एस आता है, लेकिन असल में यहाँ पे दो एस है, है ना।
यहाँ पे मैं ऐसा ऐसा लिखता हूँ तो एक एक कम आ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, जब की डाउन होता है ना, तो जो सबसे पहला वैल्यू होता है, लाइक जब मैं कुछ, जब कुछ भी नहीं लिखा हुआ था, ठीक है, एंड जब पहली बार कोई बटन दबा तो उसने वो वाला इनपुट लिया जो उस टाइम पे था। यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है एंड मैंने कोई चीज़ टाइप करी तो इसने अभी वो लिया जो इससे पहले था, इसका प्रीवियस जो था, इसके प्रीवियस में यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ था, ठीक है। तो इसलिए हम इनपुट्स में ऑन की डाउन नहीं यूज़ करते, ऑन की अप सही यूज़ चल जाता है तो हम ऑन की अप यूज़ करते हैं। एंड ऑन की अप भी हम बहुत कम जगह यूज़ करते हैं, हम यूजुअली ऑन इनपुट he use करते हैं, ठीक है। तो for just the sake of कि तुम लोगों को याद रहे कि क्या क्या होता है, ठीक है, मैं यहाँ पे ऑन की अप यूज़ करूँगा, वरना हम सारे के सारे हर जगह पे ऑन की ऑन इनपुट या ऑन चेंज ही यूज़ करेंगे, ठीक है। तो कुछ चीज़ें होती हैं on blur, on change, on input, on down, ये सब हमने सीख लिया अभी, ठीक है। इतना आप लोग घर पे सारे ट्राई करोगे, ठीक है। मैंने एक और अपने आप को बताया था कंटेंट, कंटेंट एडिटेबल ट्रू, ठीक है। बेसिकली क्या होता है, ये ऐसा कोई हार्ड कोड नहीं है कि समझो ना समझो एक ही बात है, ठीक है। तुम समझ लो अच्छी बात है, नहीं समझोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आता। एक एट्रीब्यूट होता है डिव के लिए, डिव के लिए हर चीज़ के लिए कंटेंट एडिटेबल, ठीक है, एक एट्रीब्यूट होता है, उसको तुम या तो ट्रू दे दो या तो तुम फॉल्स दे दो, बाय डिफॉल्ट वो फॉल्स होता है, ठीक है। तो अगर तुम्हें ट्रू दिया, हम्म, तो एक काम करते हैं, अभी इसको हम हटा देते हैं यहाँ से, पहले हम देखते हैं अभी डिव कैसा है, ठीक है। हम इसको सेव कर लेते हैं, हम अपना यहाँ पे आते हैं, तुम देखोगे फर्स्ट नेम के अंदर कुछ मैं ऐसा लाइक मैं चीज़ें सेलेक्ट कर पा रहा हूँ, मैं ऐसा क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा, राइट। मैं इनपुट है, इनपुट के अंदर मैं चीज़ें लिख सकता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कंटेंट एडिटेबल ट्रू करूँगा, ठीक है, इसको सेव करूँगा, तो देखना मेरे साथ क्या होगा। अब मैं इधर टाइप भी कर सकता हूँ, ये क्या डिव है ये, देखो ध्यान से, ध्यान से दिखाता हूँ तुम्हें, ये डिव है, ये कंटेंट एडिटेबल ट्रू, ठीक है। यहाँ तुम देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे मैं टाइप लिख दिया, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, आ रहा है, ये क्या है, लेबल है ये, ठीक है। लेबल के मैं बाहर भी लिख सकता हूँ, अगर मैं पूरा लेबल गायब कर दूँ, यहाँ से यहाँ तक पूरा गायब कर दूँ, ठीक है, लेबल गायब हो गया। यहाँ देखोगे तुम लेबल गायब हो गया। अब मैं यहाँ पे नॉर्मली लिखूंगा तो तुम देखोगे कि ऐसा नॉर्मल डिव की तरह काम कर रहा है, डिव, डिव में कुछ लिख रहा हूँ, ठीक है। मैं चाहूँ तो इनपुट टैग को भी गायब कर सकता हूँ, देख रहे हो, इनपुट टैग भी गायब कर दिया मैंने यहाँ से। ऐसा लाइक ये होता है कंटेंट एडिटेबल का पावर, ठीक है। बहुत कम जगह यूज़ करोगे, कभी तुम्हारा बहुत ज़्यादा मन करा ऐसा कोई प्रोजेक्ट बनाने का जिसके अंदर तुम, अ, टेक्स्ट एडिटर बना रहे हो, टेक्स्ट एडिटर समझते हो, वर्ड, वर्ड, वर्ड बना रहे हो, वर्ड पूरा सॉफ्टवेयर बना रहे हो वर्ड का, तब तुम ये यूज़ करना, ठीक है। अभी के लिए यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है एंड हमारा कोई ऐसा यूज़ केस भी नहीं है। कंटेंट एडिटेबल ट्रू मैंने लिख दिया है यहाँ पे, तुम्हें चेक करना है तो तुम यूज़ कर सकते हो उस चीज़ को, ठीक है। आगे करते हैं हम, हमें पता है ऑन की अप से हमारा फंक्शन चलेगा, ठीक है। मैं तुम्हें बताता हूँ कि आईडी से कैसे हम वैल्यू निकाल सकते हैं।
किसी इनपुट का कोई आईडी है, आईडी ईमेल, ठीक है, तो मैं उसका इनपुट कैसे निकालूंगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, उसके लिए मेरे पास एक, अ, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, हम पहले तो हम हमें पता है कि हमने जावास्क्रिप्ट में बड़ी सही चीज़ पढ़ी थी, document dot get element by ID, ठीक है, got get element by ID पढ़ी थी। हम इसके अंदर आईडी पास करते थे, ठीक है, ईमेल एक आईडी है, ईमेल आईडी मैंने पास करता था, तो वो ना पूरा पूरा इनपुट टैग दे देता था मुझे, है ना, वो पर्टिकुलर जो भी टैग था वो दे देता था मुझे, है ना। तो क्या मैं इससे और चीज़ें कर सकता हूँ? तो आंसर है हाँ, मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको लॉक करूँ तो देखता हूँ क्या आता है मेरे पास, ठीक है। एक काम करते हैं, हम यहाँ पर और जो चीज़ें हैं हम उनको कमेंट कर देते हैं, हम सिर्फ इस चीज़ को लॉक करते हैं कि ईमेल बाय आईडी में क्या आ रहा है, ठीक है। इसको रिलोड कर देता हूँ, मुझे इसकी ज़रूरत, मुझे नॉर्मल चाहिए, ठीक है। कंसोल देखते हैं, कंसोल को गायब करते हैं, ठीक है। मैं कुछ लिखता हूँ तो तुम देखो कि इनपुट टैग आ रहा है मेरे पास, ठीक है। ये आया मेरे पास किससे, आ, इससे गेट एलिमेंट बाय आईडी से, ठीक है। अब हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं। हमें पता है कि e dot target dot value से तो हमें वैल्यू मिल जाता है, लेकिन ई डॉट टारगेट से हमें क्या मिलेगा, हम ये चेक करते हैं, ठीक है। Let's see, ये था मेरा, ठीक है। अब देखते हैं हम, मैं कुछ लिखता हूँ तो ये मुझे बता रहा है इनपुट है, इनपुट के अंदर हैशटैग ईमेल है, उसके अंदर कोई क्लास है फॉर्म कंट्रोल का, ठीक है। तो इसका मतलब ये मुझे कहीं ना कहीं कुछ ऐसा ही कुछ दे रहा है, ये इनपुट टैग नहीं दे रहा है, लेकिन इनपुट का मुझे पूरा इन्फॉर्मेशन ज़रूर दे रहा है, है ना, कि इनपुट टैग है, आईडी हैश है, हैश ईमेल है, है ना, क्लास डॉट, हमेशा डॉट के आगे जो भी होता है वो क्लास होता है ना, तो क्लास फॉर्म कंट्रोल है। तुम यहाँ देखोगे यहाँ पे भी ऐसे ही कुछ है, है ना, इनपुट है, ये है, वो है। तो क्या हम, तो हमें जब पता है कि हम ई डॉट जब वैल्यू लिखते हैं यहाँ पे, हम्म, तो हमें चीज़ों का वैल्यू मिल जाता है, हम्म, मैं लिखूँगा तो डी डी मिलेगा मुझे, ठीक है। तो क्या हम ये कर सकते हैं कि जब हम यहाँ पर ये डॉट वैल्यू लिखें तो क्या मुझे इस पर्टिकुलर के अंदर, इस पर्टिकुलर के अंदर जो भी गेट एलिमेंट बाय आईडी से अगर मैं यहाँ पे वैल्यू सर्च करूँ तो क्या मुझे ये मिल सकता है? हम्म, तो आंसर है हाँ, मिल सकता है। दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। अभी ये क्या होगा, अभी, अभी मैं लॉग हटा देता हूँ। अभी मेरे पास एक ही चीज़ है, गेट एलिमेंट बाय आईडी से हमारे पास कुछ ऐसा आ रहा था, एक इनपुट टैग बना हुआ आ रहा था, आ रहा था, ठीक है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम अभी ईमेल, हम अभी वैल्यू देखते हैं, ठीक है। हम देखते हैं तो तुम देखोगे कि मेरे पास वैल्यू भी वही आ रहा है जो कि get e dot target dot value से आ रहा था, ठीक है। तो इस तरह भी हम वैल्यू निकाल सकते हैं एक पर्टिकुलर ईमेल से, ठीक है। तो अब तुम लोग कहोगे कि ई क्या चीज़ है, भैया ई है क्या, ई तुमने दे दिया, ई आया कहाँ से, ठीक है। तो ये जो हमने लिखा है ना, ये होता है शॉर्ट हैंड। शॉर्ट हैंड मतलब एक शॉर्टकट चीज़ों को लिखने का, ठीक है। असल में अगर मैं इसका रियल चीज़ बताऊँ, रियल चीज़ कैसे लिखते हैं हम, तो हम इसको कुछ ऐसा लिखते हैं, ठीक है। एक फंक्शन बनाते हैं हम, ठीक है, वो एक, हम एक फंक्शन बनाते हैं, ठीक है, जिसके अंदर, जिसके अंदर हम वो फंक्शन कॉल करते हैं, ठीक है।
चेंज कॉल करते हैं एंड then इसके अंदर हम दे देते हैं ई, ठीक है। एंड ये जो ई आता है ये आता है यहाँ से, बेसिकली ऑन की अप जो होता है ना वो इवेंट रिटर्न करता है, ठीक है। ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ पे पहुँच गए, ठीक है। वो इवेंट रिटर्न करता है, मतलब वो कोई इवेंट देता है, है ना, एंड इवेंट वो हम पास कर देते हैं फंक्शन के अंदर, ठीक है, इस फंक्शन के अंदर जो हमने फंक्शन बनाया है, ठीक है। एंड then हम वो ई चेंज के अंदर पास कर देते हैं, एंड then जो चेंज के अंदर ई होता है वो हम यहाँ पे नॉर्मली इसको ऐसा फेच कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। एंड then हमें तो पता ही ये आर्ग्यूमेंट है, है ना, आर्ग्यूमेंट है नॉर्मल, हम इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं, तो हमने वैसे ही यहाँ पे यूज़ किया है, ठीक है। लेकिन क्या हम इसको नॉर्मल फंक्शन ऐसे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा like on key up and change ऐसा यूज़ करते हैं, हम देख लेते हैं एक बार। हम्म, लिखा आ रहा है ई इज़ not defined, यहाँ पर ई इज़ not defined आ रहा है, ठीक है। कहाँ पे, 46 लाइन पे, 46 लाइन पे ई इज़ not defined, ठीक है। तो आंसर है कि नहीं, हम ऐसा यूज़ नहीं कर सकते, हमें, हमें चीज़ें देने ही पड़ेंगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये शॉर्ट हैंड है, आप इसको सीधा लिख सकते हो, लेकिन आपके पास एक और कैच है। अगर आपने, अगर आपने इसको ऐसा नॉर्मल फंक्शन बनाया, ट्रेडिशनल फंक्शन बनाया, फंक्शन चेंज टू, ठीक है, तो आपने इसको ट्रेडिशनल फंक्शन बनाया, लॉक कर देता हूँ मैं ई, ठीक है, लॉक कर देता हूँ मैं E dot target dot value को, ठीक है, एंड मैं यहाँ पे ई डाल देता हूँ, हम्म, तो हम क्या ये, क्या ये इसकी तरह काम कर पाएगा, एक बार चेक कर लेते हैं हम, ठीक है। चेंज टू है ये, ठीक है, ये, ये यहाँ पे करते हैं ना, क्यों, क्योंकि चेंज टू आया कि नहीं, अच्छा क्योंकि स्पेलिंग गलत लिखी है मैंने, ठीक है, अभी भी नहीं आया।
सर डी डाला है
अरे मैंने हर जगह पे चेंज की स्पेलिंग गलत लिखी है, सी एच ए एन नहीं सही तो लिखी है, स्पेलिंग गलत क्यों लिख रही है मुझे चेंज की, चेंज यही तो होती है, ठीक है, ठीक है। तो हम चेंज टू डाल के देख लेते हैं। चेंज टू क्या, हमारा ट्रेडिशनल फंक्शन जिसके अंदर हम वही सेम चीज़ कर रहे हैं जो हम, जो हम अपने एरो फंक्शन में कर रहे, कर रहे थे, ठीक है। एक बार देख लेते हैं हम, इसको सेव नहीं किया मैंने, सेव कर लेता हूँ मैं, ठीक है। Change to is not defined, ठीक है, change two is not defined fifty three पे, ओके सॉरी, हम अभी नेम के अंदर चेंज कर रहे हैं चेंज टू, जो कि हमारा है ट्रेडिशनल फंक्शन। ट्रेडिशनल फंक्शन होता है नॉर्मल फंक्शन कीवर्ड से जो चालू करते हैं, ये होता है एरो फंक्शन। हम देखते हैं कि क्या ये शॉर्ट हैंड काम करेगा, तुम देखोगे कि काम कर रहा है, ठीक है। तो बढ़िया है, सही है, सब मस्त है। हम्म, तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं फ़ंक्शन लिखने के। फ़ंक्शन तरीका वन, ठीक है, नॉर्मल फ़ंक्शन तरीका, या फ़ंक्शन तरीका टू है, जो मन में आया करो, ठीक है। ये नया तरीका है एरो फ़ंक्शन वाला, ये पुराना तरीका है, जो मन में आया करो, ठीक है। ये ये एक वे है लिखने का, ये दूसरा वे है लिखने का, ये शॉर्ट हैंड है, इसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें मैंने बताई, ठीक है। हम यहाँ पे चेंज टू को अभी हम कमेंट कर, ये चेंज टू की जगह हम चेंज ही कर देते हैं,
तो सर मतलब जो ई में स्टोरेज चेंज में सिर्फ वो सेकेंड वाले में बोल रहा हूँ, वो सेकेंड वाले में जो चेंज टू स्टोरेज बस उतना ही डिफरेंस है, बाकी कुछ नहीं है।
नहीं, ठीक है। तो अभी तक हमें कितना समझ आया, हमें पता चला डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इवेंट होते हैं, ठीक है। हमें पता चला कि हम E dot target dot name value से हम चीज़ें, चीज़ों का आंसर निकाल सकते हैं कि इनपुट में क्या आया, ठीक है। ई होता है इवेंट, इवेंट बेसिकली ये पूरा इनपुट दे देता है, ठीक है। इसके अंदर जो भी वैल्यू आता है हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इतना हमें पता चला, ठीक है। इतने में किसी को कोई दिक्कत, क्योंकि अब इसके बाद मैं थोड़ा सा हार्ड पार्ट में जाने वाला हूँ। ये तो सिंपल सिंपल है, तो कल वाली रिवीजन थी, बस थोड़ा सा डेप्थ में थी, ठीक है।
सर मतलब टारगेट डॉट वैल्यू वो वैल्यू रिटर्न करता है फॉर्म
बस जो फॉर्म में फिल हुआ है वो उसको रिटर्न कर देगा, ठीक है। वो हमें पता चल जाएगा कि क्या वैल्यू है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं, अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब मुझे चाहिए ये सारी वैल्यूज़, मुझे सारी वैल्यूज़ चाहिए, ठीक है। तो और एक ही स्टेट में चाहिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, मैं दिखाता हूँ तुम लोगों को। इधर, इधर देखो, इधर ध्यान दो, ये क्या है, ये है पोस्टमैन। किसी को पता है पोस्टमैन क्या होता है?
यस सर
हम्म, गुड। क्या होता है पोस्टमैन?
तो वो एपीआई और वो सब के साथ यूज मतलब कैसे वर्क कर रहा है बैकएंड वो सब बताता है सर।
ठीक है, नहीं तेरा लाइक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट नहीं हिला हुआ है, ठीक है। मैं तेरे को
गेट रिक्वेस्ट पोस्ट रिक्वेस्ट और वो सब।
हाँ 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 ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, जब आप बैक, जब आप फ्रंट एंड में आप बैक एंड से कम्युनिकेट कैसे करते हो, बैक एंड आपको कुछ यू आर एल्स देता है। यू आर एल समझते हो? वेबसाइट का यू आर एल, ये जैसे ये लिखा हुआ है ना, ये, ये एक यू आर एल है। मैं इसको प्लस प्लस कर देता हूँ, अगर हो पाए। ये नहीं हो पा रहा, ये मैग्नीफाइन होता है यार। हम्म, ठीक है।
सर ये वेब पोर्टल है कि एप्लीकेशन है हाँ सर।
ये भाई ये, ये चीज़, ये, ये जो
नहीं नहीं मैं भी सर हाँ ये पोस्ट है।
पोस्टमैन जो है भाई, एक सेकंड रुको यार, ये बहुत ज़्यादा मैग्नीफाई हो गया। हाँ बस ठीक है। तो इधर ध्यान दो, ये जो है ये है यूआरएल। हम्म, ठीक है, ये है यूआरएल ठीक है। अब बेसिकली पोस्टमैन क्या होता है? पोस्टमैन होता है जो बैकएंड की बैकएंड से जब तुम एपीआई बनाओगे ना कोई तो उसको टेस्ट करने के लिए होता है। तुम्हें उसके लिए फ्रंट एंड का ज़रूरत नहीं होता। तुम अगर तुम्हें कोई टेस्ट करना है उसमें, ठीक है, तुम कहोगे कि अच्छा मैंने ये डेटा दिया तो मुझे रिस्पॉन्स में क्या आ रहा है, मुझे रिस्पॉन्स में ये आ रहा है, मुझे चेक करना है कि जो मैंने जो लॉजिक बनाया है बैक एंड में वो सही है। तो उसके लिए हम पोस्टमैन यूज़ करते हैं। और भी काफ़ी सारे होते हैं, लेकिन पोस्टमैन इंडस्ट्री में सबसे आगे है। हम्म? तो हम भी पोस्टमैन ही यूज़ करेंगे, ठीक है। अभी पोस्टमैन वैसे हम इस कोर्स में तो यूज़ करने का हमें मौका अभी मिल रहा है, वरना नहीं मिलता, ठीक है। तो बेसिकली क्या चीज़ है, हमें एक यूआरएल मिलता है, ठीक है। तो हम उस यूआरएल पे ना हम डेटा भेज सकते हैं, डेटा ला सकते हैं उस यूआरएल से, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, रुको एक मिनट, दूसरी स्क्रीन हटाता हूँ ताकि दूसरी स्क्रीन में जाना बंद करे, ठीक है। हाँ अब से हम्म तो बेसिकली क्या करता हूँ मैं, आ, जो पोस्टमैन होता है ना, पोस्टमैन में हम कुछ डेटा दे, हम पोस्टमैन में हम चीज़ें डेटा हमें मिल जाता है, ठीक है। तो कुछ रिक्वेस्ट होती है, गेट रिक्वेस्ट होती है, पोस्ट रिक्वेस्ट होती है, पुट होता है, डिलीट होता है, पैच भी होता है एंड बाकी सारी चीज़ें भी होती हैं, ठीक है। हम ये यहाँ से यहाँ तक हेड तक कॉपी तक हम चीज़ें यूज़ नहीं करते, हम मेनली यूज़ करते हैं delete, patch, post, put and get, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, हम गेट पे आ जाते हैं, ठीक है, गेट पे हम आ जाते हैं एंड देखते हैं ये, ये हमें रिस, हमें रिस्पॉन्स क्या आएगा, प्रीव्यू क्या आएगा हमारे पास, ठीक है। तो मैं सेंड दबाता हूँ तो तुम देखोगे मेरे पास कुछ ऐसा आया, पेज वन आया, टोटल सिक्स आया। एक काम करते हैं प्रिटी कर देते हैं इसको, ठीक है। तो तुम देखोगे मेरे पास कुछ पेज वन आया पर पेज छः आया, ऐसे ऐसे कुछ इन्फॉर्मेशन आ रहा है, ठीक है। एंड then मेरे पास एक एट्रीब्यूट आया डेटा, जिस जो एक एरे है, ठीक है, जो एक एरे है एंड जिसके अंदर मुझे कुछ ऑब्जेक्ट मिल रहा है, आईडी है उसमें, ईमेल है उसमें, फर्स्ट नेम है उसमें, लास्ट नेम है उसमें, अवतार है, ठीक है। तो हमें मालूम पड़ेगा कि ये तो कुछ हम डेटा दे रहे हैं, है ना, ये ईमेल यूज़र का ईमेल है, फर्स्ट नेम का ईमेल है, ऐसा ऐसा कुछ है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर मैं ये चीज़, अगर मैं ये चीज़ पे रिक्वेस्ट सेंड करता हूँ तो मुझे डेटा मिलता है, है ना। तो अगर मैं किसी तरह इस डेटा को अपने ऐप में यूज़ कर सकूँ तो कितना बढ़िया होगा, है ना, ठीक है, कितना बढ़िया होगा। हम ये मान लो ये सारा डेटा हम यूज़ कर सकते हैं, है ना। तो इसका मतलब क्या है कि कोई कहीं और से, कहीं और से किसी और, ये जो रिक्वेस्ट, ये R E Q R E S है, रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट डॉट इन, ठीक है, यहाँ से मैं कुछ सेंड कर रहा हूँ एंड वो मुझे डेटा दे रहा है, हम्म। एंड मैं तो ऐसा ऐसा कोई वेब ब्राउज़र पे हूँ भी नहीं, है ना। और ये क्या है, ये सब क्या है, ये सब अभी हम देखेंगे कि इन सब का रेलेवेंस क्या है। ये बेसिकली क्या ही होता है, डेटा देने का तरीका। जो हमने ऑब्जेक्ट सिखाया है ना मैं तुम्हें, ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो यहाँ पे यूज़ होते हैं। ये पूरा ऑब्जेक्ट है, पूरा ऑब्जेक्ट है। तुम यहाँ से बस ये ये हटा दोगे ना, ये डबल कोट्स, तो ये पूरा वही ऑब्जेक्ट बन जाएगा जो मैंने तुम्हें बताया है जैसा बनता है, ठीक है।
तो हम देख लेते हैं कि अभी क्या है हुँ? लेकिन गेट तो होता है डेटा लेना, ठीक है? और एक और चीज़ होती है पोस्ट। पोस्ट में हम डेटा दे भी सकते हैं, ठीक है? मैं इसको ऐसा करता हूँ, क्लियर कर देता हूँ, क्लियर नहीं हो पा रहा, ठीक है? पोस्ट में हम डेटा दे भी सकते हैं, ठीक है? मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे पोस्ट में डेटा देता हूँ, ठीक है? मुझे पता है कि पोस्ट में डेटा कैसे देते हैं, ठीक है? पहले तो ये सोचते हैं हम पोस्ट में क्या क्या डेटा देंगे, ठीक है? तो जैसे ये पर्टिकुलर एपीआई है, ये ले, ये चार चीज़ें लेती है, ये लेती है email, first name, last name, बस तीन चीज़ें लेती है, ठीक है? तो हम क्या कहते हैं, हम इसको ये तीन चीज़ें दे देते हैं। हम्म, हम कहते हैं भैया तू ईमेल ले ले, ठीक है? तो ईमेल ले ले, ईमेल के अंदर मैं वैल्यू दे देता हूँ कोई, ठीक है? मैं ईमेल के अंदर कोई वैल्यू देता हूँ, हम्म, मैं क्या करता हूँ, मैं एक फर्स्ट नेम दे देता हूँ।
तो सर अभी तो बैकएंड में काम चल रहा है ना?
ये सारा बैकएंड में काम चल रहा है, नहीं अभी बैकएंड में नहीं चल रहा है, हाँ मतलब मान ले भाई बैकएंड है, लेकिन बैकएंड नहीं है ये, ये पोस्टमैन है, ये बैकएंड के लिए फ्रंट एंड है, लेकिन हमारे लिए सिर्फ टेस्टिंग, टेस्टिंग का एक टूल है, ठीक है? इसका नाम मैं लिख देता हूँ, ठीक है, कुछ हम्म लास्ट,
सर इसको आपने कोई अ, अ, मतलब इंस्टॉल किया है क्या?
हाँ यार ये नहीं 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 ये इंस्टॉल्ड है एप्लीकेशन, तो वेबसाइट में भी ये मिल जाएगा, ठीक है? तो मैंने इस एपीआई के अंदर मैं पोस्ट रिक्वेस्ट भेजूंगा। रिक्वेस्ट होती है चार टाइप की, रिक्वेस्ट को मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, बाद में। अभी समझ लो पोस्ट का मतलब होता है डेटा बैकएंड की तरफ देना, ठीक है? तो मैं बैकएंड को कह रहा हूँ ईमेल तू ये ले ले, फर्स्ट नेम तो ये ले ले, रिक्वेस्ट कहते हैं लास्ट नेम तो ये ले ले, ठीक है? ये कहाँ है, मैग्नीफायर को ओपन करो, कहाँ है मैग्नीफायर, दिख भी नहीं रहा मुझे। हम्म हम्म बंद कर दो इसे, ठीक है? I hope दिख रहा होगा तुम लोगों को, दिख रहा है नहीं दिख रहा?
हाँ सर दिख रहा है दिख रहा है।
इसको बड़ा नहीं कर पा रहा यार, वरना मैं कर देता, ठीक है? तो बेसिकली मैंने क्या करा, मैंने इसको कहा कि अभी तक मैंने कुछ भी नहीं किया, अभी तक सिर्फ मैंने इसको आ, वो कहा है, मैंने कहा कि मैंने सिर्फ डेटा रेडी किया है बैकएंड में देने के लिए, अभी मैंने सेंड पे भी हिट नहीं किया, ठीक है? पोस्टमैन होता है, पोस्ट क्या करता है, पोस्ट तुम्हारा मेथड होता है डेटा देने का, ठीक है? तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि ये तीन डेटा इस पर्टिकुलर एपीआई पे सेंड कर दो, ठीक है? तो मैं सेंड दबाऊंगा तो क्या आया था, सेंडिंग रिक्वेस्ट आया था, ठीक है? तो मुझे बैकएंड से रिस्पॉन्स पता है क्या मिला, मुझे बैकएंड से रिस्पॉन्स मिला तेरा ईमेल तो ये है जो कि तूने ऊपर दिया था, तेरा फर्स्ट नेम ये है, ये है, मैंने तेरे लिए आईडी क्रिएट की 360, मैंने बताया कि ये इस टाइम पे क्रिएट हुआ, ठीक है?
समझ रहे हो? इस तरह से हम डेटा भेजते हैं एक पर्टिकुलर बैक एंड में। हम्म। तो अभी इसको हम रिएक्ट में कैसे यूज़ करेंगे ये समझ लो। बस मैंने तुम्हें इसलिए ये दिखाया है ताकि तुम्हें पता चले कि हम किस फॉर्म में डेटा भेजते हैं। ये देख रहे हो, ये जो फॉर्म है, ये जो ऑब्जेक्ट है, इस फॉर्म में हम डेटा भेजते हैं। हम सारी चीज़ें एक ऑब्जेक्ट के अंदर डाल देते हैं एंड then हम उसको यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब एक काम करता हूँ, गेट एपीआई तुम लोगों को दिखाई देता हूँ मैं, ठीक है। गेट होता है डेटा लेना, हम्म। गेट करूँगा तो तुम्हें दिखेगा, चलो मान लो मैं टू, I D to को फेच करता हूँ, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ I D to, हम्म, तो तुम देखोगे कि मेरे पास I D to आ गया, डेटा आया, डेटा में क्या आया, मेरे पास I D आया, ये जेनेट आया, इसका लास्ट नेम वीवर है, इसका कोई इमेज है, है ना। तो इस तरह से हम डेटा ले भी सकते हैं बैक एंड में, एंड जैसा भी पहले पोस्ट में दिखाया वैसे हम डेटा दे भी सकते हैं बैक एंड को, ठीक है। इतना हम सबको समझ आता है कि गेट पोस्ट क्या होता है, ठीक है। हाँ, अब हमें पता है कि हमें किस तरीके से डेटा बनाना है, है ना। तो हम क्या करते हैं, हम अपने बैक एंड में हम अपने फ्रंट एंड में जाते हैं, हम वहाँ पे कोड लिखते हैं कुछ, ठीक है, हम वहाँ पे कुछ कोड लिखते हैं। हम्म, पहले मैं तुम्हें तीन तरीके से लिखना सिखाऊंगा, तीनों में से तुम कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो जौन सा तुम्हें आसान लगे, ठीक है। पहले मैं अपना पर्सनल फेवरेट बताता हूँ, ठीक है। तुम क्या करते हो, तुम सीधा सेट स्टेट, तुम सीधा सेट फॉर्म डेटा चालू करते हो, ठीक है। तुम सीधा सेट फॉर्म डेटा चालू करते हो, तुम यहाँ पे डालते हो तीन डॉट, ठीक है, फॉर्म डेटा, ठीक है, फॉर्म डेटा तीन डॉट डाल दिया मैंने, ठीक है, कॉमा, तुम देते हो एरे के अंदर E dot target dot name, ठीक है, एंड then तुम उसके आगे दे देते हो E dot target dot value. ये है मेरा पर्सनल फेवरेट तरीका, शॉर्ट हैंड तरीका, सबसे छोटा तरीका, ठीक है। दूसरा तरीका देख लेते हैं अब हम, ठीक है, समझाऊंगा मैं साथ तीनों एक साथ ही, ठीक है। तीसरा तरीका क्या है, हम एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं, ठीक है, हम एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं वेर ओ बी जे, ठीक है। उसके अंदर हम बेसिकली क्या करते हैं, हम उसके अंदर तीन चीज़ें होती हैं हमारे पास। तुम क्या करते हो, तुम एक और, तुम एक वेरिएबल ले लेते हो, ठीक है, मतलब तुम एक ऑब्जेक्ट बनाते हो, ठीक है, उसके अंदर तुम देते हो तीन डॉट फॉर्म डेटा, ठीक है, उसके अंदर तुम आ, उसके अंदर तुम डेटा दे देते हो। बेसिकली तुम डेटा क्या देते हो, तुम ऐसा कुछ लिखते हो डॉक्यूमेंट, फालतू का तरीका यार, बताने का ज़रूरत भी नहीं है।
चलो एक काम करते हैं, इसको छोड़ो, शॉर्ट हैंड ही तुम लोग सीखो, तीन दो ही लाइन है, क्या दिक्कत होगी इसमें, ठीक है। अ, जो दूसरा तरीका, मेन जो तरीका है वो ये था यार कि तुम ना यहीं पे पहले चीज़ें दे देते हो, तुम यहाँ पे दे देते हो ऐसा फर्स्ट नेम, ठीक है, एंड then तुम इसको एम्प्टी दे देते हो, ऐसा ऐसा करके तुम सारी चीज़ें दे देते हो, है ना। एंड then तुम यहाँ नीचे, यहाँ नीचे तुम if else से चेक करते हो कि क्या आया, एंड जो आया फिर तुम उसमें डेटा दे देते हो, ठीक है। वो बेकार तरीका है, बहुत स्लो तरीका है वो, ठीक है। हम देख लेते हैं एक बार ये जो हमने लिखा है इसका मतलब क्या है, ठीक है। हमें पता है E dot target dot value से क्या होता है, वैल्यू से हमारे पास वैल्यू आ जाती है, ठीक है। एंड हमें मालूम है कि ई डॉट टारगेट को जब हम लॉक करते हैं तो हमें आईडी पता चलता है, क्लास पता चलता है, ठीक है। एक चीज़ जो हमें और पता चलती है वो होता है name, N A M E, ठीक है। नेम क्या चीज़ है? नेम है ये पर्टिकुलर नेम, ठीक है, ये पर्टिकुलर नेम, ईमेल का नेम, ठीक है। ये, ये देखो नेम वन, नेम वन को मैं कर देता हूँ फर्स्ट नेम, क्योंकि क्यों, क्योंकि अभी हम जो हमने अभी पोस्टमैन में चीज़ देखी थी ना, पोस्टमैन में जो हमने डेटा भेजा था, ठीक है, हम वो भेजने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट नेम आ गया नेम, हम्म, लास्ट नेम यहाँ पे आईडी, यहाँ पे नेम टू की जगह लिखते हैं हम लास्ट नेम, ठीक है। तो बेसिकली मैंने क्या किया, मैंने नाम लिख दिया, first name, last name, name and Avtar, ठीक है। अब बेसिकली ये, ये जो फंक्शन, ये जो लिखा है ये क्या करता है, ठीक है। Dot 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 form data का हमें मतलब पता है क्या है, डॉट डॉट spread operator का मतलब क्या है कि जो चीज़ें इस टाइम पे इस फॉर्म डेटा में है वो चीज़ इधर रिटर्न कर दे, ठीक है। अभी फॉर्म डेटा में क्या होगा, खाली होगा फॉर्म डेटा, ठीक है। फॉर्म डेटा खाली होगा तो वो कुछ चीज़, कोई भी चीज़ रिटर्न नहीं करेगा। एक काम करते हैं, हम ना यहाँ पे फॉर्म डेटा को लॉक कराते हैं, लॉक कराते हैं हम यहाँ पे फॉर्म डेटा को, फॉर्म डेटा को लॉक कराते हैं, फॉर्म डेटा को हमने लॉक करा दिया, ठीक है। अब कंसोल में लिखा है फॉर्म डेटा, उसके अंदर हमारे पास इस टाइम पे, इस टाइम पे जो भी फॉर्म डेटा की वैल्यू है ना वो हमें यहाँ पे इस 11 नंबर पे शो हो जाएगी, ठीक है। तो हम हम देख लेते हैं असाइनमेंट operator 24 पे हमने कोई असाइन किया है ना, हमने यूज़ नहीं किया, ठीक है, ठीक है। तो हम पहले spread operator समझ लेते हैं। तुम देखो कि फॉर्म डेटा खाली है इस टाइम पे, ठीक है, एंड फॉर्म डेटा के अंदर कोई, कोई भी चीज़ नहीं आई। हम्म, अगर मैं फर्स्ट नेम में कोई चीज़ टाइप करता हूँ, ठीक है, और फॉर्म डेटा फिर ओपन करो, तुम देखोगे फर्स्ट नेम के अंदर मेरे पास फर्स्ट नेम आ गया एंड then मैं एस डी आ गया, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ईमेल के अंदर कोई चीज़ टाइप करता हूँ तो तुम देखोगे मेरे पास फॉर्म डेटा के अंदर ईमेल एक अलग बन के आ गया, एक फर्स्ट नेम अलग बन के आ गया, ठीक है। अब तुम लोग कहोगे कि भैया ऐसा ईमेल ही क्यों आया, ईमेल तो आईडी भी तुम्हारी, नहीं भैया ऐसा नहीं है, ये हमेशा नेम ही लेगा, ठीक है।
सर हम लोग ने spread operator use क्यों नहीं
इसके लिए वो दिखा रहा है।
नहीं हाँ spread operator use किया, इसलिए वो पुराना डेटा पहले इसमें क्या करता है spread operator basically line क्या कह रहा है, इसको समझने की कोशिश करना। सेट करना है सेट फॉर्म करना है इस पर्टिकुलर वैल्यू को, ठीक है। यहाँ पे मान लो अगर मैंने ओ बी जे भी दे दिया ना एंड ऊपर मैंने ऐसा बना दिया कि कहते हैं var O B J equals to this ठीक है, ऐसा भी बना दिया, तभी ये सेम काम करेगा। क्यों? क्योंकि एक वेरिएबल के अंदर मैं पहले फॉर्म में जो इस टाइम पे चीज़ें हैं, वो पहले वो सारी चीज़ें सेव करा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद उसके बाद मैं कोई नई वैल्यू दे रहा हूँ, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट का एक सही चीज़ क्या होती है, अगर आप अगर आप यहाँ पर इधर इधर इस जगह पे, इस जगह पे, इस जगह पे कोई ऐसा नाम दो जो कि पहले से ही ऑब्जेक्ट में प्रेजेंट है। मान लो यहाँ पे पहले से ही एक ईमेल प्रेजेंट है, अगर मैंने यहाँ पे ईमेल दे दिया, ठीक है, एंड पहले से ही फॉर्म डेटा में ईमेल आया, तो वो उस पर्टिकुलर ईमेल को ओवरराइट कर देगा। समझ रहे हो?
तो, तो सर मतलब अ, वो डेटा तो फॉल्ट डेटा होगा ना मतलब वो ओवरराइट होगा तो।
फॉल्ट डेटा मतलब
फॉल्ट डेटा मतलब सर मतलब वो एंट्री गलत हो सकती है ना मतलब कोई ऐसा सिस्टम मिस्टेक होगा तो।
नहीं ना, अरे सुन ना, समझ नहीं रहा तो बात को। हम एक एस लिख रहे हैं तो हमारे पास एस आ रहा है, है ना,
हाँ सर।
है ना। तो जब तक बंदा पूरा लिखता रहेगा, ये देख जैसे मैंने ये लिख दिया, ठीक है, तो तू देखेगा, तो तू देखेगा कि एक ही ईमेल वन में मेरा पूरा हुआ है, है ना। तो फॉल्स डेटा कहाँ से हुआ ये? मल्टीपल थोड़ी ना बन रहा है, सिंगल ही तो बन रहा है।
तो सर मतलब अभी दूसरा बार लगे तो ईमेल टू आएगा।
दूसरे बार लिखेगा तो ईमेल नहीं, ईमेल टू क्यों, ईमेल टू नहीं आएगा ब्रो। यहाँ पे मैंने इसको ईमेल वन कर दिया, इसीलिए वो ईमेल वन आ रहा है।
ओके।
यहाँ पे मैंने नेम ही चेंज कर दिया था, ध्यान कहाँ है तुम्हारा? ठीक है, देखो ध्यान से देखो इसको, ध्यान से समझो इसको, दिमाग में घोल लो इस चीज़ को, इसके बिना कुछ नहीं होगा तुम्हारा आगे, ठीक है। स्टेट के अंदर कोई चीज़, मान लो यहाँ पे मेरे पास ऐसा कुछ है, ठीक है, इस टाइम पे मेरे पास स्टेट के अंदर एक ही चीज़ है, वो क्या है, फॉर्म डेटा के अंदर मेरे पास एक ही चीज़ है, वो है ईमेल एस। रुको एक मिनट, हाँ ठीक है, इसको चलो इसको ऐसे समझते हैं ना, ईमेल डाला मैंने तो मेरे पास टारगेट डॉट वैल्यू आ गया। अगर मैं कोई भी चेंज चेंज करूँगा ना तो हमेशा ईमेल में ही चेंज होगा, ठीक है, हमेशा ईमेल में ही चेंज होगा वो, हमेशा ईमेल में चेंज होगा, ठीक है। ईमेल क्या है हमारे पास, ईमेल वही है जो हमारे पास पहले था, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हम इसको कमेंट करो यार, फालतू में आ रहा है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इधर ईमेल से पहले एक चीज़ लिखी थी, वो चीज़ थी एक एरे, एरे का साइन, ठीक है। वहाँ पे था E dot target dot name, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या करता है, ऑब्जेक्ट के अंदर अगर तुम्हें वेरिएबल में नाम देना हो, देखो ऑब्जेक्ट के अंदर तुम ऐसा कुछ भी नाम दे सकते हो ना, तुम ऐसा कुछ भी वैल्यू दे सकते हो, राइट।
हाँ सर
है ना? ऐसा तुम ऐसा तुम कोई भी चीज़ दे सकते हो, है ना? तुम यहाँ पे लिखोगे तो यहाँ पे डी एच डी एच ही आएगा राइट लेकिन अगर मैंने ऐसा कुछ करा कि var D H D H equals to कुछ ऐसा करा लॉल कर दिया, ठीक है? तो मुझे यहाँ पे ये वेरिएबल चाहिए, मुझे लॉल चाहिए, मुझे डी एच डी एच नहीं चाहिए तो मैं कैसे यूज़ करूँगा? तो मैं यूज़ करूँगा इसको ऐसा एज आ ऐसा एरे में डाल के, ठीक है? दिखाता हूँ मैं तुम लोगों को, ठीक है? दिखाता हूँ मैं तुम लोगों को डी एच डी एच कर दिया मैंने, ठीक है? अभी मैं एक बार इसको रिलोड कर देता हूँ, ठीक है? फॉर्म डेटा में अभी क्या है? फॉर्म डेटा में खाली है अभी, ठीक है? मैंने कोई चीज़ भरी, ठीक है? अभी तुम देखोगे फ़र्स्ट नेम में तो कुछ आया एंड डी एच डी एच में एल के एल के आया, एल के एल के क्या है जो मैं, मैं भरा हुआ था, ठीक है? लेकिन अगर मुझे यहीं पर ही लॉल चाहिए तो मैं इसको ऐसा एरे में डाल दूँगा, मतलब डी एच की कोई वैल्यू है, मुझे वो चीज़ दिखानी है यहाँ पे, तो मैं इसको ऐसा एरे में डाल दूँगा, ठीक है? इसको रीलोड करके तुम्हें दोबारा सेम चीज़ दिखाता हूँ। एस डालूँगा तो मेरे पास अभी क्या आया, डी एच डी एच आया, एल के एल के, ठीक है? लेकिन अगर मैं, क्या वो सेव नहीं हुआ, सेव नहीं हुआ यार, सॉरी, ठीक है, रीलोड कर देता हूँ, मैं एस लिखता हूँ तो तुम देखोगे यहाँ पे डी एच डी एच नहीं आएगा, यहाँ पे लॉल आएगा। समझ रहे हो ये एरे का मतलब क्या है, एरे क्या करता है, ठीक है, गुड। तो बेसिकली मुझे
सर तो सर मतलब यहाँ पे अगर ईमेल का तो वो ईमेल का वैल्यू अपडेट करेगा अगर
हम्म अगर यहाँ पे
सर बीन ट्रैक पे क्यों किया लाइन नंबर ट्वेंटी सेवन पे वो
ये ये क्यों किया, क्या ये ऑब्जेक्ट अलग से क्यों बनाया?
नहीं नहीं लाइन नंबर ट्वेंटी सेवन पे वो बी डॉट
spread operator याद है ना क्या होता है?
हाँ वो स्प्रेड कर देता है ऑब्जेक्ट
तो बस ऑब्जेक्ट को स्प्रेड करने के बाद देख बेसिकली क्या होता है, ऑब्जेक्ट के अंदर जितनी भी वैल्यू होती है ना, वो एक एक वैल्यू को निकाल के रिटर्न कर देता है, ठीक है, इतना समझ ले। जो भी चीज़ होती है वो उसको निकाल के छोड़ देता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मतलब सर वो सेग्रीगेट कर देगा डेटा को।
अब देख ये ये हमें पता है, ये हम एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, ये हमें पता है, ठीक है, ये हमें पता है एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। तो फॉर्म डेटा के अंदर जो भी चीज़ होगी ना वो इस ऑब्जेक्ट में छोड़ देगा, ठीक है। मान ले फॉर्म डेटा के अंदर इस टाइम पे कुछ चीज़ें हैं, ठीक है, मान ले मान ले मान ले फॉर्म डेटा के अंदर अभी है कुछ ऐसा, ठीक है, फॉर्म डेटा के अंदर कुछ ऐसा है अभी इस टाइम पे, हम्म कुछ ऐसा है, ठीक है। तो फॉर्म डेटा के जब डॉट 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 करेंगे ना, ठीक है, तो इसका मतलब इसका मतलब पता है क्या है, मान ले ये है डी टी है, ठीक है, इसका मतलब पता है क्या है, फॉर्म डी टी का मतलब, इस ट्रिपल डॉट फॉर्म डी टी का मतलब पता है क्या है, this will be equals to this,
मतलब वो नेम और जो दूसरा वाला जो
ठीक है? इससे ज़्यादा इजी तरीके से मैं तुम्हें अब नहीं समझा सकता डॉट डॉट operator को। तीन डॉट फॉर्म डी, इसका मतलब है अगर मैं इसके अंदर जो भी वैल्यू है वो उसको उठा के इसके अंदर डाल देगा। ठीक है? इस, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं बता सकता तुम्हें इससे ज़्यादा ऑब्जेक्ट के अंदर। ठीक है? This will be equals to this ठीक है? ट्रिपल डॉट फॉर्म डेटा का मतलब ये है। ठीक है? एंड तुम्हें मैंने उसका बताया, तुम्हें सेट फॉर्म डेटा का बताया मैंने, ठीक है? अब तुम्हें समझ आया होगा dot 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 form data, ठीक है? इससे क्या हुआ, फॉर्म के अंदर जो भी चीज़ होगी इस टाइम पे जो भी ऑब्जेक्ट होंगे वो यहाँ पे इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के अंदर आ जाएंगे, ठीक है? इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के अंदर आ जाएंगे, ठीक है? कॉमा, कॉमा लगाऊंगा मैं, जो भी, जो भी इवेंट में जौन सा भी जिस भी पर्टिकुलर इनपुट का इवेंट चालू हुआ, ठीक है, जिस भी नेम का हुआ तो नेम में चेंज होगा, ईमेल का हुआ तो ईमेल का चेंज होगा, डॉट डॉट नेम, ठीक है।
अगर नेम का हुआ तो नेम में
एंड इसका वैल्यू देने के लिए मेरे को पता है कि मैं E dot target dot value करता हूँ, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर चेंज फंक्शन में क्या हुआ, जो जिस भी पर्टिकुलर इनपुट का ईमेल चला होगा ना, इनपुट चला होगा, ठीक है, उसका ये वैल्यू यहाँ पे दे देगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं,
तो सर करंटली जो फोकस में रहेगा वो।
नहीं ज़रूरी नहीं है, जॉन से भी यूज़ हुआ, जैसे मैं फर्स्ट नेम यूज़ करा तो फर्स्ट नेम ही आएगा यहाँ पे, देखना अभी तो फर्स्ट नेम ही आएगा, ठीक है। एल के एल के लॉल एल के क्यों आ रहा है, अच्छा रिलोड करना पड़ेगा, रिलोड कर देता हूँ, ठीक है। फर्स्ट नेम में मैं लिखूँगा फर्स्ट नेम, ठीक है। तुम देखोगे मेरे पास फॉर्म डेटा में क्या है, लेटेस्ट फर्स्ट नेम के अंदर फर्स्ट नेम है, ठीक है। एक मिनट रुको दिखाता हूँ, ठीक है। फर्स्ट नेम के अंदर फर्स्ट नेम है, ठीक है। ईमेल के अंदर डाल देता हूँ कुछ, ईमेल के अंदर मैंने ये चीज़ डाल दी, ठीक है। लास्ट नेम के अंदर मैंने ये चीज़ डाल दी, ठीक है। चूज़ फाइल के अंदर मैंने कोई चीज़ चूज़ कर ली, ठीक है। अब देखते हैं अब हमारा फॉर्म डेटा के साथ क्या हुआ। फॉर्म डेटा के अंदर मेरे पास पूरा ऑब्जेक्ट बन के तैयार हो गया, अवतार है उसमें, ईमेल है उसमें, फर्स्ट नेम है उसमें, लास्ट नेम है उसमें, ठीक है। अब इस इतने उसमें कुछ दिक्कत किसी को,
नो सर।
ठीक है। मैंने अभी तक क्या किया, मैंने सिर्फ और सिर्फ डेटा को क्लब करके एक पर्टिकुलर स्टेट में डाल दिया। State is all, state is just type of variable, ठीक है। तो इन केस अगर मुझे ये सारी चीज़ें कहीं यूज़ करनी है ना, या किसी को देनी है, तो मैं सीधा सीधा ऑब्जेक्ट दे सकता हूँ किसी को।
तो सर वो अवतार में पूरा फ़ाइल नहीं है ना सिर्फ़ पाथ ही आया ना।
हाँ ये बात आया सिर्फ, अभी बात आया। अभी इमेज अपलोड का हम करेंगे, इमेज अपलोड का कोई मेरे को ढंग का एपीआई नहीं मिला, वरना मैं तुम्हें इमेज अपलोड भी दिखा देता आज ही, ठीक है। मैं ढूंढता हूँ या फिर मेरे को कल खुद ही बनानी पड़ेगी इमेज अपलोड की एपीआई।
ये तो सर मतलब अभी तक सिर्फ़ जो डेटा फॉर्म में लिखा है वो सिर्फ़ इसमें डिस्प्ले हो रहा है बस।
सिर्फ इसमें डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है।
बस और
अभी हम अभी इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर रहे, ठीक है। तो हमें पता चला कि हमने जो भी हम चेंज करेंगे वो हमारा फॉर्म डेटा में आ जाएगा, ठीक है। फॉर्म डेटा हमारी सारी चीज़ें स्टोर कर रहा है। रीसेट करेंगे हम, रीसेट करेंगे तो खैर कुछ नहीं होगा। देखो ध्यान से सुनना आप, रीसेट करेंगे, रीसेट बटन दबाएंगे तो <clears throat> हमारा जो फॉर्म है ना, फॉर्म हमारा फॉर्म ही रहेगा। दिखाता हूँ मैं तुम्हें, मैंने रीसेट कर दिया तो सारी चीज़ चेंज हो गई, लेकिन अगर मैं लास्ट नेम चेंज करके कोई चीज़ वो दिखाता हूँ, तुम देखना <clears throat> सिर्फ लास्ट नेम चेंज हुआ, बाकी चीज़ें वही सेम है जो कि है, लेकिन यहाँ पे नहीं है, है ना। <clears throat>
Sir वो सर ओवरराइट कर रहा है।
ओवरराइट, ये तो इ-, इ-, इनको ओवरराइट कर रहा है ना, इन चीज़ों को ओवरराइट कर रहा है, स्टेट, स्टेट चेंज नहीं कर रहा वो अभी, है ना। तो इन चीज़ों के लिए हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे रीसेट में हम एक छोटा सा फंक्शन बना देंगे, ठीक है। ऑन क्लिक, ऑन क्लिक हम एक फंक्शन बना देंगे जो कि क्या करेगा, खाली फंक्शन है, इसमें हम कुछ नहीं कर रहे, हम सिर्फ करेंगे फॉ-, हम सिर्फ यहाँ पे सेट फॉर्म डेटा चलाएंगे, सेट फॉर्म डेटा चलाएंगे जो कि इस पूरे उसको एम्प्टी कर देगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, उस इस टाइम पे जो भी कुछ भी फॉर्म, मतलब इस, इसका मतलब क्या है, फॉर्म को, फॉर्म के अंदर ये वैल्यू डाल दे, ये क्या है, खाली ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब मैं देखता हूँ, अब मैं देखता हूँ, मैं कुछ कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे कुछ कुछ लिख देता हूँ, यहाँ पे कुछ कुछ लिख देता हूँ। अब देख लेता हूँ कि मेरे पास क्या फॉर्म डेटा आया। फॉर्म डेटा है मेरे पास कुछ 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 कुछ, ठीक है। अब मैं रीसेट दबाता हूँ तो देखता हूँ मेरे पास क्या आया, फॉर्म डेटा पूरा एम्प्टी हो गया, है ना। एंड रीसेट भी काम कर रहा है, है ना, सही है,
हाँ
ठीक है। तो सेट फॉर्म में तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को, एंड फॉर्म से हम कैसा इंफॉर्मेशन को क्लब करते हैं उसमें तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है।
नो सर।
ये तरीका है फॉर्म को क्लब करने का, ठीक है। इसका मतलब क्या है, एक ऑब्जेक्ट हम इसमें बनाएंगे, नया ऑब्जेक्ट बनाएंगे, तुम चाहो तो इसको अलग से बना सकते हो, ठीक है।
हेलो सर हेलो।
हाँ जी सर,
हाँ सर आपने इसको पहले ईमेल किया था ना कुछ क्लास में मेल किया था ना उसको।
क्या ईमेल क्या?
Dot E dot target dot name को ईमेल किया था आपने उसका।
हाँ
हाँ तो फिर उससे क्या हुआ? मतलब वो सिर्फ़ ईमेल में चेंजेस अप्लाई होगा ऐसा था क्या?
नहीं, वैसे तो जब, जब भी ये फंक्शन चलेगा ना उसमें सिर्फ ईमेल ही आएगा, उसके अलावा और कुछ नहीं आएगा।
और कुछ नहीं है।
हाँ क्यों, क्योंकि हम सिर्फ ईमेल ही दे रहे हैं ना, तो हमें उसकी ज़रूरत नहीं है। ईमेल है और बाद में भी दोबारा ईमेल आएगा तो वो ईमेल में ही चेंजेस करेगा, है ना। तो E dot target dot name का मतलब क्या होता है, E dot target dot name के अंदर जो भी वैल्यू है इस टाइम पे, जैसे ई है, ठीक है, तो फर्स्ट नेम मैं कर रहा हूँ, ठीक है। फर्स्ट नेम को हम एक बार लॉक कर लेते हैं, तुम देखोगे यहाँ पे नेम है फ़र्स्ट नेम, ठीक है। तो ई डॉट टारगेट का मतलब होता है ये पूरा इनपुट, ई डॉट टारगेट का मतलब होता है ये पूरा input, E dot target dot name का मतलब होता है इस इनपुट के अंदर जो भी नेम है उसका जो भी वैल्यू है वो दे दो मुझे, ठीक है। वो मैंने यहाँ पे दे दिया। जैसे मैंने तुम्हें ये इसका एग्जांपल बताया था, डी एच डी एच का एग्जांपल बताया था कि यहाँ पे अगर मैं डी एच डी एच लिखूंगा तो लॉल आएगा, लेकिन अगर मैं ये ब्रैकेट्स ही हटा दूंगा और फिर डी एच डी एच लिखूंगा तो वो डी एच डी एच ही देगा मुझे। मैंने आप सबको एग्जाम्पल दिखाया था, है ना, लॉग में दिखाया था ना सबको,
हाँ सर।
तो I hope उससे आप लोगों को कोई इशू नहीं आएगा अब। हम्म। तो देख लेते हैं अब इसको। तो अभी तक हमने क्या किया, हमने फॉर्म डेटा बना दिया, फॉर्म डेटा के अंदर हमने वो कर दिया। अब क्या करते हैं, बार बार हमारे पास इनपुट ना आए तो हम इसको ऐसा इसके अंदर डाल देते हैं, ठीक है, ताकि बार बार हमारे पास इनपुट ना आए। हमारे पास जब भी इनपुट है जब हम कोई चीज़ चेंज करें, ठीक है। तो हम लिख देते हैं सिर्फ फॉर्म डेटा, ठीक है। फॉर्म डेटा के अंदर आएगा, फर्स्ट नेम के अंदर फॉर्म डेटा आ गया, ठीक है। ईमेल के अंदर हम डाल देते हैं email dot at the rate at the rate email dot com, ठीक है। तो ईमेल डॉट कॉम आ गया होगा, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ लिख देते हैं, यहाँ पे हम कोई फाइल चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। अब हमारे पास ये पूरा फॉर्म डेटा बन गया जो कि एक ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये तो हुआ फॉर्म क्रिएट करने का, फॉर्म यूज़ करने का पहला पड़ाव, ठीक है। ये हुआ फॉर्म यूज़ करने का पहला पड़ाव। अब फॉर्म यूज़ करने के दूसरे पड़ाव पे जाते हैं, ठीक है। उससे पहले हम थोड़ा सा जनता से बात कर लेते हैं कि क्या जनता को समझ आया या नहीं आया, ठीक है। नीचे से शुरू करते हैं। भावेश मिश्रा, कैसे हो आप? साक्षी, आनंद, हाँ साक्षी आ गई।
Yes sir.
साक्षी, आनंद आप पे अभी बाद में आते हैं। साक्षी आप बताओ, इशू है इसमें कोई? हमने फॉर्म बनाया, हमने फॉर्म बनाया, उसके अंदर ऑन चेंज यूज़ किया, हमने different different on key up use किया। अच्छा एक चीज़ मैं बताना भूल गया, सारे सुन लो। हम फाइल टाइप इनपुट में ना ऑन की अप यूज़ नहीं करते, क्यों? क्योंकि उसमें कोई की का इवेंट है ही नहीं, वो उसमें तो बटन क्लिक हो रहा है, है ना, तो हम ऑन क्लिक भी नहीं लगा सकते उस पर, ठीक है। हम सीधा उस पर लगाते हैं ऑन चेंज, कि अगर कोई फाइल चेंज हो तो वो चल जाए, ठीक है। तो आ, साक्षी हम आपसे बात कर रहे थे। हम्म, स्टेट समझ आई? स्टेट में ये ट्रिपल डॉट का मतलब समझ आया? ट्रिपल डॉट फॉर्म डेटा का मतलब समझ आया? पक्का आया? समझाना ज़रा,
Sir
बता दे जो भी याद है बता दे। चल ठीक है, तो यूज़ क्यों करेगी फॉर्म डेटा ये बता दे, और ट्रिपल डॉट यूज़ क्यों करेगी ये बता दे।
टाइम मत वेस्ट करो, नहीं आता बोल दो भैया नहीं आता। आनंद तू बता,
कितना sir?
Triple dot form data का यूज़ क्या है यहाँ पे?
नहीं सर, नहीं आता है। तो एक्चुअली थोड़ा समझा है, बट अभी लाइक प्रैक्टिकली करने का करना समझा है how it set up. Spread operator तो सर ये जो
spread operator है भाई वो।
स्प्रेड operator है।
हाँ, गूगल पे सर्च करा तूने?
नहीं सर, फिर पहले देखता हूँ ना सर।
अच्छा, इसका मतलब पता है ये, ये ब्रैकेट क्यों यूज़ किया मैंने कल, ये स्क्वायर ब्रैकेट क्यों यूज़ किया?
ब्लॉक करने के लिए डेटा, जो डेटा हम लोग एरे से ब्लॉक करते हैं।
क्या तुम लोग सुनते नहीं हो या मुझे समझाना नहीं आता तुम लोगों को? सिंपल से अब इंग्लिश भाषा में समझा रहा हूँ तुम्हें, हिंदी भाषा में लिख के दिखा रहा हूँ। ट्रिपल डॉट फॉर्म, सब सुनो ध्यान से, अब किसी ने गलती की तो अब मैं नहीं समझाऊँगा इस चीज़ को। ट्रिपल डॉट फॉर्म डेटा का मतलब होता है कि फॉर्म डेटा के अंदर जो भी इस टाइम पे चीज़ें हैं हम उसको इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट में डाल देते हैं, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे समझाया तुम्हें, यहाँ देखो फॉर्म डेटा मैंने ऐसा वेरिएबल बनाया वेर, ये समझा जाए, ये हमें बनाना आता है, फॉर्म डेटा बनाना आता है हमें, एक नॉर्मल एक फॉर्म का एक ऑब्जेक्ट बनाना आता है हमें, ठीक है। ऐसा ऑब्जेक्ट होता है, ये नेम होता है, उसका वैल्यू होता है, की होता है, उसका वैल्यू होता है, ये हमें पता है, ठीक है। मैं ट्रिपल डॉट फॉर्म डेटा करूँ, ठीक है, इस टाइम पे फॉर्म डेटा के अंदर ये दो वैल्यू है, हम्म, तो उसका मतलब होगा is equals to ये दोनों डेटा को उठा के मैं इस पर्टिकुलर ओबीजे में डाल रहा हूँ। देख रहे हो क्या फ़र्क, देख रहे हो, समझ क्या मतलब समझे, इसको मैंने इस चीज़ से रिप्लेस कर दिया, ये चीज़, ये दोनों चीज़ें कहाँ, ये है फॉर्म डेटा के अंदर, समझ रहे हो। मतलब इसका मतलब क्या है, फॉर्म डेटा के अंदर जो भी वैल्यू है वो उसके अंदर आ जाएगी। डॉट operator का मतलब समझ आया, इसका सिर्फ कुछ काम नहीं होता, इसका सिर्फ इतना काम होता है, इसके अंदर दस वैल्यू होंगी ना तो वो दस वैल्यू उस पर्टिकुलर जगह पे डाल देगा, इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट में डाल देगा इसको, ठीक है।
इससे ज़्यादा इसका और कोई काम नहीं है। ट्रिपल डॉट का मतलब होता है जो भी इसके अंदर तीन, जो भी इसके अंदर वैल्यूज़ होती है ना, वो सारा उठा के जहाँ पे भी हमने ट्रिपल डॉट यूज़ किया है, इसका हम लिखेंगे और, और समझ आता है, और का मतलब है इसका और या तो ये या तो ये, ठीक है, या तो ये लिखो या तो ये लिखो। ये तुम लिख नहीं सकते क्यों? क्योंकि तुम्हें तो चीज़ें चेंज करनी है, या फिर तुम पूरा पूरा लिखोगे, है ना। बैक एंड से तुम्हारे पास डेटा आएगा, तुम्हें क्या याद होगा कि भाई तुम्हारे पास क्या डेटा है? नहीं है ना तुम्हारे पास डेटा, तुम तो सीधा तुम्हें operator ही यूज़ करना पड़ेगा, है ना। मशीन को तुम लिख के तो ही ना दोगे कि भाई इस पर्टिकुलर जगह पे पी ओ है, इस जगह पे पी ओ पी है, है ना। तुम तो सीधा उसको बोलोगे कि भाई ये तीन operator, ये जो ये है इसके अंदर जो भी वैल्यू है तो इसको इस ऑब्जेक्ट में डाल दे। हम्म, यहाँ पे देख लेना, लिख लो इसको, 16 से 29 लाइन तक समझाया हुआ है मैंने इसको कि अगर, अगर मेरे पास ये है, ये है मतलब ये, ये जो है वेर है, फॉर्म डेटा के अंदर एक ऑब्जेक्ट है, ये क्या है? ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ये, ये क्या है? ये क्या है? ऑब-, ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये एक ऑब्जेक्ट है। हम्म, ऑब्जेक्ट के अंदर की होता है, वैल्यू होता है। दोबारा लिख के दे रहा हूँ मैं, ठीक है। की होता है, एक वैल्यू होता है, उसको हम सेपरेट करते हैं कॉमा से। कमेंट हो यार, सेपरेट करते हैं हम कॉमा से, ठीक है। अगर ये चीज़ है एंड अगर मैंने इसको ऐसा लिखा, spread operator डाला, तो ये क्या करेगा, ये इन तीनों चीज़ों को उठा के इसी सेम ऑब्जेक्ट में डाल देगा। इसका ये इन तीनों चीज़ों को अगर मेरे को एक अलग जगह पे पेश करना है तो तीनों लाइक इक्वल्स टू नहीं डालूंगा मैं, मुझे उसके साथ कोई और चीज़ें भी ऐड करनी है। मुझे देखना है कि भाई मेरे पास ये तीनों वैल्यू तो आ ही जाए, मेरे पास चा-, चौथी पाँचवीं और कोई चीज़ भी आ जाए, तो मैं spread operator यूज़ करता हूँ। spread operator के साथ मैं लिखूँगा भैया ऐसा कुछ, कोई नई वैल्यू डालनी हो, न्यू वैल्यू, ठीक है, उसका कोई भी न्यू, अ, न्यू की देना, मतलब न्यू की देना हो मुझे, ठीक है, ये रहा देख, तो ऐसा मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है, फॉर्म डेटा के साथ। तो क्या होगा, ये तीन चीज़ें तो आएंगी ही आएंगी नए ऑब्जेक्ट में, ठीक है, ये तीन चीज़ें तो आएंगी आएंगी नए ऑब्जेक्ट में। ये जो नया डाला है ना मैंने, जो नया डाला है, ये जो डाला है, ये भी इसमें आएगा, ठीक है, ये भी इसमें आएगा। कि ऑब्जेक्ट ये spread operator मुश्किल नहीं है, बच्चों वाली चीज़ें ही हैं, पहली क्लास में बता देते हैं लोग।
spread operator समझो सारे। इजी है ये। फॉर्म डेटा का मतलब होता है फॉर्म डेटा में इस टाइम पे जो भी वैल्यू है, वो इस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट में आ जाए, बस इससे ज़्यादा इसका और कोई मतलब नहीं है। ठीक है? अब बताता हूँ इसका मतलब ये ये जो एरे है एरे एरे क्यों यूज़ ये एरे का स्क्वायर ब्रैकेट क्यों यूज़ किया है? ठीक है? मान लो मैंने एक वेरिएबल ले लिया। वेरिएबल का यहाँ पे कोई आ, कोई नेम है इसका ठीक है? ये नेम है इसका ठीक है? वेरिएबल ले लिया उसका कोई नेम है ठीक है? मुझे अगर ये नेम यूज़ करना है ये चीज़ यूज़ करके एक वेरिएबल यूज़ करके मुझे उसका वैल्यू यूज़ करना है तो मैं ब्रैकेट्स यूज़ करता हूँ स्क्वायर वाले ठीक है? वेरी लिखूँगा तो मुझे ये नेम मिलेगा यहाँ पे। दिखाता हूँ तुम लोगों को यूज़ करके। ठीक है, यहाँ पे दिखाता हूँ तुम्हें। मैं रीसेट करता हूँ इसको, कोई चीज़ लिखता हूँ। ठीक है, तुम देखोगे फॉर्म डेटा के अंदर क्या आया मेरे पास, खाली आया फॉर्म डेटा। क्यों आया खाली? हाँ देखो इसको। ये यूज़ करा मैंने, ऐसा यूज़ किया, देखो, जो यहाँ पे मैंने वैल्यू दिया था, ये यहाँ पे जो वैल्यू दिया था वो आया। अगर मैं इसको ऐसा वारी बिना स्क्वायर ब्रैकेट की यूज़ करूँ, ऊपर मैंने इसके अंदर नेम भी दिया हुआ है, तब भी यूज़ करूँ, तब क्या आएगा मेरे पास? ध्यान से देखना इसको। ठीक है, रीलोड करने दो इसको मुझे। ध्यान से देखो इसको, क्या आएगा मेरे पास? मेरे पास वारी आ रहा है, मेरे पास नेम नहीं आ रहा, समझ रहे हो? तो मुझे अगर ई डॉट टारगेट डॉट मतलब E dot target dot name क्या देता है मुझे, ध्यान से दिखाता हूँ तुम लोगों को। हम्म लॉक करता हूँ इसको मैं। ई डॉट टारगेट डॉट, पहले ई डॉट टारगेट देखो, ई डॉट टारगेट क्या दे रहा है मुझे, ठीक है? क्यों भाई? ई डॉट टारगेट देखो क्या देता है तुम्हें। ई डॉट टारगेट मुझे पूरा इनपुट दे रहा है, देखो इसको, इधर देखो, इनपुट दे रहा है पूरा का पूरा। इसके अंदर नेम है मेरे पास, एक नेम है, नेम क्या है? फर्स्ट नेम, ठीक है। अगर मुझे ई डॉट टारगेट डॉट के अंदर मुझे नेम का वैल्यू चाहिए, नेम का वैल्यू चाहिए, नेम का वैल्यू क्या? फर्स्ट नेम है, ठीक है, नेम का वैल्यू चाहिए तो मैं E dot target dot name use करूँगा, E dot target dot name use करूँगा, ठीक है। मैं लिखता हूँ तुम्हें फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम मिल रहा है, फर्स्ट नेम यहाँ पे था, ठीक है, E dot target dot name मुझे फर्स्ट नेम दे रहा है, ठीक है। मुझे पता है अगर मुझे वेरिएबल का मीनिंग चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वेरिएबल नहीं दिखाना, तो मैं ऐसा स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करता हूँ, ठीक है। स्क्वायर ब्रैकेट्स यूज़ करूँगा तो मैं तुम्हें दिखेगा यहाँ पे, यहाँ पे मेरे पास ये आ रहा है, देख रहे हो ये आ रहा है मेरे पास अभी, देखो समझो इसे, ठीक है। लेकिन अगर मुझे E dot target dot name ही यूज़ करना है, मुझे E dot target dot name के अंदर चेंज करना है तो मैं E dot target dot name use करूँगा उसको, ठीक है। यहाँ पे E dot target dot name use करूँगा, ठीक है। क्या होगा, फर्स्ट नेम का जो वैल्यू होगा वो आ जाएगा, दिखाता हूँ तुम्हें, ठीक है। रीलोड करता हूँ तुम्हें, तुम्हें दिखा के, ठीक है। ये देखो रीसेट करता हूँ, रीसेट करता हूँ तो इस टाइम पे मेरे पास फॉर्म क्या है, रीसेट चल नहीं रहा मेरा,
तो सेव कर दो।
ठीक है। ये, ये, ये क्या हो रहा है, हाँ ठीक तो है, ठीक है। देखो फर्स्ट नेम आया है, फर्स्ट नेम कहाँ से आया, फर्स्ट नेम आया इस पर्टिकुलर के नेम से। दिखाता हूँ नेम कहाँ पे, इनपुट पे जब तुम ओवर करोगे तो देखोगे इनपुट के अंदर क्या है, क्लास है, आईडी है, नेम है, नेम है, फर्स्ट नेम है। यहाँ पे कंसोल पे क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है फर्स्ट नेम आ रहा है, समझ रहे हो कैसे मुझे कैसे पकड़नी पड़ रही है चीज़ें यहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ है, इसका सिग्निफिकेंस, इसका सिग्निफिकेंस समझ आया, ये क्यों यूज़ करते हैं, फॉर्म डेटा तीन operator का समझ आया क्यों यूज़ करते हैं। अब मैं पूछूंगा एंड अगर किसी ने गलत किया, वासिफ, अविशा समझाओ जो अभी मैंने समझाया, तीन operator क्या होता है, ये थ्री spread operator क्या काम करता है।
सर एक्चुअली आवाज़ कट है तो नेटवर्क इशू है तो फॉर्म डेटा का बराबर था हमको तो वो आया।
Sanika,
Yes sir.
spread op
Spread operator. हाँ सर सर spread operator वो जो अ, जो भी फॉर्म का जो अ, ये है मतलब क्लब जो फॉर्म का जो डेटा है और मतलब क्लब करने के लिए यूज करते हैं।
हम्म क्लब नहीं करते बेसिकली, जो भी वैल्यूज़ होती है ना वो हम रिटर्न कर देते हैं, दे देते हैं, ठीक है।
हाँ टारगेट ऑफ
क्लब नहीं करते, क्लब, क्लब तो हम कर रहे हैं, क्लब तो यहाँ पे हम कर रहे हैं, ये सिर्फ डेटा दे रहा है, ये सिर्फ यहाँ पे यूज़ नहीं होता, और भी दस जगह यूज़ होता है ये, ठीक है। कल मैंने तुम्हें बत-, दिखाया था एक चीज़, तीन डॉट सीधा प्रॉप्स ने सारे प्रॉप्स दे दिए, तुम्हें अलग से डालने का ज़रूरत नहीं पड़ा। वहाँ पे भी spread operator use होता है, spread operator जो भी चीज़ होता है उसको दे देता है ये, ठीक है। यहाँ पे ब्रैकेट्स क्यों यूज़ करते हैं ये वाले,
हाँ सर वो जो टारगेट डॉट नेम है तो अभी जो हम लोग फर्स्ट एंट्री डालेंगे हमारा फॉर्म डेटा में वो ऐसे मतलब दिखाए तो तो आपने नीचे वो।
सिम इसका सिंपल सा आंसर है सर, वेरिएबल का वैल्यू दिखाने के लिए। इतना कॉम्प्लेक्स क्यों लेके जाते हो चीज़ों को? वेरिएबल का वैल्यू दिखाने के लिए यहाँ पे मैंने वेरिएबल बनाया तुम्हारे लिए, उसका वैल्यू दिया, तो मैं यहाँ पे बताया कि वारी देखो, उसको समझो, इसे क्या है, ये क्या करता है, ये इसके बिना क्या होता है, इसके साथ क्या होता है। इतना समझ नहीं आया कि भैया तुम्हारा अगर तुम वारी दोगे ब्रैकेट्स के साथ तो वैल्यू देगा, अगर तुम नहीं दोगे तो ये नहीं देगा। इतना बता दे कि भैया वो अगर तुम ब्रैकेट्स दोगे तो ये तुम्हें वैल्यू दे देगा, बस ख़त्म। क्लब कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, पता नहीं क्या क्या। भाई वासिफ क्या हो गया, माइक वाइक ख़राब है क्या तेरा? रिया तुम बताओ।
सर फॉर्म डेटा में जो वैल्यू है ना सर वो आ जाएगी सारी जो ऊपर लिखी है मतलब।
ठीक है वासिफ, जो ऊपर लिखी है।
सर आपने एक कमेंट में डाला था ना मतलब मैं वैसे बोली कि मतलब फॉर्म डेटा में जो भी वैल्यू रहेगी ना मतलब नेम वो सब उसमें।
हम्म ठीक है, अभी समझे हो, आगे भी इसको याद रखना, ठीक है। एंड ये जो ब्रैकेट्स है, ब्रैकेट्स का सिग्निफिकेंस क्या है, ब्रैकेट्स क्यों यूज़ कर रहे हैं हम, एरे वाले ब्रैकेट्स क्यों यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे हम?
सर उसमें अ, वो जो वैल्यू है वो डालने के लिए मतलब वही आएगी आउटपुट में। जो E dot target dot name है तो मतलब व- वही आएगा फर्स्ट नेम ही आएगा।
लास्ट नेम पे हूँ मैं, ठीक है। लास्ट नेम का ये रहा इनपुट।
हाँ।
तो जब अगर मैं लास्ट नेम में कोई चीज़ चलाऊँगा तो बताइए इनमें से कौन सा एट्रीब्यूट आएगा। एट्रीब्यूट का नाम बताइए, जैसे टाइप, क्लास, इनका बताइए इसमें कौन सा वाला यूज़ करूँगा। अगर target dot name dot target E dot target dot name use करूँगा तो कौन सा आएगा?
लास्ट नेम
ठीक है, अगर मुझे आईडी यूज़ करना हो तो मैं टारगेट ई डॉट टारगेट के आगे क्या लगाऊंगा?
नेम टू
नेम टू या आईडी?
आईडी हाँ मतलब सर आपने आईडी का ही पूछा ना वैल्यू।
हम्म, गुड। अभिजीत आया कुछ बुद्धि में?
हाँ सर।
ट्रिपल डॉट समझ आए?
हाँ, spread operator जो भी आपका डेटा रहेगा उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा। अ, जैसे आपके पास।
अगर फाइव फाइव इनपुट्स हैं तो वो उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देगा।
क्या समझ रहा है भाई तू? डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या है?
डिस्ट्रीब्यूट मतलब अलग अलग कर देगा।
अलग अलग कर देगा। भाई मैं तू मुझे सम, मुझे नहीं समझ आया कि या तो तेरे को समझ नहीं आया या तो तू समझा नहीं पा रहा।
हाँ, सर वो अभी जैसे आपने पाँच चीज कुछ डाली है।
हाँ ठीक है, पाँच चीज़ डाल दी मैंने, ये रहा।
हाँ।
पाँच चीज़ डाल दी, मान ले पाँच चीज़ डाल दी। हाँ अब
हाँ तो उसको वो लिस्ट में बना लिस्ट में मतलब मतलब ठीक से करके रख देगा।
<laughs> अबे प्रीटियर थोड़ी ना यूज़ कर रहा हूँ मैं इसमें, प्रीटियर यूज़ कर रहा हूँ कि तू ठीक से रख देगा। इतना बोल कि भाई तुम यूज़ करोगे तो वो इस पर्टिकुलर वैल्यू में दे देगा उसे, ठीक है। यहाँ पर रिटर्न कर देगा, जो तू वर्ड ढूंढ रहा है वो है रिटर्न, डिस्ट्रीब्यूट नहीं है, रिटर्न कर देगा, वर्ड है रिटर्न, दे देगा, रिटर्न कर देगा। आफरीन तुमसे तो काफ़ी टाइम से मैंने कुछ पूछा ही नहीं, तुम बताओ,
Yes sir.
बताओ दोनों का मतलब बताओ मुझे।
Sir
E dot target dot value का मतलब बताओ मुझे, जो स्क्रीन पे है, जो मैंने हाईलाइट कर रखा है, इसका मतलब बता। ये तो कल भी बताया था मैंने, कल क्लास में थे।
sir value उसमें स्टोर होती है।
कौन सी वैल्यू स्टोर होती है
फॉर्म डेटा में जो ऑब्जेक्ट की वैल्यू रहेगी वो वो स्टोर होती है और
तो बता ये फ-, तो बता यहाँ पे मैं ईमेल में सी डी सी डी लिख रहा हूँ, तो बता फर्स्ट नेम का वैल्यू क्या होगा। आसान है यार, देख के तो बताना है, बता। कहाँ चले गए, अभी तो माइक चालू था।
sir sir first name
हाँ फर्स्ट नेम का वैल्यू क्या होगा?
sir first name
अरे फर्स्ट नेम का वैल्यू क्या होगा बताओ, स्क्रीन पे आंसर है तुम्हारे। या तो ये बोलो सर मुझे समझ नहीं आया E dot target dot value का मतलब क्या होता है।
sir वो समझा के उससे वैल्यू हम लोग
हाँ तो वैल्यू कहाँ है फर्स्ट नेम का?
वो नहीं पता।
तुम्हारे सामने है, ये रहा ट्रिपल एस, ये रहा तुम्हारे सामने वैल्यू। वैल्यू पता है ना क्या होता है किसी चीज़ का वैल्यू, इसका वैल्यू ये है, ठीक है, इसका वैल्यू ये है, इसके अंदर जो भी लिखूँगा ना मैं वो आएगा मेरे पास E dot target dot value के अंदर।
Okay sir.
अभी तो इतने लोग हैं जिनसे मैंने कुछ पूछा नहीं। जाओ ब्रेक है तुम लोगों का आधे घंटे पंद्रह मिनट का, जाओ। ठीक है, हमें पता है कि कुछ वेरिएबल होते हैं हमारे पास, ठीक है। एंड अगर ओ बी की वैल्यू हेलो क्लास है तो ये प्रिंट क्या कर रहा है, ये हेलो क्लास प्रिंट कर रहा है, ठीक है। तो हमें इतना पता है कि लॉग ओ बी की वैल्यू हमें दे देगा, ठीक है। चलो अभी काम करते हैं, ठीक है। ओ बी के अंदर एक ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट बना देते हैं, ठीक है। ठीक है, एक ऑब्जेक्ट बनाया जिसके अंदर नेम है, पासवर्ड है, एक ईमेल भी डाल देते हैं, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट में क्या आ रहा है, ऑब्जेक्ट में तुम देखोगे करली ब्रेसेस के साथ चीज़ें लिखी हुई आ रही हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया हमें ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का क्या है, ऑब्जेक्ट का ये वैल्यू दे रहा है हमें, ठीक है। ऑब्जेक्ट हमें बनाना आता है, किसी को कोई ऐसा तो नहीं है जिसको ऑब्जेक्ट बनाने में इशू हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हम, अब हम बनाते हैं वेर ऑब्जेक्ट टू, ठीक है। उसके अंदर भी हम कोई वैल्यूज़ दे देते हैं, ठीक है। एंड हम कहते हैं कि भैया ऑब्जेक्ट नेम और हम ऑब्जेक्ट टू हम प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। यहाँ तुम देखोगे कि हम्म, ऑब्जेक्ट टू के अंदर ये वैल्यू है, ये वैल्यू आ रही है मेरे पास, ठीक है। अब हम एक काम करते हैं, अब हम यहाँ पर ओ बी की वैल्यू दे देते हैं, ठीक है। ओ बी की वैल्यू दी तो क्या आ रहा है मेरे पास, तो तुम देखोगे मेरे पास कुछ ऐसा आ रहा है, तुम देखो, तुम देखोगे मेरे पास कुछ ऐसा आ रहा है, न्यू नेम के ऊपर एक ओबी का पूरा ऑब्जेक्ट बना हुआ आ रहा है, ठीक है। देख रहे हो ये कैसा आ रहा है। मैंने क्या किया, मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, एक नया ऑब्जेक्ट बनाया एंड सीधा उसमें मैंने ऑब्जेक्ट दे दिया, ठीक है। तो ये क्या आया, ओबी आया, ओबी के अंदर ओबी की वैल्यू आई, राइट। ओबी आया, ओबी के अंदर वैल्यू आई। अगर मैं इसको ऐसा कुछ लिखूँ न्यू ओबी जे, तो ये क्या होगा, ये सेम ही चीज़ आएगी, लेकिन O B J, O B की जगह ओ बी जे आया। इसका मतलब क्या, अगर मैं डायरेक्टली ओ बी दूँ तो जावास्क्रिप्ट इसको उसका नाम लेता है, ठीक है। अगर मैं कोई नाम दूँ, ठीक है, तो ये वही नाम ले लेता है, ठीक है, J H equals to O B J का वैल्यू, ठीक है। अब हमारा मेन मुद्दा है परेशानी का कि भैया ये spread operator क्या है, ठीक है। तो हम एक बार spread operator यूज़ कर लेते हैं। तुम देखो अभी इसको, कंसोल को देखो क्या कैसा आ रहा है, कंसोल का डेटा तुम्हारे पास कैसा आ रहा है, ठीक है। कंसोल का डेटा तुम देखो कैसा आ रहा है तुम्हारे पास। यहाँ पे अभी ध्यान दो, हमने ओ बी दिया तो तुम्हारे पास आ रहा है एक ओ बी, एक ऑब्जेक्ट के अंदर ब्रैकेट्स देख रहे हो, ब्रैकेट्स देखो इसको, ये ओ बी के ब्रैकेट्स हैं, ये वाले ब्रैकेट्स हैं, ये जो ब्रैकेट्स दिख रहे हैं ये इसके ब्रैकेट्स हैं। इसका मतलब क्या है, इसने ब्रैकेट के साथ इसने ओ बी दिया, एक पूरा ओ बी दिया, पूरा इसने ओ बी को एक ऑब्जेक्ट दिया जिसके अंदर ये तीन वैल्यू है। तीन वैल्यू कहाँ से आई, ये तीन वैल्यू आई है ना, और then उसके बाद उसने के, के को दिया है ना। लेकिन अग, तो देखो अगर मैं O B two dot O B करता हूँ तो मुझे मेन, मुझे मेन वैल्यू मिल रही है, है ना। मतलब ओ बी टू क्या है, देखो ओ बी टू क्या है, ओ बी टू है ये वेरिएबल जो मैंने बनाया है, ठीक है। ओ बी टू के अंदर अगर मैं ओ बी में जाता हूँ, डॉट ओ बी में जाता हूँ, तो मुझे मिलता है ये, क्यों, क्योंकि ओ बी के अंदर मैंने ओ बी डाला, ठीक है, तो यहाँ पर ऐसा आ गया है ना। डॉट ऑपरेटर में पता क्या होता है, डॉट क्या करता है, इतना हमें पता है, इतना हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं spread operator क्या करता है। मैं इसके आगे लगा देता हूँ तीन डॉट, तो तुम देखोगे क्या चेंजेस आए तुम्हारे पास। तुम्हारे पास चेंजेस आए कि इसने ओ बी नहीं दिया, इसने ओ बी के अंदर जो वैल्यू थी, ओ बी के अंदर तीन वैल्यू थी, ये तीनों, ठीक है। ओ बी के अंदर, ओ बी के अंदर जो भी इसने वैल्यू थी ना, उसने वो तीनों दे दी, ठीक है। तो अगर हम इसको अपने यूज़ केस से समझे तो हमने यहाँ पे तीन डॉट क्यों यूज़ किया, ठीक है, हमने तीन डॉट क्यों यूज़ किए, क्योंकि सबसे पहले तो ये देखो, पहले हम ओ बी जो बना लेते हैं, ठीक है, हम यहाँ पे नेम दे देते हैं, हम्म, हम यहाँ पे कोई वैल्यू दे देते हैं, ठीक है। हम नीचे एक नया वेरिएबल बना देते हैं जिसमें हमें चीज़ें चाहिए, ठीक है। इसके अंदर हम कोई कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देते हैं। डिफ़ॉल्ट वैल्यू का नाम मैंने डिफ़ॉल्ट रख दिया, दिस इज़ डिफ़ॉल्ट, जो कि हमेशा इसमें रहेगा, राइट। एंड then मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि K S equals to, K S equals to, इसको छोड़ो यार, कहाँ तुम कॉम्प्लेक्स में जा रहे हो, इजी चीज़ें समझो, ठीक है। तुमने इसको कहा कि dot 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 O B J कर दे, ठीक है, एंड उसके अलावा जो भी चीज़ है वो यहाँ डाल दे, ठीक है। एंड then मैंने लॉग करा दिया। तुम देख रहे होंगे डिफ़ॉल्ट तो आया, लेकिन उसके बाद उसका वैल्यू भी आया, ठीक है। What if, what if मैं यहाँ पे एक एरे बनाऊँ, what if मैं यहाँ पे एक एरे बनाऊँ और ऑब्जेक्ट की जगह, ऑब्जेक्ट की जगह मैं यहाँ पे एरे दे दूँ, ठीक है। तो तुम देखो क्या आया मेरे पास, एरे टू आया, नाम आया, एंड then उसके अंदर तीन एरे आया। एरे देखो ना, इसका स्क्वायर ब्रैकेट आ रहा है, तो स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब एरे है ना। ऑब्जेक्ट के अंदर जब मैं ऑब्जेक्ट दिखा रहा था तुम्हें तो वो करली ब्रेसेस आ रहे थे, ठीक है, करली ब्रेसेस आ रहे थे यहाँ पे, करली ब्रेसेस आ रहे थे, है ना। यहाँ पे एरे आ रहा है। What if अगर मैं इसके आगे भी तीन डॉट लगा दूँ तो क्या आया, आया वन टू थ्री। इसका मतलब क्या है, एरे के इंडेक्स ज़ीरो पे पी ई है, वन पे ज़ीरो है, टू पे एटी एट है, यही हमारा था, ज़ीरो पे पी ई था, वन पे एटी एट था, ये था। तो क्या किया spread operator ने इसको भी रिटर्न कर दिया, ठीक है। तो ये होता है spread operator. हम्म spread operator समझ आया किसी को? जो भी, जो भी वैल्यूज़ होंगी वो दे देगा। देखो ना फ़र्क देखो दोनों में, दोनों में फ़र्क देखो, ठीक है। सिंपल सा यूज़ केस ये है कि तुम्हें ऐसा नहीं चाहिए, है ना, तुम्हें ऐसा नहीं चाहिए, तुम्हें सिम, तुम्हें सिंगल ऑब्जेक्ट में सारी चीज़ें चाहिए, है ना। मुझे नेम वैल्यू सारे डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट के लेवल पे चाहिए, मुझे इसके अंदर वाले लेवल पे नहीं, मुझे इसके एक अंदर वाले लेवल पे नहीं चाहिए। देखो ना इसको, देखो ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट जो नाम है ये डिफ़ॉल्ट के लेवल पे है, एंड जो नेम है वो ऑब्जेक्ट के अंदर है। तो अगर मुझे नेम पकड़ना होगा इस पर्टिकुलर के एस में, तो मैं क्या करूँगा, मैं करूँगा K S dot object dot name, K S dot object ऑब्जेक्ट डॉट नेम क्या है ये? ओ बी जे ठीक है? ओ बी जे कर रहा हूँ तो मेरे पास एल क्या आ रहा है? इधर दिखाता हूँ मैं तुम्हें। ठीक है, यहाँ पे रोहान आ रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने O B J dot object K S dot object dot name लिखा। क्यों? क्योंकि मैंने इसको, ठीक है, क्यों? क्योंकि मेरा जो के एस है के एस के अंदर एक ऑब्जेक्ट बन गया है। देख रहे हो के एस के अंदर एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है। हम्म, लेकिन अगर मुझे ऑब्जेक्ट के अंदर इतना अंदर नहीं घुसना, मुझे सारी चीज़ें बाहर ही देनी है तो मैं क्या करूँगा? मैं यहाँ पे ऑपरेटर लगा दूँगा ये, ठीक है। तो ये क्या एरर दे रहा है? कह रहा है can not read property of N can not read property name of undefined. इसका मतलब इसको ऑब्जेक्ट जो है वो अनडिफाइंड मिल रहा है। अगर मैं के एस डॉट नेम करूँ तब क्या होगा? तब तुम देखोगे कि मुझे नेम मिलेगा, है ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है, जो ओ बी जे था ना वो वहाँ से बाहर आ गया, वो मेन जगह पे आ गया है, ठीक है। I hope अब सबको समझ आया होगा कि ऑपरेटर का क्या, कि ये spread operator हम क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। हमें अपनी, हमें अपने लाइक इन चीज़ों को यूज़ करने के लिए वो करना पड़ता है, ठीक है। लाइक हमें एक ऑब्जेक्ट बनाना है, हमें इन चीज़ों को क्लब करना है, तो हम उस हिसाब से चीज़ें करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम नहीं कर पाएंगे तो हमारे लिए दिक्कत हो जाएगी। हम्म, तो हम क्या करते हैं, तो चलो इसका एक और यूज़ केस है, ठीक है। spread operator का एक और यूज़ केस है, वो यूज़ केस है चीज़ें कॉपी करने के लिए, ठीक है। कॉपी कैसे करते हो? मान लो मैंने ऐसा कुछ कर दिया, वेर इक्वल्स, चलो ये देख लो, एरे टू है ना, एरे टू है, नहीं एरे टू भी क्यों, ऑब्जेक्ट लेते हैं ना हम, ऑब्जेक्ट पे ज़्यादा काम करेंगे हम, ठीक है। ऑब्जेक्ट थ्री ले लिया मैंने, ठीक है। ऑब्जेक्ट में ये दोनों चीज़ें हैं, मैंने इसको कर दिया ओ बी जे, ठीक है। अब मैं नीचे एक काम कराता हूँ, मैं लॉक कराता हूँ, पहला, पहला मैं लॉक कराता हूँ ओ बी जे, ठीक है। दूसरा लॉक कराता हूँ मैं ओ बी जे थ्री, ठीक है। दोनों में अभी सेम वैल्यू आ रही है, ठीक है। ध्यान रखना नीचे दोनों चीज़ें लॉक हो रही है, तो हम सीधा ऊपर ही काम करेंगे, ठीक है। इसको हम हटा देते हैं, इसको हम नीचे लगा देते हैं, ठीक है। अभी हमने क्या किया, अभी हमने ओ बी जी के अंदर ओ बी जे दे दिया, ठीक है। अब, अब अगर मैं ओ बी जे थ्री के अंदर कोई चेंज करूँ, चलो ठीक है, मैं ओ बी जी के अंदर कोई, ओ बी जी थ्री के अंदर कोई चेंज करता हूँ, ओ बी जी के अंदर मैं जो भी नेम रोहान था ना, तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मैं कर देता हूँ नेम, मैं नेम कुछ भी कर देता हूँ, ठीक है। हम्म, ठीक है। तो इसका जो यूज़ केस है है कॉन्स्ट करें, कॉन्स्ट से तो नहीं होगा, क्या इन्होंने एरर सही कर दिया क्या वो?
ओके देखो इसे। देखो अब ये ना ऑब्जेक्ट का तो ठीक है, ऑब्जेक्ट का तो तुम्हें समझ आ ही गया होगा। एरे के अंदर, ये एरे के अंदर अगर हम एक एरे को दूसरे किसी ऑब्जेक्ट में कॉपी करते हैं ना तो वो दिक्कत कर देता है। कैसा? देखो यहाँ पे मैंने एरे टू का कोई वैल्यू डाला, ठीक है, एरे टू को मैंने ऑब्जेक्ट थ्री में मैंने कॉपी लाइक इक्वल्स टू कर दिया, नॉर्मल असाइन कर दिया इसको, ठीक है, एंड then मैंने एरे ऑब्जेक्ट थ्री के अंदर मैंने कोई चीज़ ऐड करी, हम्म, तो ऑब्जेक्ट थ्री में तो वो चेंज हुआ ही, लेकिन ऑब्जेक्ट टू में भी हुआ। दिखाता हूँ तुम्हें, ठीक है। इसको ऐसे देखो, इसको कमेंट कर दो, ठीक है, दोनों सेम है। मैं चेंज कर रहा हूँ ऑब्जेक्ट थ्री को, दिखाता हूँ मैं तुम्हें, एरे एरे दिखाता हूँ, ठीक है, इसको ऐसे रखो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इसकी लेंथ चार है, इसकी लेंथ तीन है, ठीक है। मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ एरे टू, मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ एरे थ्री को, ठीक है, मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ एरे थ्री को, लेकिन एरे टू भी चेंज हो रहा है, वो ऑब्जेक्ट थ्री को चेंज कर रहा हूँ लेकिन एरे टू भी चेंज हो रहा है मेरा। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा होता है पॉइंटर्स की वजह से। ये ना इसका लाइक पॉइंटर दे देता है इसको, एंड जो भी चेंज करते हैं ना तो ये सेम ही जगह पे चेंज होता है, ठीक है। तो इसका अदर वे अराउंड क्या है, ये है कि हम ऑब्जेक्ट operator यूज़ करें। हम इसको एक नया, हम अगर हमें ऑब्जेक्ट थ्री को एक एरे बनाना है जिसके अंदर एरे टू की चीज़ें हों, लेकिन, लेकिन एरे टू अगर हम ऑब्जेक्ट थ्री में कोई चेंज करें तो एरे टू में कोई चेंज ना हो, तो हम क्या करते हैं, हम एक एरे बनाते हैं, खाली एरे बनाते हैं, उसके अंदर हम दे देते हैं A R R, A R R two, ठीक है। अब देखोगे, रुको, अब देखोगे तो दोनों सेम है, इस ये भी सेम है, ये भी सेम है, लेकिन अगर अब मैं कोई चेंज करूँगा इसके अंदर तो तुम देखोगे एरे टू में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन एरे फोर में ज़रूर चेंज हुआ है, ठीक है। तो ये भी, ये भी चीज़ है एरे टू, ये भी चीज़, ये भी ऐसा काम आता है operator, spread operator, ठीक है। तो ये दो चीज़ें थी जो तुम्हें समझना ज़रूरी है spread operator के लिए, ठीक है। I hope अब सबको समझ आया होगा, कोई ऐसा भूला भटका नहीं रह गया होगा जिस जो अभी भी बोले कि भैया spread operator क्या होता है। spread operator का सिर्फ एक ही चीज़ है कि वो चीज़ों को स्प्रेड कर देता है, ऑब्जेक्ट आइटरेबल ऑब्जेक्ट्स को जहाँ पे हमें यूज़ करना है वहाँ पे दे देता है, ठीक है। मैं यहाँ पे ट्रिपल डॉट करूँ, तुम देखोगे कैसा आ रहा है, ऑब्जेक्ट के अंदर वन टू थ्री आ रहा है, है ना। देख रहे हो सीन क्या है, कितना सही है ये spread operator, कितना यूज़फुल है spread operator, ठीक है।
कोई है जिसको अभी समझ नहीं आया? कहाँ गया वो? दिख नहीं रहा मुझे। वो भाई साहब लड़का आया नहीं, आनंद आया नहीं। रि, रिया तुम्हारा इंटरनेट सही चल रहा है अब? हेलो हेलो रिया, आनंद भाई कहाँ पे थे? तुम्हारा इंतज़ार करा था मैंने, पूरा spread operator पढ़ा दिया, दोबारा तुम्हें फिर
सर अ, वो नहीं मैं समझा था वो पहले था मैं वो अभी निकला था
क्या समझा भाई बता दे अब, समझ गया तो।
ओके सर तो अ, ये स्प्रेड में अपन क्या करते हैं एक ऑब्जेक्ट के जो वैल्यूज होते हैं ना सर वो हम लोग दूसरे वैल्यू में पेस्ट कर देते हैं और फिर दूसरे दूसरे ऑब्जेक्ट के जो की वैल्यूज होते हैं वो भी हम डाल सकते हैं।
ठीक है, अब क्लैरिटी आई तेरे आंसर में। ये जो पूरा कोड है ये मैं तुम्हें गिटहब पे दे रहा हूँ, एक फोल्डर बना रहा हूँ मैं, इसके अंदर मैं फोल्डर फाइल बना देता हूँ स्प्रेड डॉट जे एस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पूरा पेस्ट कर रहा हूँ। I hope अब लोग, अब तुम लोग कोई गलती शलती नहीं करोगे इसमें, ठीक है। ठीक है, इसको अब हम बंद कर देते हैं। अब हम अब हम वापस अपने उसमें आ जाते हैं, ठीक है। अपना माइक ऑफ कर दे आनंद, ठीक है। क्या क्या लॉग, क्या क्या चीज़ें लॉग हो रही हैं, चेंज नहीं चाहिए मुझे। E dot target dot name form data, ठीक है, ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो अब, अब मेरे पास जो फॉर्म सेट, जो सेट फॉर्म होगा वो उसमें सिर्फ वही चीज़ आएंगी। जैसे मान लो मैंने यहाँ पे अपना नाम लिखा नेम, ठीक है, यहाँ पे अपना ईमेल डाला, ठीक है, यहाँ पे अपना लास्ट नेम डाला, ठीक है, कोई फाइल चूज़ कर ली। हम्म, तो इस टाइम पे जो भी मेरे पास वो होगा ना, जो भी मेरे पास, आ, जो भी मेरे पास ऑब्जेक्ट होगा, हम्म ये देखो स्टेट देखो, ठीक है? जो भी मेरे पास स्टेट होगी उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, मेरे पास नेम है, ईमेल है, मेरे पास लास्ट नेम है, मेरे पास अवतार है, यही चीज़ें हैं जो कि मेरे पास यहाँ पे है, ठीक है? स्टेट है मेरे पास, स्टेट के अंदर ये चीज़ें हैं, ठीक है? अब मेरे पास ये चीज़ें तो आ गई, हम्म, अब मैं इन चीज़ों को करूँ क्या, बैक एंड को कैसे दूँ, ठीक है? तो बैक एंड को चीज़ें देने के लिए हम भेजते हैं H T T P request. H T T P request करने के लिए हमारे पास एक कमा, हम क्या करते हैं, हम एक लाइब्रेरी इंस्टॉल करते हैं, ठीक है? N P M I axios, A X I O S, ठीक है? हम इसको इंस्टॉलेशन पे लगा देते हैं, ठीक है? और हम फिर सीधा इसके डॉक्यूमेंटेशन पे चले जाते हैं। ये टूल है एक्सियोस, ठीक है, वो हम यूज़ करते हैं। एक्सियोस क्या करता है, एक्सियोस जावास्क्रिप्ट का एक पैकेज है जो कि तुम्हें H T T P request करने में हेल्प करता है, ठीक है? हमने ये कमांड चलाई है अभी N P M I axios, ठीक है? एक्सियोस इंस्टॉल हो जाएगा। एक्सियोस को यूज़ कैसे करते हैं, कॉमन जे एस यूज़ कैसे करते हैं, कॉन्स्ट रिक्वायर्ड एक्सियोस डिफ़ॉल्ट, ये है नॉट जे एस का, मतलब नॉर्मल जे एस का। हम नॉर्मल जे एस नहीं यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे ये इंपोर्ट वाला, ठीक है? बाकी चीज़ें सेम होगी। हम्म, आसान मेथड है। गेट एपीआई यूज़ करने के लिए हम लिखते हैं axios dot get and then उसके अंदर हम यूआरएल डाल देते हैं, ठीक है? यूआरएल जो होता है, यूआरएल डालने के बाद वो एक प्रॉमिस होता है। प्रॉमिस मैं बताऊंगा तुम्हें क्या होता है प्रॉमिस, अभी ये भी कॉन्सेप्ट आएगा हमारे पास एक प्रॉमिस, ठीक है? कैच क्या होता है, ट्राई कैच सुना है किसी ने? ट्राई कैच क्या होता है, ये वैसा ही कुछ होता है, ठीक है? सब बताएंगे हम तुम्हें। हम्म, ये तो हो गया गेट एपीआई की तुम्हें चीज़ें गेट करनी है। पोस्ट कैसे यूज़ करते हैं, पोस्ट के अंदर हम पोस्ट यूज़ करते हैं, then second argument में हम डेटा डाल देते हैं, वही डेटा है जो हम यूज़ कर रहे हैं। देखो फर्स्ट नेम लास्ट नेम वैसे ही कोई डेटा है, ऑब्जेक्ट है, है ना, वैसे ही कोई डेटा हम वैसा सीधा सीधा दे देते हैं, ठीक है? स्लैश यूज़र का मतलब है जो भी यूआरएल जो भी हमें जहाँ पे भी देना होता है उसका, ठीक है? बाकी हम नॉर्मली एक्सियोस को ऐसा फंक्शन में भी यूज़ कर सकते हैं, इन्होंने ऐसा कुछ कुछ बताया है। एक्सियोस के कुछ मेथड्स होते हैं, मेथड पोस्ट यूआरएल या यूआरएल देना है, तुम ऐसे भी एक्सियोस को तुम यूज़ कर सकते हो, लेकिन हम ऐसे यूज़ नहीं करेंगे, हम सिंपल इसी तरह यूज़ करेंगे, ठीक है? बाकी अपना सही है, सिंपल है। बाकी मैं तो हूँ तुम्हें बताने के लिए कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है? हम देखते हैं हमारा एक्सियोस इंस्टॉल हो गया, हमारा एक्सियोस इंस्टॉल हो गया, ठीक है? तो हम क्या करते हैं, हम एक अलग से एक छोटा सा एक छोटा सा एक फंक्शन बनाते हैं, बल्कि एक फंक्शन बनाया हुआ था हमने, है ना, लॉगिन, लॉगिन बनाया हुआ था ना हमने, हाँ। तो बेसिकली मैं क्या चाहता हूँ कि लॉगिन क्लिक करने पे ना मेरे बैकएंड को सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाए जो कि यूज़र ने भरी है, ठीक है?
इतने में तो किसी को दिक्कत नहीं है कि लॉगिन जैसे ही बटन दबे, ठीक है, यूज़र को पता चल जाए, मतलब बैकएंड को पता चल जाए कि किसी ने ये पर्टिकुलर चीज़ करी, लाइक ये डेटा आ रहा है यूज़र की तरफ, ठीक है। तो हम बैकएंड को डेटा भेजेंगे कैसे, ठीक है, वो दिखाता हूँ मैं आपको। हम कहते हैं इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम एक्सियोस, ठीक है, ये तीसरा आएगा एक्सियोस, ठीक है, इतना कर लिया हमने। हम्म, अब जैसे मैंने बताया तीन, तीन चार टाइप की रिक्वेस्ट होती है, गेट रिक्वेस्ट, ठीक है, पोस्ट रिक्वेस्ट, ठीक है, पुट रिक्वेस्ट एंड डिलीट, ठीक है। एक और होता है पैच। पैच एंड पुट में कोई फ़र्क नहीं होता, पैच एंड पुट सिमिलर है, तो हम पैच को उठा के पुट के साइड में रख देते हैं, ठीक है। तो गेट का काम होता है to get data from backend, ठीक है, सिंपल एफ। इसमें तो गेट, गेट कहीं पे भी मुझे गेट मेथड दिखेगा यूज़ होना, तो उसका मतलब है बैकएंड से डेटा आएगा मेरे पास, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा, है ना, सिंपल है, नॉर्मली तो समझ रहे हैं हम। पोस्ट का मतलब होता है to give data to backend, ठीक है, गिव डेटा टू बैकएंड। अगर पोस्ट मेथड यूज़ कर रहा हूँ मैं तो हंड्रेड परसेंट कोई डेटा जा रहा होगा विया बॉडी जेसॉन या और body form data. Form data, ये जो फॉर्म डेटा मैंने लिखा है it is not equal to this form data, ये तो मैंने बनाया है। ये फॉर्म डेटा एक चीज़ होता है, form data slash multipart data, slash multipart data, ये एक तरीका होता है डेटा भेजने का, ये एक तरीका होता है डेटा भेजने का। इसके अंदर हम इमेजेस भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो इतना समझ लो, जब भी तुम इमेजेस के साथ काम करोगे तो तुम फॉर्म डेटा यूज़ करोगे, नहीं तो तुम जेसॉन डालोगे सीधा। जेसॉन क्या है? JSON is nothing but JS object, ठीक है। असल में जेसॉन एक अलग ही चीज़ है, डेटा रिप्रेजेंट करने का तरीका है जो कि वाइडली यूज़ होता है हर लैंग्वेज में। C, C plus plus, Java, JavaScript, Python, Go, हर, हर लैंग्वेज, हर लैंग्वेज में जेसन हम यूज़ करते हैं। मशीन लर्निंग में हम जेसॉन यूज़ करते हैं, हर चीज़ में हम जेसॉन यूज़ करते हैं। तो जेसॉन क्या है? जेएस ऑब्जेक्ट जिस तरह से बनाना सिखाया ना मैंने, तो एकदम सेम डिट्टो होता है, एक चीज़ चेंज नहीं होती उसमें, ठीक है, एक चीज़ चेंज नहीं होती उसमें। हम्म, तो ये चीज़ I guess तुम समझ गए होंगे। बॉडी दो, दोनों में टाइम में बॉडी होगा, लेकिन एक एक टाइप में जेसॉन बॉडी होगा, एक टाइम में फॉर्म डेटा बॉडी होगा, ठीक है। पुट एंड पैच की बात समझ लेते हैं। तो ये होता है अपडेट डेटा, ठीक है। अगर हमें डेटा अपडेट करना हो तो हम पुट रिक्वेस्ट यूज़ करते हैं। इसके अंदर भी हम डेटा देते हैं इस तरीके से, ठीक है, by by giving data to back end, ठीक है। एंड एक होता है डिलीट। डिलीट तो समझ ही रहे होंगे ना, to delete a data info from back end, ठीक है, ठीक है। किसी को ये होते हैं मेथड्स, रेस्ट एपीआई मेथड्स। अभी जो हम करेंगे वो सारा हम करेंगे रेस्ट, हम सारा यूज़ करेंगे रेस्ट एपीआई, ठीक है। रेस्ट एपीआई में होता है, रेस्ट एपीआई का यूज़ होता है, रेस्ट यूज़ करते हैं हम कर्ड ऑपरेशन करने के लिए। कर्ड ऑपरेशन का मतलब होता है क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट, ठीक है। सी यू आर डी है ना, तो पहले अपडेट लगा दो फिर वो लगा दो, ठीक है, ताकि तुम लोगों को याद रहे। मैं हर उसका कैपिटल कैपिटल कर देता हूँ, सी यू आर डी। कोई तुमसे पूछा कर्ड ऑपरेशन क्या होता है, तुम कहोगे क्रिएट, अपडेट, रीड, डिलीट करने के लिए, ठीक है। अब तुम कहोगे भैया क्रिएट, रीड, डिलीट क्या होता है, यहाँ तो हम गेट, पोस्ट, पुट कर रहे हैं, ठीक है। क्रिएट होता है जब हम डेटा देते हैं तो बेसिकली हम कोई चीज़ बनाएंगे तभी तो देंगे, है ना। तो क्रिएट के लिए हम पोस्ट यूज़ करते हैं, अपडेट के लिए हम पुट या पैच यूज़ करते हैं, रीड के लिए हम हमेशा गेट यूज़ करते हैं, डिलीट के लिए हम डिलीट यूज़ करते हैं, ठीक है। ये है तुम्हारी थ्योरी। हम्म, अब आ जाते हैं थोड़ा सा प्रैक्टिकल यूज़ में। हम्म, तुमने यहाँ देखा था मुझे पोस्टमैन में मैं एक बटन दबाता था, वो इन्फॉर्मेशन मुझे दे देता था, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, axios कैसे यूज़ करता है, सिंटैक्स है, सिंटैक्स से याद रखना है इसको, ठीक है।
एक्सियोस डॉट गेट यहाँ पे मैं देता हूँ यूआरएल ठीक है। इसके आगे मुझे हेडर देना होता है तो मैं हेडर दे देता हूँ। हेडर्स ठीक है। कोई भी हेडर देना होता है मैं हेडर दे देता हूँ, ठीक है। मुझे पोस्ट करना है चीज़ों को एक्सियोस डॉट पोस्ट ठीक है। यहाँ पे मुझे यूआरएल देना होता है, मैं यूआरएल दे देता हूँ। यहाँ पे मैं दे देता हूँ जेसन बॉडी जेसन बॉडी या और मल्टीपार्ट फॉर्म मल्टीपार्ट फॉर्म मतलब ये फॉर्म डेटा मल्टीपार्ट फॉर्म ठीक है। हम्म एंड then उसके बाद मुझे हेडर देना होता है, मैं हेडर देता हूँ। हेडर क्या है अभी हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। हम्म पोस्ट समझ आया? सेम चीज़ पुट के साथ है, सेम चीज़ पुट के साथ है, बस हम पोस्ट की जगह पुट लगा देते हैं। एक्सियोस डॉट पुट ठीक है। एक्सियोस डॉट पुट लगा देते हैं। देन हम बाकी सेम चीज़ें देते हैं, ठीक है। डिलीट के लिए हम एक्सियोस वही करते हैं, गेट वाला सेम है लेकिन हम सिर्फ डिलीट लगा देते हैं, ठीक है। ये है सिंटैक्स, ये है सिंटैक्स एक्सियोस यूज़ करने का, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम पहले तो हम डेटा दे रहे थे ना इस पर्टिकुलर फॉर्म में, तो हम डेटा दे देते हैं, ठीक है। मैंने क्या बताया था तुम लोगों को, मैंने कहा था कि मैं एक एपीआई ढूंढी है तुम लोगों के लिए, जो कि बिना मतलब किसी और का बैकएंड बना हुआ है, किसी और का बैकएंड बना हुआ है, उसने कहा कि तुम इस पर चीज़ें पोस्ट करो एंड टेस्ट कर लो अपनी, मतलब तुम सीख लो एपीआई कैसे यूज़ करता है, ठीक है। तो हमने कहा ठीक है भाई, हम यूज़ कर लेंगे तेरी एपीआई, ठीक है। तो हम एक बार रेस रेस रिक, हाँ ठीक है, फेक डेटा मिलता है हमें, फेक डेटा ये ऑलवेज ऑन है, ठीक है। तो हम ये चीज़ यूज़ कर लेते हैं। इसने कहा कि अगर तेरे को लिस्ट ऑफ यूज़र्स चाहिए तो तुम ये कर लो, अगर तुम्हें कोई यूज़र बनाना है, तुम्हें पोस्ट करना है तो तुम ये यूज़, तो तुम ये यूज़ कर लो, ठीक है। तो हम कहेंगे ठीक है, हमें भैया यूज़ करा दे। तो हम पोस्ट पे क्लिक करते हैं। पोस्ट पे इसने कहा A P I slash user use करोगे, तुम ये यूज़ करोगे तो तुम्हें ये चीज़ें मिलने वाली, ठीक है। तुम बेसिकली तुम्हें उसने कहा कि तुम ये यूज़ कर लो, ठीक है। पोस्ट रिक्वेस्ट में तुम ये पर्टिकुलर, ये पर्टिकुलर रिक्वेस्ट यूज़ कर लो पोस्ट में, ठीक है। तो रिस्पॉन्स आना चाहिए तुम्हारे पास 201, 201 रिस्पॉन्स होता है क्रिएट का, स्टेटस कोड होता है, ये बहुत सारे स्टेटस कोड होते हैं। हाँ जी अभिजीत,
सर दो सौ एक का
मतलब स्टेटस कोड में
बता देता हूँ, बता देता हूँ।
सर जैसे एरर फोर ज़ीरो फोर आता है।
यस एग्जैक्टली वही। 404 आता है स्टेटस में तो इसका मतलब वो जो तुमने चीज़ करी है वो नहीं मिली तुम्हें। 500 आता है तो उसका मतलब बैक एंड फटा पड़ा है, बैक एंड से रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा। हम्म। 200 आता है कि ओके है, एंड 201 का मतलब है कोई कोई चीज़ क्रिएट हुई, ठीक है।
सर मतलब जो
तो अभी हम पोस्ट करेंगे, हम क्रिएट यूज़ करेंगे। देखो सी you curd operation है ये भी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम इसको क्रिएट करते हैं। हमें पता है कि हम एक्सियोस को यूज़ करते हैं, एक्सियोस डॉट गेट यूज़ करते हैं, ठीक है। हमने कहा कि हम पहले उसमें यूआरएल डाल देते हैं, हम यूआरएल डाल देते हैं, हमने यूआरएल डाल दिया, ठीक है। सॉरी गेट नहीं, हमें पोस्ट यूज़ करना है, हम डेटा देना है ना, पोस्ट यूज़ करना है ना। तो उसके बाद मैंने कहा था कि यहाँ पे तुम डेटा डालते हो, जेसॉन बॉडी या डेटा, ठीक है। मैंने ये जो फॉर्म डेटा बनाया है ना, ये जो फॉर्म डेटा बनाया ये जेसॉन बॉडी है, तो मैं पूरा का पूरा फॉर्म डेटा दे सकता हूँ, ठीक है। मैंने ऐसा पूरा का पूरा फॉर्म डेटा दे दिया। हम्म, अब मैं इसको सेव करता हूँ, ठीक है। अब मैं पहले तो देख लेता हूँ कि इसको चाहिए क्या। ये क्या है, तुम मुझे नेम दो, तुम मुझे जॉब दो, तुम मुझे आईडी दो, तुम मुझे क्रिएट, तुम मुझे नेम दो, तुम मुझे जॉब दो, ठीक है। रिक्वेस्ट क्या कर रहा हूँ मैं, नेम एंड जॉब रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर ये जो मैंने इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें बनाई हैं, इनमें से एक को कर देता हूँ नेम, एक को कर देता हूँ, ये तो नेम है ही, है ना। इसको मैं कर, एक मिनट रुको ना, कोई ऐसा यूज़ करें जो कि यही चीज़ें यूज़ करता हूँ, है ना। टेस्ट एपीआई पोस्टमैन में यूज़ कर तो रहा था, ये तो रहा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम यही चीज़ यूज़ करते हैं जो कि हमने पोस्टमैन में जो कि हमने यूज़ करी थी, ठीक है। हम वही चीज़ यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, ये request dot A P I है, इसमें हम यूज़र सेंड करेंगे, ठीक है। एंड हम कुछ फॉर्म डेटा करेंगे, हम इसको सेव कर देते हैं, ठीक है। तो हम अपने ऐप पे आ जाते हैं, ऐप पे अब हम चीज़ें रिक्वेस्ट करेंगे। Can not resolve jQuery in my menu form in depth, कहाँ से आ गया भाई जे क्वेरी, जे क्वेरी कहाँ से आ गया? ओह अरे गल, गलती से आ गया यार, जे क्वेरी कुछ नहीं है।
सर है ना इम्पोर्ट में।
हाँ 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 ठीक है। तो हम देख लेते हैं हमारे पास क्या आया, यहाँ स्टेट में क्या क्या आएगा हम देख लेते हैं। फर्स्ट नेम हम डाल देते हैं, ठीक है, कुछ दूसरा हम नेम डाल देते, दूसरा हम आईडी डाल देते हैं, ठीक है, तीसरा हम डाल देते हैं कोई चीज़, ठीक है। तुम तुम देखोगे मेरे पास स्टेट में तीन चीज़ आ गई, नेम, ईमेल, लास्ट नेम, ठीक है। अब मैं क्या कहता हूँ, मैं लॉगिन कर देता हूँ, ठीक है। कुछ हुआ नहीं, कुछ हुआ नहीं, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने कोई चीज़, हमने सिर्फ पोस्ट करा है, हमने कोई चीज़ नहीं किया। तो हम क्या करते हैं, हम नेटवर्क टैब में आते हैं अपने, हम देखते हैं कि हमने, हमने इस पर्टिकुलर रिक्वेस्ट, इस पर्टिकुलर यूआरएल पे कोई चीज़ रिक्वेस्ट करी है। देख रहे हो, रिक्वेस्ट यूआरएल लिखा आ रहा है। इधर हमने कुछ लॉगिन बटन प्रेस करने पे हुआ है ये सब। देखो अभी लॉगिन प्रेस कर रहा हूँ मैं तो यूज़र आ गया, है ना। कौन सा मेथड किया हमने, पोस्ट। स्टेटस कोड क्या आया, 201। देख रहे हो, चीज़ें मैच कर रही है ना अब, है ना। एंड हमने उसको भेजा क्या, रिक्वेस्ट पेलोड, रिक्वेस्ट में गया क्या, नेम गया, ईमेल गया, लास्ट नेम गया। नेम गया M O S D first name में था, ईमेल गया ये चीज़, लास्ट नेम में आया ये, है ना। तो रिस्पॉन्स में क्या आया हमारे पास, रिस्पॉन्स में हमारे पास कुछ ऐसा आया, क्रिएटेड ऐड आया, आईडी आया। हम इसका प्रीव्यू देख लेते हैं। तो तुम देखोगे ये तीन चीज़ें तो आई हैं मेरे पास, इसके आगे मेरे पास आईडी भी आई है, इसके साथ मेरे पास क्रिएटेड ऐड भी आया है, ठीक है। तो ये मेथड, ये तरीका होता है बैकएंड को इन्फॉर्मेशन भेजने का। एंड बैकएंड क्या करता है, बैकएंड तुम्हें वापस रिस्पॉन्स भेजता है। वो कहता है कि स्टेटस कोड वो आता है 201 कि भाई बन गया है, कोई एरर नहीं आया है, ठीक है, कोई एरर नहीं आया है। एंड रिस्पॉन्स में वो भेजता है कि क्या बनाया है उसने, उसने ये चीज़ बनाई, उसने आईडी दे दी हमें, उसने ईमेल के हिसाब से उसने हमें आईडी दे दी, उसने हमें क्रिएटेड ऐड एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दी। ये चीज़ तो हमने डाली नहीं थी, है ना, ना आईडी डाली ना क्रिएटेड ऐड डाली, ये कहाँ से आया, या बैकएंड से आया, ठीक है। तो ये तरीका होता है बैकएंड में चीज़ें देने का। हम्म। अब हम क्या करते हैं, अब हम देखते हैं कि भाई अब हम इसको यूज़ कैसे करें, ठीक है। इसका तरीका होता है, इसको कहते हैं प्रोमिसेस। ये जो axios होता है ना, वो होता है हमारा प्रॉमिस। प्रॉमिस एक कॉन्सेप्ट है, बेसिकली फंक्शन जैसे ही होता है, लेकिन वो, वो ना थोड़ा सा बेसिकली वो असिंक्रोनाइज कॉलिंग करता है। इतने सारे मैंने भारी वर्ड्स समझ लिए, बोल दिए, उनको मत समझो, तुम इतना समझो प्रॉमिस, अगर कोई चीज़ प्रॉमिस होगा ना तो तुम उसमें एक खतरनाक चीज़ यूज़ करते हो जिसका नाम है डॉट then. Dot then एक फंक्शन है जिसका मतलब होता है जैसे ही ये ऑपरेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद, हिंदी में समझो इसको, जैसे ही <clears throat> जैसे ही ये ऑपरेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद कुछ करो, ठीक है। वो फंक्शन होता है जो कि एक फंक्शन लेता है, जैसे कि मैप में करता था ना मैं, मैप के अंदर मैं करता था कुछ, मैप के अंदर मैं ऐसा डेटा लिख के उस, उसका एरो फ़ंक्शन बना के कुछ कुछ करता था, है ना। तो वही चीज़ करनी है, बस मैप की जगह हमें डॉट then लगाना है, ठीक है। डॉट then के अंदर मैं रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स दे देता हूँ। रिस्पॉन्स क्या आया मेरे पास, आर ई एस का मतलब होता है response, R E S P O N S E, response, ठीक है। रिस्पॉन्स दे देता हूँ, ठीक है। मैं देखता हूँ कि मैं रिस्पॉन्स के अंदर मेरे पास क्या आएगा, ठीक है। इसमें इतने हिस्से में किसी को कोई दिक्कत, ये क्यों करा मैंने, ये तरीका है किसी भी then के अंदर या मैप के अंदर फंक्शन चलाने का, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हमें रिस्पॉन्स में क्या आएगा, ठीक है। हम लॉग पे जाए, हम नेटवर्क टैब पे नहीं, अब अब हम जाएँगे लॉग पे, हम इसको रीलोड कर देंगे, ठीक है। हम इसको रीलोड कर देंगे, हम कुछ कुछ चीज़ें टाइप करेंगे, ठीक है। हम लॉग इन करेंगे, तुम देखोगे मेरे पास फॉर्म 27 पे एक चीज़ आई, फॉर्म 27 यहाँ पे रिस्पॉन्स में मेरे पास ये चीज़ आई। शुरुआत से पढ़ते हैं क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं। कॉन्फ़िगरेशन में आता है मेरे पास कुछ डेटा आता है कि तुमने भेजा कि क्या क्या था, हेडर आता है, हेडर में क्या भेजा था। अगर तुम्हें इस हेडर्स में कुछ ऐड करना है तो तुम यहीं पे इस, इस फॉर्म डेटा के बाद तुम चीज़ें ऐड कर सकते हो हेडर में कॉमा डाल के, ठीक है। यहाँ पे ऐसे ही ब्रैकेट के अंदर जो भी तुम चीज़ ऐड करोगे वो सारी चीज़ें हेडर के अंदर ऐड हो जाएँगी। हेडर हम यूज़ कैसे करते हैं वो हम आगे समझेंगे, अभी हम इस पर ही बात कर लेते हैं। हेडर आएगा, ठीक है। ये चीज़ें हमें नहीं पता क्या यूज़ आएंगी कभी नहीं आएंगी, ठीक है। मेथड हमें पता, पोस्ट हमने यूज़ किया है, देखो पोस्ट यूज़ किया हमने मेथड, ठीक है। नीचे आ जाओ, फिर आ जाता है डेटा। डेटा क्या आ रहा है बैकएंड से, ये जो डेटा है ये सबका डिफरेंट होता है, तुम्हारे बैकएंड वाले के ऊपर है वो क्या रखता है। जैसे मैं क्या करता हूँ, मैं एक डेटा देता हूँ, डेटा के अंदर जैसे ये डेटा ये तो आता ही है, इसके अंदर मैं रिजल्ट, इसके अंदर मैं पेजिनेशन देता हूँ, पेज कौन सा है, हम्म, कोई एरर तो नहीं आया, अगर तो इसके अंदर ही मैं स्टेटस देता हूँ, वो जब हम बनाएंगे तब बात करेंगे उस बारे में, ठीक है। तुम्हारे ऊपर है जो भी बैक एंड परस्यू करना चाह रहा है वो डेटा बनाने में थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव रखे उसको, ठीक है, कि वो इन्फॉर्मेशन ज़्यादा दे कि फ्रंट एंड वाले को पता चल जाए कि भाई क्या सही है क्या गलत है, ठीक है। तुम देख रहे होंगे कि डेटा के अंदर मेरे पास क्रिएटेड ऐड आ गया, ईमेल आ गया, नेम आ गया, आईडी आ गया, फॉर्म लास्ट नेम आ गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, तो इतना हमें पता चल गया, हम हम चीज़ें तो क्रिएट कर पा रहे हैं, हमें रिस्पॉन्स भी मिल पा रहा है, ठीक है। तो हम इस रिस्पॉन्स को यूज़ कैसे करेंगे, ठीक है, हम इस रिस्पॉन्स को यूज़ कैसे करेंगे, अब ये बात है। रिस्पॉन्स यूज़ करने के दो तरीके होते हैं। एक तो तुम एक स्टेट बना लो, ठीक है, तुम यूज़ स्टेट बना लो, तुम एक यूज़ स्टेट बना लो जिसका नाम रखता हूँ मैं रिस्पॉन्स डेटा, रिस्पॉन्स डेटा रखता हूँ, ठीक है। ये शुरुआत में है नल, ठीक है, शुरुआत में है नल, ठीक है। यहाँ पे नीचे ये क्या है, अरे ओके, यहाँ पहुँच गया, ठीक है। यहाँ पे हमने इतना सारा फॉर्म बनाया, ठीक है। फॉर्म के बाद, फॉर्म के बाद मैं एक काम करता हूँ, मैं एक नई, एक नया रो बनाता हूँ, ठीक है। नया रो बनाता हूँ, रो के अंदर मैं डॉट कॉल ट्वेल्व बना देता हूँ, ठीक है। उसके अंदर मैं लिखता हूँ, उसके अंदर मैं जावास्क्रिप्ट देता हूँ, ठीक है। जावास्क्रिप्ट में देता हूँ कि अगर रिस्पॉन्स डॉट डेटा नल है, अगर रिस्पॉन्स डॉट डेटा नल है, नल है क्या, क्या मतलब है, अगर ये प्रेजेंट है, इसको उल्टा लेते हैं ना, अगर ये है, लाइक ये एग्जिस्ट करता है, या ये नल नहीं है, या ये कहते हैं अनडिफाइंड नहीं है, तो यहाँ दे दे, तो यहाँ पे लाइक रिटर्न कर दे, यहाँ दे दे welcome, ठीक है, welcome res data dot first name, ठीक है। हम ये क्यों लिख रहे हैं? <clears throat> हम ये इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमें एक तरह से हमें लाइक हम ये सीखना चाह रहे हैं कि हम कि हम यूज़ कैसे कर सकते हैं बैकएंड से आया हुआ डेटा अपने ऐप में, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने रेस्पॉन्स डेटा के अंदर फर्स्ट नेम दिया। फर्स्ट नेम क्यों दिया, क्योंकि मुझे पता है फर्स्ट अंडरस्कोर नेम आएगा, ठीक है, फर्स्ट अंडरस्कोर नेम आएगा, वो हम रिस्पॉन्स डेटा में सेव कराने वाले हैं। कैसे कराएंगे वो अभी मैं बताऊंगा, ठीक है। वैसे तुम लोगों को पता होना चाहिए कैसे कराऊंगा। यहाँ पे बस मैं स्टेट के अंदर स्टेट सेट स्टेट यूज़ करके मैं उसको करूँगा, ठीक है। Welcome this, नहीं तो क्या है, नहीं तो क्या है, you are not logged in, ठीक है। एंड इस पूरे को मैं एक एच वन टैग में डाल देता हूँ ताकि ये बड़ा बड़ा दिखे हमें, ठीक है। तो अभी क्या होने वाला है, अभी क्या होने वाला है, हम इस फॉर्म से, ये जो हमने res dot is not defined D, okay D छोटा लिखा है मैंने यहाँ पे नीचे, यहाँ पे मैंने डी छोटा लिखा है, यहाँ पे मुझे बड़ा लिखना है डी, ठीक है। ये तो रेस डेटा यूज़ करेंगे हम। तो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं आज, हम यहाँ पे कोई ईमेल डालेंगे, हम बैकएंड पे भेजेंगे, बैकएंड से जो रिस्पॉन्स आएगा ना हम वो यहाँ पे शो कराएंगे, ठीक है। अब मैं तुम्हें एक और चीज़ दिखाता हूँ। Hello this you were created at, you are created at, हम यहाँ पे जो क्रिएट एट आएगा वहाँ से हम वो भी शो कराते हैं, ठीक है। Res data dot created at, ठीक है, क्रिएटेड एट ही आएगा ना, चेक कर लेते हैं हम एक बार। कंसोल क्लियर हो चुका है, क्रिएटेड एट सही लिखा है, ठीक है। आ, ये हम देखते हैं कि अगर ये प्रेजेंट है तो ये शो करे, वरना लिख दे ये कहते हैं you are not logged in, ठीक है। तो अभी you are not logged in आ रहा है। मैं एक काम करता हूँ, मैं नया, वो एक नया यूज़र बना देता हूँ, राम, ठीक है, Ram at the rate Ram dot com, ठीक है। मैं इसका नाम लिख देता हूँ, राम जी का वो कहता सरनेम कहता जी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे नज़र डालता हूँ नेटवर्क टैब में, मेरे पास बैक एंड वो गया, ठीक है, एंड वो आ गया, रिस्पॉन्स आ गया, ठीक है। लेकिन रिस्पॉन्स तो आ गया, लेकिन यहाँ पे कुछ हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमने ऊपर सेट स्टेट में हमने कोई चीज़ करी ही नहीं, है ना। ये हमारे पास नॉर्मल चीज़ था, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम यहाँ पे सेट रेस डेटा यूज़ करेंगे, ठीक है। हम इसके अंदर देंगे रेस्पॉन्स डॉट डेटा, पूरा रिस्पॉन्स डॉट डेटा हम इसको ऐसा का ऐसा दे देंगे। रिस्पॉन्स डॉट डेटा क्या है, मैं यहाँ पे तुम्हारे पास लॉग दिखाता हूँ तुम्हें, तुम देखोगे मेरे पास रिस्पॉन्स आया, ये रिस्पॉन्स मैंने लॉग कराया था, यहाँ पे रिस्पॉन्स लॉग कराया था। रिस्पॉन्स के अंदर एक डेटा है, डेटा के अंदर ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो रिस्पॉन्स डॉट डेटा पूरा का पूरा एज it is यहाँ पे रख दे, ठीक है। तो मैं सेव कर देता हूँ इसको, मैं अब इसको रीलोड कर देता हूँ ताकि तुम लोग ये ना कहो कि भैया ये क्या कर दिया आपने, ठीक है। मैं एक नया यूज़र बनाता हूँ, राम, ठीक है, नया यूज़र बनाया मैंने एक, हम्म, मैं यहाँ पे इसको ऐसा कुछ डाल देता हूँ, भाई साहब मुस्लिम राम जी, वेरी नाइस, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं हमारे साथ क्या हुआ। तुम में आ गया welcome Ram, welcome first name Ram, you are created at this, जो कि हमारे पास बैक एंड से आया है, ठीक है। बैक एंड से यही आया twenty one zero eight and this this this, है ना, यही आया ना हमारे पास। तो ऐसा हम बनाते हैं फॉर्म, ऐसा हम भेजते हैं उसको कहते हैं बैक एंड को, ठीक है। एंड ऐसे ही हम उसका डेटा यूज़ करते हैं स्टेट में यूज़ करके, ठीक है। डॉट then का मतलब समझ आया? डॉट then का मतलब क्या होता है? डॉट then का मतलब होता है इस पर्टिकुलर फंक्शन के बाद ये चीज़ रन करो, ठीक है। इजी है ये, डॉट then उसके बाद, ठीक है। इसके साथ एक और चीज़ होता है, हाँ जी अभिजीत,
सर सर तो ये जो डॉट then है अगर ये नहीं रहता तो भी
हम्म, काम करेगा ये, काम करेगा, काम करेगा,
पर रिस्पॉन्स मैसेज नहीं आएगा ना?
रिस्पॉन्स मैसेज नहीं आएगा, ठीक है।
हाँ।
रिस्पॉन्स मैसेज नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि रिस्पॉन्स तो हम यूज़ ही नहीं कर रहे ना, वो रिस्पॉन्स उसने दे दिया, हमने उसको कैच नहीं किया, हमने रिस्पॉन्स को पकड़ा ही नहीं, हमने यहीं पे फंक्शन ख़त्म कर दिया, है ना।
हाँ।
रिस्पॉन्स कहाँ गया, वो हवा में चला गया, उसका कुछ यूज़ नहीं है। लेकिन बैकएंड को डेटा जा चुका है, बैकएंड से डेटा आ चुका है, है ना, मतलब बैकएंड से हम कम्युनिकेट कर चुके हैं, लेकिन बैकएंड का जो आंसर आया हमने उसको कैच नहीं किया, ठीक है। ये तुम्हारी यूज़ केस पे डिपेंड होगा कि तुम्हें कैसा यूज़ करना है। हम्म, तो अभी हम वैसा डाल लेते हैं, ठीक है। अब मैं एक चीज़ बताता हूँ, अगर तुम्हें इस पर्टिकुलर यहाँ से यहाँ तक में, इधर से इधर तक में कोई भी एरर आएगा बैकएंड से, कोई भी एरर आएगा तो हम उसको कैसे पकड़ेंगे? हम्म, मान लो यूज़र ने कोई अनशन डेटा दे दिया, ठीक है, और बैकएंड ने बोला भाई ये ये जो पर्टिकुलर डेटा है ये मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगा, ठीक है, उसने ईमेल के अंदर एट the rate नहीं लगाया, बैकएंड एरर मारेगा कि भाई ईमेल के अंदर एरर नहीं आया, तो मैं ये पर्टिकुलर जो रिक्वेस्ट, जो तू पोस्ट रिक्वेस्ट भेज रहा है मुझे, मैं वो यूज़ नहीं करूँगा। हम्म, तो हम ऐसी चीज़ों को कैसे कैच करते हैं? तो ऐसी चीज़ों को हम कैच करते हैं डॉट कैच मेथड से, डॉट डॉट कैच मेथड से, ठीक है। तो हम डॉट then के बाद भी कैच लगा सकते हैं, ठीक है, वरना आप नॉर्मली आपको कैच लगाना, आप नॉर्मली भी कैच लगा सकते हो, ठीक है। तो कभी भी आप प्रोमिसेस यूज़ करो, axios यूज़ करो, तो आपको कैच लगाना है, ठीक है। तो हम कैच में क्या करते हैं, वही सेम तरीका रिस्पॉन्स वाला, बस हम नाम चेंज करते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे रिस्पॉन्स नहीं चाहिए, हमें यहाँ पे चाहिए एरर। तो हम एरर यूज़ करते हैं। एरर के लिए मैं ऐसा नॉर्मल वो बनाता हूँ, एरर के लिए मैं ऐसा कहते हैं ये बनाता हूँ, ये क्या है, फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है। मैं एरर को लॉग करता हूँ, एरर को मैं लॉग करता हूँ, मैं एरर के अंदर लॉग डाल दे देता हूँ एरर ई डबल आर, ठीक है। जो भी एरर मुझे शो करेगा, वो कहते हैं बैकएंड जो भी मुझे एरर दिखाएगा, मैं वो यहाँ पे लॉग कर दूँगा, ठीक है। इस कैच में किसी को कोई दिक्कत, कैच का बस एक सिग्निफिकेंस है, कोई भी एरर आएगा तो हम उसको देख सकते हैं, हमें आ, हमें ये नहीं पता, हम अगर मान लो बैकएंड ने किसी तरह मना कर दिया कि भाई आ, मैं नहीं दे रहा तेरे को कोई रिस्पॉन्स, ठीक है, कोई एरर आ गया, कोई इंटरनल एरर आ गया, कोई कुछ हो गया, कुछ फट गया, ठीक है, तो क्या होगा, तो हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा, ठीक है। तो हम एक बार चेक करते हैं, हम एक काम करते हैं, हम एक एरर क्रिएट करते हैं, ठीक है। एरर क्रिएट कैसे करेंगे हम, तुम देखोगे कि ये ये चार पांच चीज़ें ले रहा है, हम क्या करते हैं, हम इनमें से एक चीज़ नहीं देते, हम या देते हैं तो हम कोई उल्टी चीज़ देते हैं, ठीक है। हम देखते हैं, हम दे देते हैं ये, ये दे देते हैं हम, ठीक है, name S D S D S D, email की जगह हम कुछ कुछ दे देते हैं, ईमेल की जगह हम ये दे देते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या एरर क्रिएट हुआ। हम लॉगिन मारते हैं तो 201 इसने क्रिएट कर दिया। वैसे ईमेल, अरे एक मिनट रुको, अरे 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 रुको रुको, रीलोड नहीं किया मैंने।
मतलब एरर
Welcome undefined, you were created at, साले ने क्रिएट कर दिया।
सर तो एरर डालेंगे तो क्रिएट नहीं होगा।
नहीं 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 नहीं, मैं तुम्हें ना कोई एग्जांपल दिखाता हूँ एरर का। एरर कैसे मारता है ये।
सर आपने कोड सेव किया था?
कोड तो सेव किया था यार, ये ना एक्चुअली ये नकली एपीआई है ना, फेक फेक डेटा दे रही है, है ना, तो ये कुछ भी ले रही है, कुछ भी दे रही है, समझ रहे हो?
गलत यूआरएल दिया तो एरर आएगा।
गलत यूआरएल दिया तो एरर आएगा, एकदम सही बोला लड़का। गलत अगर मैंने कोई आंसर वो दिया, कोई गलत यूआरएल दिया, इसको यूजर्स कर देता हूँ, ठीक है, सेव कर देता हूँ, एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या आएगा। हाँ अभी भी दो सौ एक आ रहा है।
सर
हाँ भैया
अगर गलत सिंटैक्स आपको तो भी एरर आएगा।
नहीं तो एरर आ सकता है, हाँ एरर आ सकता है, रुकियो दिखाता हूँ मैं। वैसे तो जावास्क्रिप्ट ही मुझे एरर दे देगा, लेकिन ना वो ये जो कैच है ये नहीं करेगा। एक काम करता हूँ,
सर रिस्पॉन्स आना चाहिए ना वो अ,
रिस्पॉन्स नहीं आएगा ना, रिस्पॉन्स क्यों आएगा? रिस्पॉन्स जब आएगा जब इस पर्टिकुलर पोस्ट को करके जो रिस्पॉन्स में अगर एरर आया, रिस्पॉन्स की जगह पे अगर एरर आया तो ही वो करेगा। देखो एरर के ना स्टेटस कोड होते हैं, ठीक है,
हाँ तो सर जब भी वो फ्रंट एंड से लेके बैक एंड में जाएगा तब ये बैक एंड रेक्टिफाई करके वापस बोलेगा ना इसमें एरर है डेटा में।
हाँ ऐसा कुछ बोल सकता है, लेकिन unable to load data as you are offline, मैं ऑफलाइन हूँ।
हाँ। Sir I think you do.
नहीं नहीं नहीं, मैं मैं तुम्हें अपना लाइक पर्सनल वाला वो दिखाना चाह रहा था जो कि हम मैंने बना रखा है, उसमें कोई एरर दिखाता मैं तुम्हें, ठीक है, एरर कैसे आते हैं ये दिखाता मैं तुम्हें। वो लोड नहीं कर रहा पुराने मेरे बाकी ए पी आईज़ को, ठीक है, कोई इस इजी सा ए पी आई ढूंढ लेंगे हम। कलेक्शन एक बार ओपन होने दो इसको, ठीक है, तो हम देखते हैं स्टोरी वीडियो ऑटोमेशन में जाते हैं हम, ठीक है, हम यूज़र का डेटा उठा लेते हैं, यूज़र लाइब्रेरी, हम यूज़र का डेटा उठा लेते हैं एंड हम गेट करते हैं, ठीक है। अब देखोगे तुम ये एक एपीआई है, ये मेरी एक उसकी एपीआई है, मेरे एक प्रोजेक्ट की एपीआई है, ठीक है, हम ये यूज़ करते हैं। आ, इसका API dot auto generate, ठीक है, हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है, एंड उप्स, यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर यूआरएल है हमारे पास, हम इसको उठा लेते हैं, ठीक है। तो ये एक एपीआई है, ये क्या करती है, ये यूज़र की, ये यूज़र के डेटा को देती है मुझे, ठीक है। हम देखेंगे इसका रिस्पॉन्स क्या आ रहा है, ठीक है, एंड then हम देखेंगे अगर कोई एरर आएगा तो कैसा आएगा, ठीक है। सेव कर देता हूँ मैं इसको, ये मेरा एपीआई है, ये तुम्हें नहीं मिलेगा, ठीक है। एंड uh, जब हम, वैसे तो खैर कुछ करेंगे नहीं, कहाँ गया मेरा वो, हम्म, ठीक है, यहाँ लॉगिन कर देते हैं तो हम पहले हम नेटवर्क टैब खोल लेते हैं। नेटवर्क टैब में देखते हैं हमारे हमारे साथ क्या क्या होगा, ठीक है। लॉगिन करते हैं, तुम देखोगे अपलोड लोड हुआ, ठीक है। एंड एरर आया, देखो लाल हो गया पूरा मामला, ठीक है। एरर आया, यहाँ देख लो four zero one status code आया फोर जीरो वन, ठीक है। यहाँ पे आया authentication credential were not provided, ठीक है। लॉग में देखूंगा, लॉग में देखूंगा तो तुम देखोगे एरर दिखा रहा है मुझे, रिक्वेस्ट डॉट एरर चार सौ एक से एरर आया, क्रिएट एरर आया, इस पर्टिकुलर सोलह में एरर आया, ठीक है। ये उनका कोई फाइल है, ठीक है। यहाँ पे एरर आया, ऐसे आते हैं एरर, ठीक है। तुम देख सकते हो एरर कैसे आ रहे हैं। अगर मैं यहाँ से कैच हटा दूँ, यहाँ से मैं कैच हटा दूँ, सेव करूँ इसको, ठीक है, यहाँ से मैं कैच हटा के सेव करूँ, मैं कॉन्सोल हटाऊँ एंड then मैं लॉग करूँ, तुम देखोगे मेरे पास यहाँ पे कोई एरर नहीं आया, लेकिन यहाँ पे हंड्रेड परसेंट एरर आया। ये रहा नया एरर, दूसरी बार जो कॉल किया यहाँ पे हंड्रेड परसेंट एरर आया, है ना। हेडर में क्या दे रहा हूँ मैं, हेडर में दे रहा हूँ मैं ईमेल ये सब, है ना। तो देख रहे हो एरर कैसे आता है, हम एरर कैच कैसे करते हैं, ठीक है। तो एरर
सर वो एरर किसके लिए वो ईमेल आईडी के लिए आया था?
नहीं, वो ये था कि हाँ बेसिकली अगर तुम ऑथेंटिकेटेड नहीं होगे तो तुम कोई चीज़ अपलोड नहीं कर सकते इस पर्टिकुलर एपीआई पे, ठीक है।
ओके।
तो ये उस चीज़ का एरर था। तो हमें यहाँ पे हेडर में, हेडर में हमें यहाँ पे टोकन देना होता है, ऑथराइजेशन टोकन देना होता है, उसके बाद ही वो चल पाता है, ठीक है। वो हम अभी इन फ्यूचर करेंगे।
मतलब वो सब प्रीमियम एक्सेस है क्या?
प्रीमियम एक्सेस जैसे नहीं, प्रीमियम एक्सेस नहीं यार, तू फेसबुक पे आता है, ठीक है, कोई तेरा आईडी, तू अपने आईडी से अपने एक ही को, तू अपने आईडी से मैसेज भेज पाता है ना, किसी और के आईडी से थोड़ी ना भेज पाता है, है ना। तो वही ऑथेंटिकेशन हो गया, तो ऑथेंटिकेटेड है फेसबुक से। समझा नहीं समझा?
नहीं समझा सर मतलब वो कैसे बता मतलब वो एक पर्सन के लिए ही मतलब वो इशू ना हो इसमें कि दूसरा बंदा यूज़ करेगा तो कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा ऐसा।
नहीं, अरे सुन ना, तो एक,
सर तो ये
हाँ एक मैंने अभिजीत एक मिनट रुक, ओम को समझा दे भाई, एक बार बता, कोई, कोई तेरी आईडी यूज़ करे तेरे को अच्छा लगेगा, है ना, बस वही चीज़ है।
नहीं।
तो आईडी आईडी डिफरेंट करने के लिए कि किसका सेशन इस पर्टिकुलर कंप्यूटर पे चल रहा है, उसके लिए हम ऑथेंटिकेशन यूज़ करते हैं। हम आईडी डालते हैं, हम पासवर्ड डालते हैं, हमारे लिए एक सेशन क्रिएट होता है, ठीक है, हम उस सेशन पे काम करते हैं।
वो
उस सेशन का एक टोकन होता है, अगर उस टोकन के अंदर तेरा यूज़र आईडी होता है, ठीक है, अगर वो तेरा यूज़र एंड आईडी तेरा मैच करता है तेरे से, ठीक है, तो वो तेरे को वो इनक्रिप्शन की होता है, यस इनक्रिप्शन की होता है, तो वैसा मान सकता है इसको, ठीक है, वैसे ही कुछ होता है।
ही होता है जैसे
तो हम यहीं पे देते हैं, इसी axios में यहीं देते हैं हम ऑथराइजेशन करके, ऐसा ऑथराइजेशन देते हैं, उसके आगे जो भी वैल्यू होता है हम दे देते हैं ताकि ये ले लेता है, ठीक है।
तो वो पोस्टमैन देगा वो रहेगा।
नहीं पोस्टमैन नहीं, पोस्ट हाँ मतलब पोस्टमैन भी देता है, लेकिन हम ऑथराइजेशन हर जगह दे सकते हैं, कहीं भी दे सकते हैं, ठीक है। अभिजीत तेरा कोई क्वेश्चन था पूछ।
सर तो ये ऑथेंटिकेशन वैसा रहेगा ना कि अगर मैं सपोज किसी और का वो डाल रहा हूँ आईडी और पासवर्ड तो अगर मैंने सही।
हम्म
ही डाल दिया मतलब अगर मेरे को मालूम रहा तो फिर वो अ, को।
सुन सुन सुन, ध्यान से सुन, ध्यान से बात सुन, ठीक है? सारे सुनो वो है ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, ठीक है? ईमेल तुमने डाला कुछ, ठीक है? तुमने कोई पासवर्ड डाला, ठीक है? तुमने कोई पासवर्ड डाला, तुमने कोई पासवर्ड डाला, ठीक है? अब ये ईमेल और पासवर्ड हमारा फ्रंट एंड भेजेगा बैक एंड को, ठीक है? ये जाएगा बैक एंड के पास, ठीक है? बैक एंड अपने डेटाबेस में चेक करेगा कि क्या इस ईमेल का ये पासवर्ड है, अगर है, if yes, if yes तो ये एक एक टोकन जनरेट करेगा, टोकन जनरेट करेगा। टोकन होता है ऐसा अनशन सा कुछ लिखा होता है, बहुत सारा ऐसा लंबा सा टोकन होता है। दिखाऊं टोकन तुम्हें? टोकन दिखाता हूँ तुम्हें एक, ये रहा टोकन, देख रहे हो ये टोकन, ये रहा टोकन। कुछ भी ऐसा इनक्रिप्टेड टोकन होता है, ठीक है। जब एक ना इनक्रिप्शन की कुछ कीज़ होते हैं, तुम्हें पता होगा, तुम लोगों ने इनक्रिप्शन अगर पढ़ा हो तो हमारे पास एक सीक्रेट होता है, हम उस सीक्रेट का यूज़ करके इस उस पर्टिकुलर डेटा को हम इनक्रिप्ट कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। तो क्या होता है, तो हम ऐसा भेजते हैं, अगर है, अगर वो सही है तो हम ऐसा टोकन जनरेट कर देते हैं, कोई ऐसा अनशन सा टोकन, बड़ा सा टोकन जनरेट होता है, ठीक है, जो कि सिर्फ और सिर्फ बैकएंड को उसका मतलब पता होगा, दुनिया के और किसी बैकएंड को नहीं पता होगा उस टोकन, ना तुम सीक्रेट किसी से शेयर करते हो, ना तुम टोकन का की होता है एक, ना तुम हैश की होता है एक, ना तुम वो किसी से शेयर करते हो, ठीक है। वो दोनों किसी के पास पता चल जाए, वो इस पूरे इसको, इस पूरे नंबर को वो डिक्रिप्ट कर सकता है, ठीक है। तो क्या होता है, अगर ईमेल एंड पासवर्ड सही है, बैकएंड से चेक कर दिया, बैकएंड ने कहा हाँ भाई सही है, तो बैकएंड डेटाबेस ने कहा हाँ भाई सही है, बैकएंड कहता है ठीक है भाई मैं तेरे लिए टोकन जनरेट कर रहा हूँ, ठीक है। टोकन फिर हम भेज देते हैं फ्रंट एंड में, ठीक है। टोकन आ गया फ्रंट एंड में, ठीक है, टोकन टू फ्रंट एंड। अब फ्रंट एंड क्या करता है, किसी भी प्रकार का उसको चीज़ करना होता है ना, मान लो उसको पोस्ट क्रिएट करना है, ठीक है, मान लो उसको पोस्ट क्रिएट करना है, तो क्या होगा, टोकन हम भेजते हैं इंफॉर्मेशन के साथ, इंफॉर्मेशन में आएगा पोस्ट का डेटा, पोस्ट का टाइटल, पोस्ट का इमेज, ये तीन चीज़ आएगा। किसने बनाया, कब बनाया, कुछ नहीं जाएगा, ठीक है, ये तीन चीज़ जाएगा, टाइटल, पोस्ट का डेटा एंड इमेज, ठीक है, और साथ में जाएगा ऑथेंटिकेशन टोकन, ठीक है, इतना समझे। फ्रंट एंड बैक एंड को नॉर्मल डेटा के साथ भेजेगा ऑथेंटिकेशन टोकन, ठीक है, ये ऑथेंटिकेशन टोकन जाएगा वापस बैक एंड में, ठीक है। अब क्या होगा, during request we send token, ठीक है, ये टोकन उसने भेज दिया। अब बैकएंड लेगा इस टोकन को, इसको डिक्रिप्ट करेगा, ठीक है, इसको डिक्रिप्ट करेगा। डिक्रिप्ट करके इसको मालूम पड़ेगा कि भैया ये जो पर्टिकुलर वो है, ये जो ये जो टोकन है, ये किसका है? ये है रोल्स का ईमेल है। रोल्स मतलब इसका ईमेल है। ये देखो ईमेल मैंने यहाँ पे रोल्स लिखा था, इसको रुको ना at the rate dot com लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि तुम्हें पता चले ये किसका ईमेल है, dot at the rate J J dot com का, ठीक है। तो ये चीज़ है, समझ रहे हो क्या क्या सीन होता है। अब क्या हुआ, अब जब इसने देख लिया कि हाँ भाई इसका, तो ये जो पोस्ट क्रिएट करेगा ना, ये इस पर्टिकुलर ईमेल से क्रिएट करेगा, ठीक है। तो जो भी तुम्हारा क्रिएटेड बाय लिखा आएगा ना उस पोस्ट में, वो तुम्हारा ईमेल आएगा, समझ रहे हो कैसे यूज़ करते हैं हम, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर टोकन में एक और चीज़ होती है जिसको कहते हैं is expired, ठीक है। तो क्या होता है, हम अपने हिसाब से लगा देते हैं दो दिन, पाँच दिन, दो घंटा, ठीक है। उस दो घंटे के बाद, पाँच घंटे के बाद ना ये एक्सपायर हो जाता है, ठीक है। तुम दो घंटे के बाद अगर तुम उस कोड को यूज़ करोगे ना, वो उस पर तुम कुछ नहीं कर पाओगे, चाहे वो तुम्हारा ही हो, वो एक्सपायर हो जाएगा, वो कभी तुम इसको यूज़ नहीं कर पाओगे। इसको कहते हैं सिक्योरिटी, ठीक है। ऐसा होती है सिक्योरिटी, ऐसा होता है तुम्हारा डिक्रिप्शन, ठीक है। समझ रहे हो चीज़ों को अभिजीत? अब जो तेरा कोई क्वेश्चन था, अब अब सही है तेरा, मतलब अब समझ आया या अभी भी कोई क्वेश्चन है इसके ऊपर? ठीक है,
सर तो वो जो टोकन आप बोल रहे हो कि एक्सपायर हो जाता है वो इसलिए होता है ना ताकि कोई एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर पे कोई एरर आए तो वो उसको एप्लीकेशन
यस, ठीक है। तुम्हें टोकन समझ आया, तुम्हें समझ आया कि हम बैक एंड को डेटा कैसे देते हैं, तुम्हें समझ आया कि हम बैक एंड से एरर कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब अगर तुम्हें इसी एरर की जगह कुछ और करना है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम एक और एक और स्टेट बनाते हैं जिसका हम नाम रखते हैं एरर, ठीक है। एरर्स रख देते हैं, उसको भी हम नल दे देते हैं। अगर एरर आया, अगर एरर आया तो हम क्या करते हैं, हम सेट एरर कर देते हैं एरर का, ठीक है। एंड हम नीचे चले जाते हैं अपने उसमें, ठीक है। यहाँ हम यहाँ हम एक और बनाते हैं, एच टू बनाते हैं इसको, ठीक है। हम कहते हैं कि भाई अगर एरर है, अगर एरर्स है तो लिख दे कि एरर है भाई, एरर है तो लिख दे एरर है, एरर है, ठीक है। नहीं तो कुछ भी ना दे, ठीक है, नहीं तो कुछ भी ना दे। इतना समझ आया? अगर एरर है, कोई एरर एग्जिस्ट करता है, नल ना है, नहीं है एरर, ठीक है, तो वो एरर है कर दे, लिख दे ये चीज़, नहीं तो वो नल कर दे, कुछ भी ना लिखे, ठीक है। तो हम देख लेते हैं एक बार, बल्कि इस यही वाला यूज़ करते हैं ताकि हमें एरर दिखे। पहले हम नॉर्मली देख लेते हैं कैसा चल रहा है।
कहीं एरर मारा, कहीं एरर मारा। डिव यहाँ है, डिव यहाँ है, एच टू यहाँ है, एच वन कहाँ है, एच वन यहाँ है, एरर कहाँ मारा, इधर मारा। फॉर्म बंद करो, ओके। यहाँ पे एक डिव कम है, हो गया सही, सही होगा। रीलोड कर देते हैं इसको। अभी भी एरर है, एरर तो चलेगा यहाँ से। अच्छा कंपाइल नहीं होता, ओके ठीक है। यहाँ पे you are logged in आ रहा है, मैं यहाँ पे कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये लॉग इन करूँगा तो ये सही आ जाएगा, you are undefined, okay. मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर रखी है, मैंने नीचे नेम शेम नहीं दिए हुए, ठीक है। एक बार नेम इसको सही कर देते हैं, जो नेम वगैरह दिए थे हमने। फॉर्म को ओपन करो, यहाँ पे जो हमने ईमेल का, ईमेल का कुछ लिख दिया था, ठीक है, ईमेल कर देते हैं हम इसको। एंड यहाँ पे हमने फर्स्ट नेम का कुछ लिख दिया था, हम इसको फर्स्ट नेम कर देते हैं, ठीक है। हम दोबारा एक बार ट्राई करते हैं, लॉग इन करते हैं। अच्छा हमने चेंज नहीं किया, कोई बात नहीं, हम लिख देते हैं कुछ भी, ठीक है। तो मेरे पास आ गया, नेम आ गया, क्रिएटेड एट आ गया, ठीक है। अब हम क्या कहते हैं, अब हम एरर क्रिएट करते हैं। कोई एरर क्रिएट करने के लिए मेरे पास मेरा कोई ए पी आई है, ठीक है, मैं उसको यूज़ कर लेता हूँ। रुकना एक मिनट, यहाँ पे मेरा एक ए पी आई है, मैं उसको यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। विंडो we दबाता हूँ ताकि मेरे पास मेरा ये आए, ठीक है। इसके बाद स्लैश दोबारा विंडोज़ we दबाता हूँ ताकि मेरे पास ये चीज़ आए। ए
तो आप टोकन लगा रहे हो।
टोकन नहीं लगा रहा यार, टोकन नहीं लगा रहा अभी, अभी टोकन नहीं दूंगा मैं, अभी टोकन भी देके देखेंगे, ठीक है। अब क्या आएगा, अब मैं अभी एरर दिखा रहा हूँ कि तुम्हें एरर कैसे यूज़ करते हो, तुम कैच क्यों यूज़ करते हो, तुम एरर कैच करते हो एंड then तुम फ्रंट एंड को दिखाते हो। देखो कोई चीज़ गलती हुई यूज़र से तो तुम यूज़र को बताओगे ना क्या इशू हुआ, हम्म, तो वो चीज़ होती है सारी कैच में, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कोई एरर मार देता हूँ, ठीक है।
पर सर वो एरर रिस्पॉन्स के ऊपर वर्क करता है ना?
तो, तो रिस्पॉन्स के ऊपर वर्क करता है, रिस्पॉन्स आएगा या एरर आएगा, स्टेटस कोड के ऊपर वर्क करता है। 200 आएगा तो ओके आएगा, 201 आएगा तो क्रिएटेड होगा, 401 आएगा तो मतलब एरर है, ठीक है। तुम देखोगे एरर है आ गया, ठीक है, एंड एरर कुछ आया और आया है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं देखता हूँ कि अगर एरर डॉट स्टे स्टेटस एक काम करते हैं ना, इसको हम एरर को हम दूसरे तरीके से लिखते हैं, हम लिखते हैं इसको जेसॉन डॉट स्ट्रिंगिफाई करते हैं हम इसको। स्ट्रिंगिफाई ये जो पर्टिकुलर फ़ंक्शन है, ये क्या करता है, किसी भी चीज़ को स्ट्रिंग कर देता है, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारे पास लॉग में क्या आ रहा है। लॉग में हमारे पास ये चीज़ आ रहा है, कोई मैसेज आ रहा है request failed with this email this this this, status code है 401, कुछ कुछ ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है। तो मुझे पता है मेरे पास स्टेटस के अंदर 401 आ रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, दो सौ, तो मैं क्या कहता हूँ, अगर इफ़ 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 ये तरीका है करने का, ठीक है, तुम्हारे ऊपर तो मैं कोई नया तरीका करना है कर लो। Status equals to equals to equals to दो equals to equals to equals to चार सौ एक है, है ना, चार सौ एक था ना एरर, है ना।
हाँ सर।
तो मैं क्या करूँगा, मैं कह दूँगा कि एरर आ जाए, एरर दे दे मुझे, यू आर नॉट ऑथेंटिकेटेड, ठीक है। वरना मेरे पास रिस्पॉन्स में आ जाता है डेटा, मैं रिस्पॉन्स डेटा भी यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। आ, मैं एक बार लॉगिन कर देता हूँ, सेव हुआ ये, नीचे नीचे जाऊँगा एक बार, क्योंकि मैंने सीधा एरर रिस्पॉन्स डेटा यूज़ कर रखा है। मुझे यहाँ पे एरर यूज़ करना है, मुझे एरर डॉट एरर यूज़ करना है। एरर डॉट एरर क्यों यूज़ करूँगा मैं, क्योंकि मैं ऊपर यहाँ पर कहीं एरर डाल रहा हूँ, ठीक है। इसको सेव कर देता हूँ, देख लेता हूँ मेरे पास क्या आएगा। मैं लॉगिन करता हूँ, एरर आ रहे हैं लेकिन नीचे एरर सेट नहीं हो रहे। इफ़ चार सौ एक, चार सौ एक स्टेटस, स्टेटस कोड तो नहीं है यहाँ पे, error dot with status code, status code है, ओके स्टेटस कोड लिख देते हैं हम यहाँ पे। अब देखते हैं, अभी भी नहीं चला। अम, हम एक काम करते हैं, हम एरर के अंदर होता है स्टेटस कोड, वो पता नहीं इसका आ क्यों नहीं रहा। डॉट स्टेटस अनडिफाइंड आ रहा है। एरर नॉर्मली सर्च करूँ, error dot description, error dot description क्या हो रहा है, अनडिफाइंड आ रहा है, बिल्कुल ही बेकार है यार। कहाँ गया जेसॉन, स्ट्रिंगिफाई की जगह कर दो, इसको ऑब्जेक्ट में डाल दो।
अब क्या आएगा एरर के अंदर? हम्म अब ठीक है। एरर के अंदर एरर आया, एरर के अंदर एरर आया, एरर के अंदर आया is exhaust true आया, एंड स्टेटस कोड आएगा मेरे पास, रिस्पॉन्स के अंदर आया डिटेल्स, ठीक है। अब देखो एरर के अंदर, एरर के अंदर रिस्पॉन्स है, रिस्पॉन्स के अंदर डेटा है, डेटा के अंदर डिटेल्स है। मुझे ये चीज़ प्रिंट करानी है जो कि मेरा बैक एंड दे रहा है मुझे, ऑथेंटिकेशन not provided, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं सीधा यहाँ पे वो इन्फॉर्मेशन डाल देता हूँ जो कि मुझे चाहिए। वो क्या जाएगी, वो जाएगी error dot response dot data dot details, ठीक है। देखूँ क्या है यहाँ पे, E R R dot response dot data dot detail, ठीक है। सेव कर लेते हैं, इसको हम हटा देते हैं, इसका भी ज़रूरत नहीं है। एक बार देख लेते हैं हम, फिर हम एरर देखो स्टेटस कोड बाहर ही है, स्टेटस ही है वो, एरर के अंदर है लेकिन स्टेटस नहीं, रिस्पॉन्स के अंदर है वो स्टेटस, रिस्पॉन्स के अंदर है वो स्टेटस। एंड यहाँ पे लिखा आ रहा है कि अगर एरर डॉट एरर है, ओके अब ये नहीं आएगा, ठीक है। तो एरर है आ रहा है, तो बेसिकली मुझे एरर है नहीं चाहिए, मुझे यहाँ पे चाहिए अगर एरर है तो एरर्स डॉट एरर, ठीक है। यहाँ पर मैं एरर हटा देता हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे पास पहले ही शुरुआत में एरर नल होगा, ठीक है। देख लेते हैं एक बार, मेरे पास बैकएंड से आ रहा है authentication provide is not provided, एक बार दोबारा देख लेते हैं। लॉगिन करूँगा एरर आएगा मेरे पास, आएगा ऑथेंटिकेशन not provided. मैंने क्या किया, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ एक एरर हैंडल किया यहाँ पे कि अगर एरर है तो वो एरर दिखा दे वरना नहीं दिखाए। एरर हैंडल करने के लिए हमारे पास एक चीज़ होता है, वो होता है कैच। कैच के अंदर हम अपना एरर को एक बार देख लेंगे कि हमारे पास एरर किस हिसाब से आ रहा है, ठीक है। अगर उस हिसाब का एरर है तो हम वही दे देते हैं, है ना, ठीक है। तो ये है एरर कैच करने का चीज़ है। अभी तुम लोग नहीं समझ आया कोई बात नहीं, लेकिन इतना कैच से ऊपर का तुम्हें समझ आना चाहिए अच्छे से, ठीक है। तो दो बज चुके हैं, ठीक है। अब हम कल करेंगे कि बैकएंड से गेट कैसे करते हैं एंड पुट कैसे करते हैं, ठीक है। पोस्ट हमने कर लिया कि हम बैकएंड को डेटा कैसे देते हैं, अब हम करेंगे कि भैया बैकएंड से डेटा लेते कैसे हैं एंड उसको शो कैसे करते हैं, ठीक है। कल हम ये चीज़ करेंगे, ठीक है। तो आज के क्लास में किसी को कोई डाउट डाउट नहीं पूछोगे मैं नहीं बताऊंगा डाउट, तो कल पूछ।
सर वो कैच वाले भी थोड़ा सा डाउट रहेगा। Sir doubt
catch use कर यार, कैच यूज़ कर यार, कैच यूज़, पता है लोग कैच यूज़ भी नहीं करते, वो ज़रूरत पड़े जैसे सिर्फ और सिर्फ कैच, पता है मैंने आज तक अपने करियर में सिर्फ कैच और कैच यूज़ किया है log in and sign up में, उसके अलावा और कहीं कैच यूज़ नहीं करने की ज़रूरत पड़ी मुझे।
सर थोड़ा काट
sir I think doubt मतलब उसके बाद ही समझ में आएगा जब हम लोग बोलेंगे ना विदाउट प्राइस
हम्म हम्म। यूज़ केस आएगा तुम्हारे पास तभी तुम अपना दिमाग मारोगे कि भाई ये तो यूज़ करना है, कंपनी वाला बोलेगा, फॉर्म पे यूज़ करोगे।
सर बनाना फॉर्म पे
हम्म, हाँ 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 कर सकते हो, कर सकते हो, फॉर्म पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अभी हमारे पास ऐसा कोई बैकएंड नहीं है जिस पे हम ट्राई कर पाएँ, वरना हम करते, हम ज़रूर करते हैं, हम फ्रंट एंड को बैक एंड से ज़रूर जो- जोड़ते हैं अभी, ठीक है, लेकिन अभी हम वो नहीं करेंगे, ठीक है।
सर ये एपीआई कैसे मतलब कैसे बनता है
एपीआई कैसे बनता है?
नहीं आपने जो यूज़ किया है एपीआई और सॉरी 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 या उसका जो एक ये हाँ एच टी ठीक ये पार्ट कैसे बनता है?
ये- भाई इसकी होती है ज़बरदस्त कोडिंग। दिखाऊं तेरे को एक कोड, कोड दिखाऊं एक
यस सर।
होगा मेरे पास
सर आपने भी जी टी फाइव लिया क्या?
भाई। जी टी ए फाइव तो पता नहीं कब का था भाई मेरे पास,
मतलब आपने अभी नहीं लिया एपिक पे फ्री हुआ था जब।
तभी लिया था भाई मैंने। हम्म, ठीक है, ये है एक छोटा सा बैकएंड, ये है नोड जेएस का बैकएंड, ठीक है, नोड जेएस का बैकएंड है ये। तो इसमें तुम क्या करते हो, अम, कहाँ दिखाऊँ, सर्वर स्टार्ट पे आ जाओ, ठीक है, ऐप वगैरह हो गया, ए पी आईज़ कहाँ है, ए पी आईज़ कहाँ है, राउट्स ये रहा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, ये जो पर्टिकुलर ऐप था ये इसलिए था कि ये था कि ट्विटर से डेटा उठाता था ये एंड डेटाबेस में सेव करके उस पर मशीन लर्निंग चलाता था, ठीक है, जिससे बंदों को पता चलता है कि भाई कौन सी चीज़ कितनी बार ट्रेंडिंग है, कितना ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, वो चीज़ है। हम्म। बेसिकली मैंने क्या करा, राउट्स डॉट गेट का मतलब है कि ये जो पर्टिकुलर एपीआई है ये गेट एपीआई है, ठीक है। जहाँ वहाँ पे हम गेट करते हैं ना, तो यहाँ पे ये गेट एपीआई हम बना रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या किया, रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स आया, ठीक है। रिस्पॉन्स मेरे पास मुझे रिक्वेस्ट नहीं चाहिए था क्योंकि गेट एपीआई, मैं तुम्हें कोई पोस्ट एपीआई दिखाता हूँ ना, इसमें ना सारा कोई पोस्ट एपीआई वाला काम था नहीं। अच्छा रुको, वो दिखाता हूँ तुम्हें, गिटहब दिखाता हूँ, गिटहब में होंगी चीज़ें। हम्म, वीवा स्टोरी पे नहीं होगा, ट्रेंड्स बैक एंड पे नहीं होगा, React JS Mike has back end ये रहा, ठीक है। मैं दिखाता हूँ तुम्हें, मास्टर पे नहीं, डेवलप पे जाओ, ठीक है। तो बेसिकली तुम देखोगे यहाँ पे क्या होता है, राउट्स होता है मेरे पास, ठीक है। राउट्स के लिए मान लो मेरे पास यूज़र का राउट है, ठीक है। यूज़र के राउट पे जाऊँगा तो तुम्हें देखोगे पोस्ट होता है। पोस्ट के अंदर क्या हुआ, बेसिकली पोस्ट साइन अप के लिए यूज़ हुआ। तो जैसे ही बंदा कोई slash A P I slash sign up मारेगा ना, हिट करेगा, तो वो पोस्ट ए पी आई चालू हो जाएगा, ठीक है। ये नोड जेएस है, ये जैंगो नहीं है, जो तुम इसमें पढ़ोगे वो नहीं है। एंड तुम रेस्ट एपीआई भी बनाना नहीं सीखोगे इस ऐप में, ठीक है। तुम नॉर्मल जैंगो बनाओगे, तुम जैंगो के अंदर तुम टेम्पलेटिंग करोगे, ठीक है। टेम्पलेटिंग के अंदर तुम एच टी एम एल करोगे, ठीक है। तो ये ऐसे बनते हैं राउट्स। ये नोड जे एस का है, रेस्ट जैंगो का भी होता है अपना, ठीक है, जैंगो का भी होता है, लेकिन वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। क्यों? क्योंकि पहले आपको जैंगो ढंग से करना होता है एंड then उसके बाद आपको जैंगो रेस्ट करना होता है, ठीक है। तो फिर दोनों को मिल मिला के आपका काम बनता है, ठीक है। मैंने अभी के लिए यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर क्या खोल दिया मैंने, ठीक है, ये जो मैंने अभी आज बनाया है वो तुम्हें फ़ाइल में बता देता हूँ कहाँ पे, वो है फॉर्म के अंदर, वो है फॉर्म इन डेप्थ के अंदर, फॉर्म के अंदर है, ठीक है। तुम्हें एरर चेक करना हो, एरर सीखना हो तो ये जो 28 लाइन है इसको अनकमेंट कर लेना एंड जो इसके नीचे जो लाइन है उसको कमेंट कर देना, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक बार में एक रिस्पॉन्स चलेगा ना, समझ रहे हो ना इस बात को, एक बार में एक चलेगा। तो जो अगर एरर देखना है तो ऊपर वाला कर लेना, नहीं देखना तो नीचे वाला कर लेना, ठीक है। इस पे ज़्यादा, इस वाली पे ज़्यादा रिक्वेस्ट मत मारना, ये मेरा ऑफिस का है, ठीक है, वरना वो मेरी जान खा जाएंगे कि भाई कहाँ कहाँ से आ रही है चीज़ें, ठीक है।
सर आप चेंज कर दो ना इसे अगर।
निकाल ही दो ना सर।
हाँ
यस सर, वो निकाल दीजिए आप।
निकाल दो।
निकाल दूँ इसे? तो मैं तुम्हें एरर वगैरह चेक नहीं करना है, एरर वगैरह तुम्हें चेक नहीं करना,
ये सर ऑफिस का
चलो हटा देता हूँ, हम्म, ठीक है।
निकाल दिया अभी।
तो खैर तुम लोग कितने अच्छे बच्चे बन रहे हो तो ठीक है, वरना कैच का मैंने बता दिया तुम्हें कैसा आएगा कैच, ठीक है।
सर आपने दिखा दिया ना इसको।
हम्म, ठीक है, मैं इसको प्रिटियर चला देता हूँ, मैं इसको अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। मैं।